Rk novels को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करें दोस्तों। अध्याय दो सौ इक्यासी, टॉनिक सुबह में तिरछी किरणों की एक किरण खिड़की से ये चेन के चेहरे पर प्रतिबिंबित हुई। अस्पष्टता में उसने धीरे से अपनी आँखें खोली, अपना दर्द भरा सिर रगड़ा और उठ बैठा। यह नीमा, क्या कल किसी ने मुझे मारा था? मेरे दिमाग में ऐसा क्यों लग रहा है जैसे गधे ने लात मारी हो? भैया, खाओ। जैसे ही उसने अपना सिर रगड़ा, बाहर एक बाघ के बच्चे की रोने की आवाज सुनाई दी। यहाँ आओ। अपना सिर हिलाते हुए ये चेन पलट गया और बिस्तर से बाहर कूद गया। नाश्ता गर्म था, लेकिन भरपूर भी था। हुआ और झांग फेंगियन को एक साथ लाने से बहुत पहले उन्होंने पहले से ही सामग्री तैयार कर ली थी, जो मूल रूप से शरीर को पूरक करती थी, खासकर बाघ के बच्चे को। शुरुआती लाइन पर नाश्ता करने के बाद बाघ का बच्चा काली लोहे की छड़ उठाने और नृत्य करने के लिए इंतजार नहीं कर सका। इधर ये चेन अभी भी खाने की मेज पर बैठी थी, लगातार अपनी भौहें रगड़ रही थी। मुझे हमेशा कैसा महसूस होता है? क्या नुकसान है? आप पा सकते हैं कि यह साबित करता है कि आप मूर्ख नहीं हैं। मेरे मन में बहुत अस्पष्ट प्राचीन ड्रैगन की आवाज गूंज उठी। तो फिर मुझे क्या दिक्कत है? जीवन दीर्घायु दीर्घायु। ताइक्सू गुलोव ने ये चेन के नौ अवतारों पर गुस्से से नजर डालते हुए एक सांस में तीन बार कहा, क्या आप जानते हैं आपके पास अब केवल तीन महीने का जीवन बचा है। तीन तीन महीने। ये चेनकाई खड़े हो गए। आप क्या सोचते हैं? जियानलुन का प्रभावशाली प्रभुत्व आपको बहुत स्पष्ट होना चाहिए। आपको तीन बार मानव के दायरे में डाला गया है और आखिरी बार मजबूत कार्रवाई के लिए है। आपको तीन महीने का समय मिल सकता है। ये पहले से ही अच्छा है युवान राजवंश में एक भिक्षु के लिए, शायद वह पहले से ही हुआनक्वान रोड पर है। फिर मुझे अपना जीवन जारी रखने के लिए कुछ अमृत खरीदना होगा। ये जू ताइक्सू गुलोब की बातों से बहुत डर गई थी। जो दौड़ा उसे तेज कहा गया। नब्बे प्रतिशत। खुफिया अधिकारी की रिपोर्ट सुनने के बाद चेन कुन अचानक अपनी सीट से उठ खड़ा हुआ, उसकी आंखें अविश्वसनीय रूप से भर गईं। नब्बे प्रतिशत फिट, ये कैसे संभव है? शिक्षण सत्य है, वह व्यक्ति हेंग यूजोंग के वेमेन कैलुटांग येन जिपिंग का पहला शिष्य है। मैं वास्तव में हेंगयू को कम आंकता हूँ। चेन कुन ने ठंडे स्वर में सख्ती से कहा, जू यान को संदेश, ये चेन की बर्बादी को मत देखो, मुझे येन जिपिंग पर ध्यान दो और यदि आवश्यक हो तो मार डालो। इधर ये चेन ने वानबाओ मंडप में प्रवेश किया है। उफ! जब ये चेन अंदर आया तो विशाल सिचुआन, जो अभी भी शराब पी रहा था, ने अपना सिर उठाया। तुम्हें कैसी हवा चल रही है? मुझे फिर से मजा लेने दो। ये चेन ने अपने होंठ भींचे और इधर उधर चलना शुरू कर दिया और थोड़ी देर तक इधर उधर देखा। बुजुर्ग, क्या आपके पास अपना जीवन बढ़ाने के लिए कोई अमृत या जीवन विस्तार है?
अमृत, तुम जवान हो, क्या करना चाहते हो? क्या तुमने मेरे बाल सफ़ेद होते देखे हैं? ये चेन ने अपने सफ़ेद बाल हिलाए। ये निषिद्ध तकनीक की कीमत है। निषिद्ध सर्जरी की बात करते हुए विशाल चुवान भड़क गया और थोड़ा दोषी महसूस किया। यदि ये चेन मर गए थे और उस दिन बचाए गए थे तो मुझे डर है कि वे जियोमिंग जादू में पहले ही मर चुके थे। इस वजह से ये चेन का अंत हो गया। इस बारे में सोचते हुए दा चुवान चुवान को अपनी आस्तीन से एक नीला अमृत मिला। यह एक निम्न श्रेणी का टॉनिक है जो जीवन के एक वर्ष की पूर्ति कर सकता है। बस, सिर्फ़ एक एक होना अच्छा है। विशाल चुवान ने ये चेन पर एक नज़र डाली और टॉनिक डैन को ये चेन के हाथों में दे दिया। वह अमृत जो शुयुआन को पूरक करता है और जीवन का विस्तार करता है, बहुत कीमती है। मो ने कहा कि यह मैं था, यहाँ तक कि जूफू भी। ये हमेशा नहीं होता है, क्योंकि ऐसा अमृत हमेशा अपने उपयोग के लिए छोड़ दिया जाता है, और कुछ लोग इसे बेचते हैं। इतना ही, ये चेन ने अपना सिर खुजाया, उसके हाथ में टॉनिक डैन को देखा, और फिर से विशाल नदी को देखा। बुज़ुर्ग ने मुझे ये सुडौल डैन दिया, फिर आप क्या उपयोग करेंगे? यह आपके लिए है, बेशक आपको इसे मुझे वापस देना होगा। दा चुवान चुवान ने आराम से कुर्सी पर बैठे हुए कहा और मुस्कुराते हुए ये चेन की ओर देखा। जू फू ने मुझसे कहा और वह उसे तीन दिन बाद लाएगा। आप डू डैन सम्मेलन में जाएँ। बुज़ुर्ग जू ने ऐसा कहा। ये चेन ने कहा, टॉनिक डैन को अपनी आँखों के सामने रखना नहीं भूला। जल्द ही एरवेन टॉनिक डैन पर आत्मा की छाप उनके द्वारा पकड़ ली गई। कटौती और दोहराव के बाद डैन एरवेन टॉनिक को परिष्कृत करने की विधि में भी जियानलुन यान ने महारत हासिल कर ली है। ये सच में अच्छा है। ये चेन मुस्कुराया और डैनमिंग डैन को उसके मुँह में धकेल दिया। जल्द ही टॉनिक अमृत पिघल गया और एक अजीब शक्ति उसके शरीर में विलीन हो गई। वह जानता था कि यह शोयुआन था। हालाँकि यह ज़्यादा नहीं था, इसका जीवन काल भी एक वर्ष का था। मक्खी कितनी ही छोटी क्यों न हो, वह भी मांस ही है। डेनचेंग एक अच्छी जगह है। वहाँ बिक्री के लिए बहुत सारे जीवनदायी अमृत हैं। यदि आप वहाँ जाते हैं तो आप और अधिक खरीद सकते हैं और मुझे एक लौटाना न भूलें। इधर थोड़ी सी शराब पीते हुए यू डेनचेंग इसे बेचता है। ये चेन की आँखें चमक उठी। वह तो वहाँ होना ही चाहिए। दा चुवान चुवान ने शराब का एक घूंट लिया। डाचू में लगभग साठ प्रतिशत कीमियागर वहाँ एकत्र हुए हैं। साथ ही डैन चेन भी, जो डरते हैं कि उन्हें जीवन भर अमृत नहीं मिलेगा। वे अमृत महँगे नहीं हैं। ये चेन ने अस्थायी रूप से पूछा। ये थोड़ा महँगा है, लेकिन आपके पास पैसा है। दचुआन चुवान ने आँख मारते हुए मुस्कुराते हुए कहा कि वह ये येचिन के भंडारण बैग के बारे में नहीं भूले हैं। भरपूर तेल, और भी, ज़्यादा नहीं। ये चेंगना ने खांसते हुए अवचेतन रूप से अपने भंडारण बैग को ढांक लिया, इस डर से कि उसे दावान चुवान द्वारा छीन लिया जाएगा।
ठीक है, चलो बिजनेस की बात करते हैं। दा दाओचुआन ने ये चेन की ओर देखा और उसकी अभिव्यक्ति को देखा, ऐसा नहीं कि वह ये चेन के साथ मजाक कर रहा था, मेजबान अभी भी ड्रैगन आत्मा में भाग रहा है। यदि वह बाहर आता है तो वह निश्चित रूप से आपको परेशान करेगा। कृपया मेरे साथ ईमानदार रहें भविष्य। यदि आप इसे सहन कर सकते हैं तो कुछ भी न करने का प्रयास करें। मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ। ये चेन ने अपने कान खींचे। मास्टर शिबू ने मुझसे ये भी कहा, निश्चिंत रहें, मुझमें निष्पक्षता की भावना है, जब तक यिन जिपिंग बहुत दूर नहीं जाती, मैं आसानी से उसकी परवाह नहीं करूंगा। दादाजी, मैं आपसे मजाक नहीं कर रहा हूँ। दा चुवान चुवान ने अपनी दाढ़ी रगड़ी। आप झेंग यांगजोव के शिष्य हुआ करते थे। शायद आपने झेंग यांगजोव के एक सच्चे शिष्य और मेजबान की शिकायतें सुनी हैं। अंत भयानक है। वह झेंग यांग संप्रदाय है, हम हेंगे संप्रदाय सही और गलत के बीच अंतर नहीं करेंगे। ये चेन चिल्लाया। कहना मुश्किल है। दचुआन चुवान ने गहरी सांस ली। मेजबान जो 90 प्रतिशत फिट है, उसने कई बूढ़े लोगों को सीमा शुल्क जल्दी छोड़ने के लिए आश्चर्यचकित कर दिया। फिर यिन जिपिंग हेंगयू का खजाना बन गया है। कोई दुर्घटना नहीं, वह हेंग यूयजोग का पवित्र पुत्र है और वह हेंग की अगली पीढ़ी का स्वामी है यूयजोग। समझो, मैं भविष्य में पतन की ओर नहीं जाऊंगा। ये चेन ने अपना सिर हिलाया और दूर हो गया। मैं एल्डजू के पास जाऊंगा और जीवन बचाने वाले अमृत की तलाश करूंगा। आप हमेशा धीरे धीरे पीते हैं। बाहर निकलते हुए ये चेन को देखते हुए दा चुवान चुवान ने असहायता से अपना सिर हिलाया। ये चेन एक अनुमान था जिसने मुझे बताया था कि तुम्हें यिन जिपिंग में रोपण करना तय था। अध्याय दो सौ बयासी, मलिन किरण हेंग यूयजोव के द्वार तक। इस बार उसने चतुर होना सीखा और अनावश्यक परेशानी से बचने के लिए उसे काले लबादे से ढक दिया गया। जब वह पास कर गई कमांडेंट हॉल, उन्होंने दूर से देखा कि कई शिष्य इकट्ठे हुए थे और उनमें से कोई भी खाली हाथ नहीं था। आंतरिक महल में अभी भी मेजबान के बारे में क्या? वे आने और मेहनती बनने के लिए उत्सुक थे। लाइन में इंतजार कर रहे हैं, यहाँ आओ, अपना समय ले लो धीरे धीरे। एक रक्त जिनसेंग पौधा, तुम्हें इसे निकालने में शर्म आ रही है, बाहर निकलो। आपको तीन पैटर्न के नीचे की आत्माओं को बाहर निकालने की जरूरत नहीं है। ये चेन जो कुछ भी सुन सकता था वह जिंगलुटान के शिष्यों की भयंकर चीखें थीं और अहंकारी लोग स्वर्ग जा रहे थे। दुनिया गर्म और ठंडी है। ये चेन ने फुसफुसाया और फिर जाने के लिए मुड़ा। ऐसा लगता है कि हिंग यूयुजोंग बर्बाद हो गया है। असहाय होकर अपना सिर हिलाया, ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन अपनी गति तेज कर दी। जब वह लिंगदान मंडप में गया तो उसने तुरंत जू फुजेन को कीमिया भट्टी के सामने खड़ा देखा। ये चेन को अंदर आते देख जू फू ने उसकी ओर देखा और आग पर काबू पाना जारी रखा। Do Dan सम्मेलन में जाने के लिए अभी भी दो दिन बाकी हैं और आप यहाँ आने के लिए बहुत उत्सुक हैं। बस ऐसा नहीं है। ये चेन दौड़कर आई और खांसी दी। मैं बड़ों से पूछना चाहता हूं कि क्या आपके पास मेरे जीवन को जारी रखने के लिए कोई अमृत है?
जीवन विस्तार का अमृत। जू फू ने सुना, पहले ऊपर से नीचे देखा और फिर ये चेन के लहराते सफ़ेद लंबे बालों पर ध्यान केंद्रित किया। उस दिन आपके द्वारा डाली गई निषिद्ध तकनीक शो युआन की कीमत पर नहीं होगी। ठीक है, जैसा कि बड़ों ने देखा है। दबंगों द्वारा निषिद्ध सर्जरी के लिए वास्तव में दबंग उपभोग की आवश्यकता होती है। जू फू ने गहरी सांस ली। जो अमृत हमेशा बना रहता है वह बेहद कीमती है। वास्तव में यह मेरे पास नहीं है, लेकिन डेनचेंग इसे बेचता है। इस तरह, तब मैं इसे केवल डेनचेंग में ही खरीद सकता हूँ। ये चेन थोड़ा निराश था। चांग डैन, इधर, जू फू ने फुसफुसाया और अपने हाथ में कीमिया भट्टी का एक बैंगनी अमृत पकड़ लिया। पुकारना, गंदी हवा के लंबे झोंके के साथ, उसने आलसी कमर को तेज़ी से बढ़ाया, स्टोरेज बैग से एक भूत के सिर का मुखौटा पाया और ये चेन को सौंप दिया, यह एक ब्रांड के साथ एक भूत का मुखौटा है। गुप्त कानून निषिद्ध है। इसे लाने के बाद दूसरों के लिए आपका असली चेहरा देखना मुश्किल हो जाएगा। बड़े ने मुझे ये क्यों दिया? हालाँकि संदेह होने पर ये चेन ने भूत का मुखौटा ले लिया। अब जब आप अभी भी बेकार हैं तो मैं डू डैन सम्मेलन में एक कीमियागर के रूप में पहचाना जाना नहीं चाहता। वह चेहरा जो मुझे ढकता है वह बेकार है। ये चेन ने जू फू को संदेह से देखा। चूँकि यह कीमिया है, मुझे अपनी असली आग दिखानी होगी। एक बार जब स्वर्णिम असली आग की पेशकश की जाती है तो मेरी पहचान स्पष्ट रूप से प्रकट हो जाती है। क्या आप अपनी असली आग का रंग बदल सकते हैं? रंग बदलना, क्या ये ठीक है? ये चेन ने अचानक जू फू की ओर देखा। साधारण वास्तविक आग स्वाभाविक रूप से अस्वीकार्य है। जू फू ने अपनी दाढ़ी दबाए और हंसा। साधारण वास्तविक अग्नि आध्यात्मिक है, लेकिन आपकी वास्तविक अग्नि आध्यात्मिक है। इसमें सरल विचार हैं और हम भिक्षु रूपांतरित हो सकते हैं। ये रंग भी बदल सकती है। क्या वह सही है? ये चेन को अपने चेहरे पर विश्वास नहीं हुआ। उसने तुरंत परी की आग को बुलाया, जो उसके हाथ की हथेली में लटकी हुई थी। उसकी आँखें उसे घूर रही थी। आप रंग बदल सकते हैं। परी की आग ये चेन के भाषण को समझने लगी, लौ टिमटिमा गई और ब्रश काला हो गया। मैं भरोसा करता हूँ। ये चेन चिल्लाए बिना नहीं रह सकी, तुम्हारे पास अभी भी यह क्षमता है। ये चेन की प्रशंसा सुनकर जियानहुओ खुशी से उछल रहा था, ये चेन की हथेली में ऊपर नीचे उछल रहा था, काले से बैंगनी, बैंगनी से सियान, सियान से लाल। कुछ ही सांसों में ये सोने से कई प्रकार में बदल गया, जब असली लाल नारंगी पीला उस नीला नीला बैंगनी सफेद काला चांदी नीचे नहीं खींचा। ये है एक आज वास्तविक अंतर्दृष्टि। ये चेन ने फुसफुसाया। मुझे नहीं पता कि मेरा स्काई थंडर रंग बदल सकता है या नहीं। इसके साथ ये चेन ने सोचा और स्काई थंडर को बुलाया, उसके बाएँ हाथ में लटका हुआ था और छुरा घोंपने और छुरा घोंपने की आवाज़ सुनी।
जल्द ही तियान लेई धड़क उठा, काले से सोने में बदल गया। कोई बात नहीं। अब ये सिर्फ ये चेन ही नहीं था, यहाँ तक कि बगल में जू फू ने भी आश्चर्य की रोशनी दिखाई। क्या ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे आकाश में भी बुद्धि हो? पूरे दिन मेरी सच्ची अग्नि से भले ही कोई चैत्य न हो, ये चैत्य से संक्रमित है। ये चेन मुस्कुराए, अपनी उंगली से तियान लेई को देखा और हंसे, आओ, देखने के लिए कई बदलाव हैं। तियान लेई को ये चेन की बातें समझ में आ गईं और उसने फिर से रंग बदल लिया, सुनहरे से बैंगनी, बैंगनी से सफेद और सफेद से लाल। यह मत कहो, यह असली आग की तरह है, ये वास्तव में नारंगी नारंगी पीला हरा नीला नीला बैंगनी सफेद सोना और चांदी है। बेबी, वे वास्तव में दो बच्चे हैं। ये चेन मुस्कुराए और जियानहु और तियानलेई की ओर देखा। इस तरह धोखा देने वाला जादू आपकी सांसों को ढक सकता है, भूत का मुखौटा आपके चेहरे को ढक सकता है और आपकी सच्ची आग रंग बदल सकती है, ताकि आपको do Dan सम्मेलन में इसके बारे में चिंता न करनी पड़े। जूफू हंसा, ये रिश्ता अच्छा है। मुझे उम्मीद नहीं है कि आपको रैंकिंग मिलेगी, इसलिए माहौल को पहले से ही भांप लें। जूफू को एक कुर्सी मिली और वह उस पर आलस्य से लेट गया। यद्यपि आपकी कीमिया प्रतिभा बहुत अधिक है, आखिरकार आपने मेरे साथ कीमिया सीखी है। ज्यादा समय नहीं हुआ है। डोडा सम्मेलन में एकत्र हुए युवा कीमियागर ईंधन कुशल लैंप नहीं है। बुजुर्ग, क्या दाचू के सभी कीमियागर इस do Dan सम्मेलन में नहीं जा रहे हैं? यह जरूरी नहीं है, मूल रूप से बुजुर्ग कीमिया के कनिष्ठों के साथ आए थे। जू फू ने कहा, मेरे और आपके जैसे ही तथाकथित do Dan मूल रूप से युवा कीमियागर हैं, हम बूढ़े लोग हैं, ठीक है, बच्चे मनोरंजन के लिए नहीं दौड़ेंगे। ऐसा कहने के बाद जू फू ने अपनी दाढ़ी खुजाई और आह भरी। हालांकि कुछ युवा कीमियागर मूल रूप से पुरानी पीढ़ी के पुराने कीमिया के स्तर तक पहुंच गए हैं, जैसे डैन चेन के शिशु प्रशिक्षु हुआन्नू की प्रतिभा औसत नहीं है। मैं उच्च हूँ। याद रखें कि वह तीन साल पहले तीन दाने वाला लिंगटन बनाने में सक्षम थी। तीन साल बाद शायद वह चार दाने वाला लिंगटन बना सकती है। चार कणों वाली आत्मा, क्या ये शीर्ष तक पहुंचने के लिए आत्मा का स्तर नहीं है? ये टपक रहा है। जूफू ने धीरे से सिर हिलाया। हुआन्नू की प्रतिभा के साथ आत्मा पहले से ही जमीन पर हो सकती है, लेकिन आपने कहा कि आत्मा का स्तर चार कण वाली आत्माओं को बनाने के लिए जमीन तक पहुंचना चाहिए। ये पूर्ण नहीं है। उस समय दान के राजा के पास था कारावास को तोड़ दिया और उसकी आत्मा के स्तर ने जुबान स्तर पर चार दाने वाले लिंगदान का उत्पादन किया। तो लटक रहा हूँ। ये चेन आश्चर्यचकित था। आप ये क्यों नहीं कहते कि ये दान का राजा है? जू फू ने अपनी दाढ़ी रगड़ी, उसकी आंखें विस्मय से भरी थीं। आज का दचू, उसे वास्तव में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो डैन के राजा को पार करने की कीमिया बना सके।
उसके बूढ़े आदमी ने इसे ज़बरदस्त बना दिया। तियान जी डैन के बारे में बोलते हुए, ये चेन अपने स्टोरेज बैग को छूने से खुद को नहीं रोक सका। क्या तियान जी डैन का आधा हिस्सा अभी भी अंदर पड़ा है? चलो एक नज़र मारें। यहाँ, जू फू को उसकी बाहों में एक भेड़ की खाल की फ़ाइल मिली और उसने उसे सौंप दिया। डैन डियान, ये चेन ने अभी इसे देखा और फ़ाइल पर दो बड़े अक्षर देखे। ये वर्षों से कीमिया के बारे में मेरी समझ है, जिसमें अमृत को परिष्कृत करने और कई आत्माओं को शामिल करने के कुछ तरीके भी शामिल हैं। जू धीरे से उठ गया, एक आलसी कमर खींची और फिर कीमिया जारी रखना शुरू कर दिया। मैं तुम्हें प्रशिक्षण के लिए अपने उत्तराधिकारी के रूप में ले जाता हूँ, तुम मुझे नाश्ता दो। था यह आवश्यक है। ये चिन्ह मुस्कुराया और फ़ाइल को फैलाने के लिए इंतज़ार नहीं कर सका। अध्याय दो सौ तिरासी, बेंटन संग्रह शांत लिंगदान मंडप में जूफू और ये चेन बिल्कुल भी निष्क्रिय नहीं है। जूफू कीमिया को परिष्कृत करने पर ध्यान केंद्रित करता है और ये चेन डेन कोड पर ध्यान केंद्रित करता है। गड़गड़ाहट, ये चेन की आँखें तेज और तेज थीं और डांडियन डोजियर के पन्ने उसके हाथों में घूम रहे थे। उनकी बाईं आँख, जियानलुनियान, हल्की सी खुल गई थी। डांडियन में दर्ज डैन फैंग और जू फुलियन दोनों की समझ उनके द्वारा मेरे दिमाग में अंकित की गई थी और फिर ध्यान से विकास का अनुमान लगाया गया था। इस अवधि के दौरान जूफू ने एक से अधिक बार यहाँ नज़र डाली और ये चेन की आँखों को स्थिर देखा और राहत के साथ मुस्कुराया। समय बीतता गया और सूरज डूबने लगा। इस समय तक ये चेन ने धीरे धीरे डैन डियान को बंद कर दिया और एक गंदी गैस उगल दी। कितना बड़ा लाभ है, ये चेन ने खर्राटा लिया। डांडियन डोजियर में उसकी कल्पना से कहीं अधिक दर्ज किया गया। हालाँकि जूफू की कीमिया डैन चेन जितनी अच्छी नहीं थी, लेकिन वह एक प्रसिद्ध कीमियागर भी थे। वह कीमिया ये समझता है कि कितने लोग इसे देखना चाहते हैं। सौभाग्य से भाई बुद्धि। ये चेन मुस्कुराया, मदद नहीं कर सका लेकिन अपनी बाईं आँख, दबंग प्रतिलिपि और कटौती क्षमता को सहलाया, ताकि उसने अनजाने में डैन डियान का सार हासिल कर लिया हो। गुंजन गुंजन गुंजन, ज़्यादा दूर नहीं, कीमिया भट्टी लगातार गुलजार रहती है और जू फू बिना रुके कीमिया को निखारता रहा है। ये चेन इसे देखने में मदद नहीं कर सका और पाया कि जू फू द्वारा बनाए गए अमृत को परिष्कृत करने की प्रक्रिया बेहद कठिन थी। वह अमृत में लटके हुए अमृत के एक प्रोटोटाइप को भी स्पष्ट रूप से देख सकता था और उस पर बनी चार रेखाएँ आकर्षक थीं। चार दाने वाला लिंगदान। ये चेन बड़बड़ाया, लेकिन कुछ पछतावे के साथ, क्योंकि कीमिया खत्म होने वाली थी और वह बहुत देर से इसकी नकल करना चाहता था। डैन से बाहर, मुझे नहीं पता कि कब जू फू ने कीमिया भट्टी में आग लगा दी, अंदर से एक बैंगनी अमृत निकला, उसके हाथ में चुटकी बजाई गई। पुकारना। इस समय जू फू के चेहरे पर गंदी हवा का एक लंबा झोंका था और उसका चेहरा अभी भी थका हुआ था। ऐसा लगता है कि जो कीमिया दिन भर निर्बाध चलती रहती है, राव बड़े कीमियागर हैं जो इसका समर्थन नहीं कर सकते। बुजुर्ग, परिष्कृत अमृत। ये चेन पहले ही दौड़ चुका था और उसने अपने हाथ रगड़े और हंसा, क्या आप मुझे बकवास दे सकते हैं?
देखो, तुम मुझ पर कुछ ध्यान दे सकते हो। जू फू उदार था और उसने अमृत ये चेन को सौंप दिया। ये चार कणों वाली बुझी हुई हड्डी का अमृत है, जो लोगों को पुनर्जीवित और पुनर्जीवित करने में मदद कर सकता है। स्वाभाविक रूप से यह विस्तार की कहावत है। दूसरा समझो, ये चिन्ह मुस्कुराई और उसने अमृत को अपनी बाईं आँख के सामने रख लिया था। जियानलुन की आँखों की पुतलियों पर अमर निशान घूमना शुरू हो गया था और सिवेन कुंदन और उसके शोधन में आत्मा की छाप को पकड़ना आसान था। उन्होंने कीमिया के लिए आवश्यक विधि और सामग्री को पकड़ लिया है। डैन डियान ने पढ़ना समाप्त कर दिया। जूफू आराम से बैठने वाली कुर्सी पर थक कर बैठ गया और डैन डियान को ब्रश किया। लगभग ये चेन ने सिवेन क्वेगु डैन में आत्मा की छाप लगाते समय इसे लापरवाही से देखा। समझने लायक कुछ नहीं। जू फू ने ये चेन पर नजर डाली। ये और भी अधिक है। ये चेन को जियानलुन की जादुई शक्ति प्राप्त हुई और वह फिर से भाग गया। उन्होंने सबसे पहले चार कणों वाली कठोर हड्डी जू फू को सौंपी। फिर उसने आश्चर्य की सांस लेते हुए कहा, एल्डर जू, मुझे कहना होगा। आपने डंडन ने वास्तव में मुझे बहुत कुछ सिखाया है और मेरे शिष्यों को बहुत लाभ हुआ है। लेकिन बेंटन कलेक्शन की तुलना में यह एक मजाक जैसा है। जू फू खुद पर हंसा। वांडन कलेक्शन क्या है? ये चेन ने उत्सुकता से पूछा। द वांडन कलेक्शन डेनेजू डेड द्वारा बनाया गया था वर्ष और डैन किंग द्वारा पूर्ण किया गया था। इसमें आध्यात्मिक घास, कीमिया और उनकी अंतर्दृष्टि और कलात्मक अवधारणाओं के लगभग सभी परिचय शामिल हैं। तो लटक रहा हूँ। कीमिया की दुनिया में वांडन संग्रह एक खजाना है। कीमियागर के लिए यह एक अमूल्य खजाना है। जूफू ने गहरी सांस ली और उसकी बूढ़ी आँखें विस्मय से भरी थीं। क्या तुमने कभी उस बुजुर्ग को देखा है? ये चेन ने जूफू को गोल आँखों से देखा। सौभाग्य से मैंने इसे एक बार देखा। जूफू दाढ़ी के साथ मुस्कुराया, लेकिन आह से भरा हुआ था। ईमानदारी से कहूं तो जब मैंने वांडन की किताब देखी तो मुझे कीमिया जगत की विशालता का पता चला। क्या वांडन कलेक्शन डेनचेंग में नहीं होगा? ये चेन ने अस्थायी रूप से पूछा। डेनेजू ने अतीत में डेनचेंग का निर्माण किया था और वांडन संग्रह को वहीं छोड़ दिया था। उसके बैठने के बाद वांडन संग्रह को धीरे धीरे पारित कर दिया गया और पीढ़ियों तक डेनचेंग के मालिक के हाथों में रखा गया। कीमिया दुनिया में सर्वोच्च डेनचेन का मालिक है डेनचेंग का। जू फू ने यहाँ ये चेन को दाढ़ी के साथ देखते हुए कहा, तुम्हें जल्द से जल्द बड़ा होने की जरूरत है। हो सकता है कि अगले दो दो सम्मेलन में तुम पहला स्थान जीतो, इस तरह तुम्हें वांडन कलेक्शन देखने का सम्मान मिलेगा। क्या यह अच्छी चीज है? ये चेन की आँखें अचानक उज्ज्वल और चमकीली हो गईं। ये स्वाभाविक है। जू फू हंसा। द डैन सम्मेलन के उज्ज्वल पक्ष में युवा कीमियागरों की कीमिया का परीक्षण किया गया था, लेकिन वास्तव में सभी दलों के कीमियागर वांडन पुस्तक के लिए आए थे। द डैन सम्मेलन ने पहला स्थान जीता। प्रसिद्ध लोग तीनों को देख सकते हैं बेंटन संग्रह के दिन, दूसरा स्थान दो दिन है और तीसरा स्थान एक दिन है, लेकिन अगर यह एक दिन भी है तो ये सम्मान की बात है।
इतनी परेशानी क्यों है? ये चेन ने अपना सिर खुजलाया। जो लोग बेंटन संग्रह को देखते हैं वे इसकी एक प्रति प्रिंट कर सकते हैं और धीरे धीरे घर जा सकते हैं। तुम्हें क्या लगता है मजा क्या है? जूफू ने ये चेन को सफेद नजर से देखा और गुस्से से कहा, द वांडन बुक एक किताब नहीं है, बल्कि एक बड़ी कलात्मक अवधारणा है। यह एक दिन है, भले ही यह आपको दस साल के लिए दिया जाए, आप इसे प्रिंट नहीं कर सकते। वाह, यही तो मैं और अधिक चाहता हूँ। ये चेन अजीब तरह से मुस्कुराए। आप सिर्फ बहुत ज्यादा नहीं सोचते हैं, आप बहुत ज्यादा सोचते हैं। जूफू ने ये चेन को फिर से सफेद लुक दिया। जब दोनों बात कर रहे थे, बैंगनी वस्त्र पहने एक बूढ़ा व्यक्ति बाहर से लिंगदान मंडप में प्रवेश कर गया था और उसने करीब से देखा, क्या ये बाहरी रिंग कमांडेंट हॉल का झाओ जिजिंग नहीं था? ये कहना कि आज झाओ जिजिंग कोई साधारण अहंकार नहीं है। उसने अपने हाथ उल्टे रखे हुए हैं, उसकी ठुड्डी ऊंची उठी हुई है और वह तेजी से चलता है और डूब जाता है। इधर जूफू ने झाओ झिजिंग पर नजर डाली, जो अंदर आ रहा था, खासकर जब उसने ढीठ अभिव्यक्ति देखी तो उसने जिद करते हुए कहा, भाई she Zhao आज मेरे लिंगदान मंडप में क्यों आ रहे हैं? मैंने स्वाभाविक रूप से लिंगटन को पिंग र समझ लिया। झाओ झिजिंग थोड़ा रुका, अपने हाथों को अपनी पीठ पर टिकाया, उसकी ठुड्डी अभी भी बहुत ऊपर उठी हुई थी और उसने जूफू की गैर नमकीन आवाज पर एक शरारती मुस्कान भी बनाई। कहना अच्छा है। जूफू उठा ही नहीं, बल्कि लापरवाही से एक स्टोरेज बैग फेंक दिया। झाओ झिजिंग ने इसे उठाया, इसे देखने के लिए खोला, भौहें चढ़ाई और जूफू को फिर से देखा, भाई, ये नंबर गलत लगता है। क्या गलत? जूफू ने शराब का एक घूंट लिया और झाओ झिजिंग को दिलचस्पी से देखा। प्रभारी भाई ने कहा, पिंगर का चमत्कार पवित्र पुत्र के उपचार के अनुसार वितरित किया जाना है। झाओ झिजिंग ने मुस्कुराते हुए कहा, आप इसके आधे से अधिक लगते हैं। पवित्र पुत्र, ये चेन ने शब्दों पर अपनी भौहें ऊपर उठाईं। इधर जूफू ने झा के बारे में कंधे उचकाए और झिजिंग का सवाल, भाई झाओ, येन जिपिंग आज भी एकांतवास में है। इसके अलावा उसने अभी तक बेटे की मुहर का समारोह नहीं किया है, जिसका मतलब है कि वह अब संत नहीं है। बेटा, वह कब होगा? मुहर लगाओ और संत बन जाओ, शेष अमृत के लिए मेरे पास आओ। आप। झाओ झिजिंग की सांस फूल रही थी और वह उठे नहीं। धीरे चलो, मत भेजो। ठीक है, अच्छा। झाओ झिजिंग का चेहरा उदास हो गया और वह खर्राटे लेने लगा और वह अचानक मुड़ा और दरवाजे की ओर चल दिया। जाने से पहले वह ये चेन को बुरी नजरों से देखना नहीं भूला। अध्याय दो सौ चौरासी, नायक सुंदरता बचाता है, तुम बूढ़े आदमी मुझे डराने की हिम्मत करो। झाओ झिजिंग के चले जाने के बाद ये चेन चिल्लाया। येन जिपिंग अभी अभी मेजबान बनी है, इसलिए उसका मालिक इतना घमंडी है। मैं हेंगयू के भविष्य को लेकर बहुत चिंतित हूँ।
जू फू ने आह भरते हुए कहा, भविष्य में हिंग यू को काला धुआँ होना चाहिए। ऐसा कहने के बाद जू फू ने ये चेन की ओर देखा और हंसे, लड़के, क्या आप जानते हैं कि हेंगयू जोंग के ऋषि पुत्र की स्थिति मूल रूप से आपके लिए थी, जिसने सोचा होगा कि उसने नब्बे प्रतिशत फिट लोगों को मार डाला है। मुझे खुश मत करो, ये चेन ने हाथ हिलाया और मुस्कुराया। मैं इस बारे में बिल्कुल भी आश्चर्यचकित नहीं हूँ। कल बड़ों की बैठक में मुखिया भाई ने फिर भी एक संत के रूप में आपका समर्थन किया। जू फू मुस्कुराया। यिन जिपिंग के संकीर्ण सोच वाले व्यक्ति की तुलना में हम आपके बारे में अधिक आशावादी हैं, लेकिन आह, बूढ़े लोगों के एक समूह का हस्तक्षेप दृश्य मूल रूप से एक तरफा है। उनके अनुसार 90 प्रतिशत फिट मेजबान की क्षमता बहुत अधिक है, आपके पहले सच्चे शिष्य से भी ज्यादा। ये चेन ने खुलकर मुस्कुराते हुए कहा, मेजबान जो 90 प्रतिशत फिट है, मुझे लगता है कि मैं उसकी बराबरी नहीं कर सकता। मुझे ऐसा नहीं लगता। जू फू ने शराब का एक घूंट लिया और थोड़ा मुस्कुराया। बड़ों, आप केवल यिन जिपिंग की ताकत देखते हैं, लेकिन उसकी ईमानदारी को नजरअंदाज करते हैं। हालाँकि आप उसके जितने अच्छे नहीं हैं, फिर भी आप ईमानदारी की बात करते हैं। वह आपसे बहुत दूर है। किसी मामले का मास्टर बनना न केवल ताकत पर निर्भर करता है, बल्कि साहस पर भी निर्भर करता है। दृष्टि और मन और इनका हिसाब यिन जिपिंग द्वारा नहीं दिया गया है। बुजुर्गों ने सचमुच मुझे ऊपर उठाया। मुझसे सच्चाई बयां की जा रही है। जू फू ने अचानक कहा, शायद जब आप बाहर आए थे तो आपको देखना चाहिए था कि जेलुटांग अब कितना घमंडी है और झाओ जिजिन कितना घमंडी और घमंडी है, और भविष्य के हिंदियों को उन्हें सौंप दें। यह आत्मपराजय है। बुजुर्गों को इस तरह चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये चेन मुस्कुराया। क्या अभी भी प्रेस्बिटेरियन चर्च और ताइशान प्रेस्बिटेरियन चर्च है? उनके साथ मुझे लगता है कि भले ही इन जिपिंग नब्बे प्रतिशत फिट का मेजबान है, यहाँ आने की हिम्मत मत करो। यही वह चीज है जिसके बारे में मैं चिंतित हूँ। जू फू ने अपना सिर हिलाया। यदि मेजबान आप और लियू ही हैं तो मैं स्वाभाविक रूप से चिंतित नहीं हूँ, लेकिन यिन जिपिंग मैं अभी भी इसे अच्छी तरह से जानता हूँ और मैं ये निष्कर्ष निकालने का साहस करता हूँ कि वह भविष्य में लड़ेंगे। मेजबान के रूप में प्रेस्बिटेरियन और ताइशान प्रेस्बिटेरियन भी पहरा देते हैं अपनी पूरी ताकत लगाकर, मुखिया भाई भी उसके बारे में कुछ नहीं कर सके। इतना कहने के बाद जू फू ने ये चेन की ओर फिर से देखा, लड़के, भविष्य में ईमानदार रहो, तुम्हें पता है। मैं समझता हूँ। ये चेन मुस्कुराए, एल्डर मास्टर और एल्डर पेंग ने मुझे चेतावनी दी है कि अगर बुजुर्ग कहना चाहते हैं तो सामान्य परिस्थितियों में मैं आपको परेशानी नहीं दूंगा। कितना अच्छा, बस मैं पहले निकलूंगा। ये चेन ने अपने तारांकन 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 को थपथपाया और खड़ा हो गया, फिर भी उसे अपनी आलसी कमर को फैलाना याद आया और फिर बाहर की ओर बढ़ा। मुझे अभी भी एक बुरी आशंका महसूस होती है। ये चेन को जाते हुए देखकर जू फू ने अपनी दाढ़ी रगड़ी। इधर ये चेन को काले लिबादे से ढक दिया गया है और आंतरिक दरवाजे की ओर बढ़ गया है।
मदद करना। चलते समय ये चेन मदद के लिए पुकार सुनी, लेकिन एक महिला शिष्या की आवाज़। ये सुनकर ये चेन ने अपनी भौहें ऊपर उठाई और ध्वनि के स्रोत को देखने से खुद को नहीं रोक सका। हालाँकि वह बहुत दूर था, फिर भी वह अंधेरी रात देख सकता था। दो पुरुष शिष्य एक महिला को वापस पहाड़ की ओर खींच रहे थे। क्या तुम बहादुर नहीं हो? ये चेन ने तीन या दो चरणों में पकड़ते हुए अपनी गर्दन को ज़ोर से घुमाया। तुम क्या कर रहे हो? इधर, महिला शिष्या को चट्टान की दीवार के नीचे दबा दिया गया है, उसका शरीर कांप रहा है, और उसने भयभीत होकर उन दो पुरुष शिष्यों को देखा जो धीरे धीरे ऊपर आ रहे थे। छोटी बहन, मैं तुम्हें सलाह देता हूँ कि तुम अभी भी परिचित रहो। एक पुरुष शिष्य ने दुष्टता का प्रकाश प्रकट किया। हम कमांडमेंट चर्च के सदस्य हैं, जिससे हमें नाखुशी हुई है, और आप परिणाम जानते हैं। एक और पुरुष शिष्य वेश्यावृत्ति से भरा हुआ है। चाँद की रोशनी में उसका चेहरा कुछ भयानक है। कमांडमेंट हॉल, ये तीन शब्द सुनकर शिष्याएँ कांप उठी और उनकी आँखों से आँसू छलक पड़े। आजकल, जिलुतान के पास नब्बे प्रतिशत फिट वाला एक मेजबान है। ये कल्पना की जा सकती है कि मेजबान कितना सम्माननीय है और यह ठीक उसी के कारण है कि जिलुतांग उच्च स्तर तक उठेगा। वह नहीं सोचती कि जोगमेन अपने शिष्यों और शिष्यों के लिए ऐसा करेगी। थोड़ी देर के लिए महिला शिष्या हताश थी, दो भेड़ियों को अपनी ओर दौड़ते हुए देख रही थी। हालाँकि वह अपमानजनक मानी जाती थी, फिर भी उसने बोलने की हिम्मत नहीं की। ये सही है। दो शिष्यों के पुरुष शिष्यों ने मनमाने ढंग से कपड़े उतारना शुरू कर दिया है, और उनकी आँखों में बुरी रोशनी और भी बेहतर है। वे दो दुष्ट भेड़ियों की तरह हैं। वे रात के नीचे बहुत अंधेरे, बहुत बुरे दिखते हैं। अरे अरे अरे, बेशक, जैसे ही दोनों अत्याचार करने वाले थे, योयो की आवाज़ सुनाई दी। अंधेरी रात में ये चेन ने अपनी गर्दन घुमाए और धीरे से बाहर चला गया। दोनों भाई वास्तव में रुचि रखते हैं। कौन? दोनों अचानक मुड़े और उन्होंने ये चेन को अपनी बाहों और छाती को एक दूसरे के सामने रखते हुए देखा। ये चेन, जब उन्होंने ये चेन को देखा तो दोनों व्यक्तियों के चेहरे अचानक उदास हो गए और थोड़ा उग्र भी हो गए। मैं तुम्हें सलाह देता हूँ कि आप अपने मामलों का ध्यान रखें, अन्यथा अन्यथा ये चेन ने दोनों की बातों को सीधे बाधित करते हुए उपहास किया, आपका साहस वास्तव में छोटा नहीं है। कमांडेंट हॉल के एक शिष्य के रूप में क्या आप तारांकन तारांकन शिष्य के अपराध को नहीं जानते हैं? तो क्या हुआ? डरपोक होने के बजाय दोनों शिष्य पुरुष शिष्य सही थे। बहुत साहसी। ये चेन ने खर्राटे लिए और एक विचार के साथ आगे बढ़े, जी जिक्सुआन को बुलाया और तुरंत ऊपर पहुँचे। उसका आतंक संघनित अवस्था में दो भिक्षु एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा कैसे कर सकते थे? उन्हें बाहर कर दिया। ये चैन, तुमने हमें हिलाने की हिम्मत की। हालाँकि उन्हें जमीन पर गिरा दिया गया था, फिर भी दोनों पागल कुत्तों की तरह गुर्राने लगे।
मेरा भाई इन हेंग यू का ऋषि है और वह भविष्य में हेंग यू का शिक्षक होगा। क्या आप हमें स्थानांतरित करने का साहस करते हैं? आपको मरने से बेहतर बना देगा। तो फिर उसे मेरे पास आने दो। ये चेन फुसफुसाए, अपने पैरों को अपने पैरों पर उठाया और दोनों डेंटियन को लात मारी। आह, जल्द ही, होशान ज़ोर से चिल्लाया। कमांडेंट हॉल में दो पुरुष शिष्य कमज़ोर होकर ज़मीन पर गिर पड़े, उनके सिर फैल गए और उनके चेहरे बुरी आत्माओं की तरह थे। ये चैन, भाई इन तुम्हें जाने नहीं देंगे। शोर, ये चेन ने उन्हें एक हथेली से मारकर गिरा दिया। दोनों को सुझाने के बाद ये चेन ने चट्टान के चेहरे के नीचे छिपी महिला शिष्य को देखा। उसका चेहरा पीला था, उसकी आँखें भयभीत थीं, उसके कपड़े गंदे थे और उसकी त्वचा कई जगहों पर उजागर हुई थी। ये देखकर ये चेन बाहर निकल गई। एक विंड ब्रेकर और महिला शिष्य को ढक दिया गया। धन्यवाद भाई ये, धन्यवाद भाई ये। विंड ब्रेकर से तापमान को महसूस करते हुए महिला शिष्य की आँखों के आँसू अपमान के आँसू थे और अंधेरे में ये चेन का कोणीय चेहरा दयालुता की तरह था, जो उसके दिल पर थोड़ा थोड़ा करके उकेरा हुआ था। आप हेंगयू में नए हैं? महिला शिष्या को अपने भाई को बुलाते हुए सुनने के बाद ये चेन ने अस्थायी रूप से पूछा। मेरा नाम लिन शिहुआ है, भाई ये से एक महीने बाद। महिला शिष्या ने ट्रेंच कोट पहने अपने शरीर पर सिसकते हुए कहा। ऐसा लग रहा था कि वह सचमुच डरी हुई है और उसका शरीर कांपना बंद नहीं कर पा रहा है। अरे, एक आह भरते हुए ये चेन ने एक जेड जेन निकाला और लिन शिहुआ के हाथों में रख दिया। यू जेन को ले जाओ और एल्डर जू फू को खोजने के लिए लिंगदान मंडप में जाओ। बस इतना कहो कि मैं तुम्हें जाने देता हूं और वह तुम्हें रखेगा। बात करते हुए ये चेन धीरे धीरे घूमी और रात में गायब हो गई। ये चेन की लगातार धुंधली पीठ को देखते हुए लिन शिहुआ की खूबसूरत आंखों में अभी भी पानी की धुंध उभर रही है, जो चांदनी के नीचे ठंड में संघनित हो गई है, और पतली पीठ बिल्कुल उसके चेहरे की तरह है। उसके दिल में खुदी हुई। जब ये चेन पूरी तरह से गायब हो गई तो उसने जल्दी से अपने आंसू पोंछे, लड़खड़ाते हुए उठी और लिंगदान मंडप की ओर चली गई। मुझे नहीं पता कि कितनी देर पहले कमांडेंट हॉल ने झाओ झिजिंग की गुस्से भरी आवाज सुनी, ये चेन, तुम वास्तव में इसके लायक हो। अध्याय दो सौ पिचासी, प्रशिक्षु यहाँ है। भीतरी दरवाजे पर वापस, ये चेन यूनव पीक तक चढ़ गई और छोटे बांस के जंगल में लौट आई। आंखों में उसे बांस के जंगल की गहराइयों में एक खूबसूरत परछाई दिखाई दी। इस समय वह पत्थर की बेंच पर बैठा ध्यानपूर्वक चाय पी रहा था। उसने ध्यान से देखा, क्या ये चू जुआनर नहीं था? ये देखकर ये चेंदियांदिन ने अपना अतीत समेटा और मुस्कुराए, क्या मास्टर मेरा इंतजार कर रहे हैं? नहीं तो क्या तुम्हें लगता है कि मैं चाय पीने के लिए तुम्हारे छोटे से बांस के जंगल से भाग जाऊंगा? चू जुआन एर ने ये चेन को सफेद रूप दिया और उसकी अभिव्यक्ति अच्छी नहीं थी। वह मालिक मेरा इंतजार कर रहा है। ये चेन ने खुद को बाहरी व्यक्ति नहीं माना और बहुत सचेत होकर बैठ गया, फिर सीधे केतली ली और पानी डाला और पीने के बाद अपने मुंह पर लगे पानी के दाग को पोंछना नहीं भूला। यह कोई बड़ी बात नहीं है, यह आपको भविष्य में रुकने पर मजबूर कर देता है।
चू जुआनर ने शराब का एक घूंट लिया। मत कहो, सेकंड में समझ लो। ये चेन ने सीधे अपना हाथ लहराया। कल के महल में मुख्य शिक्षक और चाचा ने मुझे चेतावनी दी है। आज मैं वानबाओ मंडप और लिंगदान मंडप गया। एल्डर पेंग और एल्डर जू ने भी मुझसे बात की। अब मुझे भविष्य में एक अच्छा लड़का बनने दो। मुझे अपनी पत्नी से शादी करनी चाहिए, पत्नी और मेरी पत्नी। प्रभारी भाई दृढ़ता से आपको हेंग यूयुजों का पवित्र पुत्र बनने की अनुशंसा कर रहे हैं। चू जुआनर फुसफुसाए, आपका प्रशिक्षु उस सामग्री का टुकड़ा नहीं है। ये चेन ने मुस्कुराते हुए कहा, अब सब ठीक है, चू लिंगर और चू जुआनेर की रक्षा करते हुए मैं बहुत संतुष्ट हूँ। बेचारा, तुम्हें कौन बचाता है? चू जुआन एर मधुरता से मुस्कुराया। हालाँकि ये चेन के शब्द बहुत अनुत्पादक थे, एक शिक्षिका और एक महिला के रूप में, फिर भी उन्हें मधुरता महसूस हुई। बेशक मुझे इसे रखना होगा, नहीं तो एक दिन मेरा अपहरण कर लिया जाएगा। ये चेन मुस्कुराया, मेरा लक्ष्य स्पष्ट है। अच्छी तरह से अभ्यास करें, कड़ी मेहनत करें और एक दिन का इंतजार करें जब मैं आपसे अधिक मजबूत हो जाऊं, एक एक हाथ पकड़े। अगर मैं नहीं करूं तो क्या होगा? चू जुआनर ने ये चेन को दिलचस्पी से देखा। तब अधिपति जोर से झुका। ये चेन मुस्कुराया, अपने हाथ रगड़े और अजीब तरह से मुस्कुराया और पूरा व्यक्ति बहुत उत्साहित लग रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे वह कोशिश करने के लिए उत्सुक था। ये चेन की इस अभिव्यक्ति ने चू जुआन एर को बहुत प्रसन्न किया। हिंग मैन्युएजोंग, अगर कोई उससे इस तरह बात करने की हिम्मत करेगा तो उसे उम्मीद नहीं थी कि उसके प्रशिक्षु का साहस और अधिक मोटा होता जा रहा है। ठीक है, आराम करो। अब जब आप सच्चाई समझ गए हैं तो आपको शिक्षक होने के बारे में कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। चू जुआनर धीरे धीरे उठा और फिर गायब हो गया। उसके जाने के बाद ये चेन ने बस खांसी और अपना सिर खुजलाया और वापस बांस के जंगल में भाग गई। पूरी रात कहने को कुछ नहीं था और फिर सुबह हो गई। सुबह सुबह दिन जागने से पहले ये चेन, जो अभी भी सो रहा था, एक भेड़िए द्वारा चिल्लाकर जगाया गया, लड़के देखो मैं तुम्हारे पास किसे लाया हूँ। वुल्वरिन जियोंग एर है। ये तारांकन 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 अभी भी दीर्घकालिक है, लेकिन चर्बी बहुत बढ़ गई है। पूरा व्यक्ति एक कुदाल की तरह दिखता है और छोटी आंखों की एक जोड़ी को केवल इसे निकालकर देखा जा सकता है। उसके बगल में देखने पर पता चलता है कि एक बारह साल की लड़की खड़ी है। इस समय वह बाईं ओर देख रही है, मानो वह यहाँ की हर चीज के बारे में उत्सुक हो। वह चिथड़ी चिथड़ी थी, उसका पूरा चेहरा छोटा था, उसके जूते फटे हुए थे और उसे काफी पानीदार दिखना चाहिए था, लेकिन उसके बाल थोड़े बिखरे हुए थे और वह एक छोटी सी भिखारी की तरह लग रही थी। गौरतलब है कि उसकी आंखें पानी लिंग चे की तरह हैं। ये लड़की, ध्यान से देखो, क्या ये झाओ शी की राजकुमारी जियान नहीं है? यह क्या है? बांस के घर में ये चेन काले चेहरे के साथ बाहर आई, जियोंग एरी को घूरते हुए, और यू गुआंग जियोंग एर के बगल में बारह वर्षीय लड़की पर झपटा और अचानक वह वहां था, शीयान। मैं मैं हूँ। शीयान ने ये चेन को देखा और छोटी बिल्ली की तरह रोते हुए ये चेन की बाहों में गिर गई।
ओह, ये चेन ने अपना मुँह खोला और जियोंगेर को देखने से खुद को नहीं रोक सका। जियोंगेर ने कंधे उचकाए। मैं पहाड़ के नीचे मिला। उसने कहा कि ये चेन को ढूंढो और मैं उसे उसके पास ले आया। वह तुम्हारी रिश्तेदार नहीं होगी। ये सही है। ये चेंगना को खांसी हुई, उसने शी यान को अपनी बाहों में देखा और उसे फटे हुए देखा, एक छोटे भिखारी की तरह, उसके जूते टूटे हुए थे, इसलिए उसे बहुत कष्ट हुआ होगा। आखिरकार आप अमरों की खेती करना चुनते हैं। ये चेन ने शी यान को अपनी बाहों से पकड़ लिया। ओह हाँ, मैं परी की मरम्मत करना चाहता हूँ। शी यान ने जोर से सिर हिलाया, उसकी आँखें आंसुओं से भरी थीं, दृढ़ता से भरी थीं। क्या आप वाकई इस रास्ते पर जाना चाहते हैं? ये चेन ने फिर पूछा। मैंने फैसला किया है। शी यान ने आँसू पोंछते हुए कहा, हालाँकि यह सड़क सुनसान है, यान एर डरती नहीं है। ठीक है, मैं तुम्हें तुम्हारा आईडी कार्ड दिलाने ले चलूँगा। ये चेन ने कहा और वह आगे बढ़ने वाला था। मैं कोई साधारण शिष्य नहीं बनना चाहता, मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ। शी यान ने ये चेन को पकड़ लिया, अपना छोटा सिर उठाया, उसके चेहरे पर मासूमियत थी और उसकी आँखें आंसुओं से भरी थीं, आशा से भरी हुई थीं। आपने कहा था, अगर मैं फैसला करता हूँ तो आप मुझे एक शिष्य के रूप में स्वीकार करेंगे। नहीं, मैंने उस समय ऐसा नहीं कहा था। तो फिर मुझे कोई परवाह नहीं, वैसे भी जब आऊँगा तो आपका शिष्य बनूँगा। यहाँ आओ, छोटी बहन। एक तरफ जियोंगेर आगे बढ़ा और शी यान को अपनी तरफ खींच लिया। अब वह तुम्हारा स्वामी नहीं बनना चाहता। मैं तुम्हारा स्वामी बनूँगा। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। आप अच्छे दिखने के लिए बहुत मोटे हैं। मैंने कहा, छोटी बहन, तुम इस तरह चैट नहीं कर सकती। जियोंग एरी ने गंभीरता से कहा, अपने बालों पर चुटकी लेना नहीं भूलते हुए, ये निर्विवाद है कि मैं बहुत मोटा दिखता हूँ, लेकिन लोगों को उनके स्वभाव को देखने की जरूरत है। क्या आप स्वभाव को समझते हैं? मेरा स्वभाव हेंग यू के लिए अद्वितीय है। मैं, तुम चले जाओ। इससे पहले कि जियोन की बात खत्म हो, ये चेन ने उसे लात मारी और उड़ गया। एक अच्छी छोटी लड़की मरे हुए मोटे आदमी को हुओ हुओ नहीं दे सकती थी। उसने जियोंगेर को उड़ाया। ये चेन ने जियान को ऊपर से नीचे तक देखा और फिर स्टोरेज बैग से एक सफेद पोशाक निकाली। लाई जियान, साफ कपड़े बदलो, मैं पहनूँगी, मैं तुम्हें तुम्हारे गुरु पूर्वज से मिलवाने ले चलता हूँ। ओह, शी यानक्सियाओ की आँखें अर्धचंद्राकार आकार में सिकुड़ गईं और वह अपने कपड़े पकड़कर कमरे में भाग गई। जल्द ही जियान, जो अच्छी तरह से नहा चुकी थी, एक साफ सफेद पोशाक पहनकर बाहर आई, लेकिन वह काफी छोटी लड़की लग रही थी। हालाँकि उसके कपड़े थोड़े बड़े थे, लेकिन वह मुश्किल से मेकअप कर पा रही थी। गया। ये चेन ने अभिवादन किया और बाहर चलने का नेतृत्व किया। शी यान ने आगे बढ़ने की जल्दी की। रास्ते भर वह बाएँ से दाएँ देखती रही। नश्वर संसार में इससे सुंदर कोई संसार नहीं है। जब भी वह कुछ अजीब देखती है तो वह ये चेन के पास कूद जाती है और चारों ओर कूदती है, कूदती है, जैसे कि यह एक छोटी योगिनी है।
मेरे बगल में इस छोटी लड़की को देखकर ये चेन ने अपने दिल में बड़बड़ाया, मैं वास्तव में नहीं जानता कि तुम्हें इस सड़क पर ले जाना सही है या गलत। शायद एक दिन तुम पाओगे कि तुम एक नश्वर राज्य बन जाओगे। राजकुमारी भी बहुत अच्छी है। दोनों यूनव पवेलियन तक आए। जैसे ही वह अंदर गया, ये चेन ने चू जुआनर को बादल पर बैठे देखा। गुरुवर, मैं आपके लिए यहाँ एक शिष्य लाया हूँ। ये चेन ने लापरवाही से कहा, मेज पर रखी केतली ली और उसे पी लिया, अपना मुँह धोया और उसे निगल लिया। अभिनेत्री चू जुवान र आश्चर्यचकित था, उसने पहले शी यान को देखा और फिर ये चेन को देखते हुए कहा, क्या प्रशिक्षु है? वह झाओ गुओ की राजकुमारी है। पिछली बार जब मैं एक मिशन पर गया था और कहा था कि मुझे अमर की मरम्मत करनी है, तो मुझे अपने प्रशिक्षु को जाने देना होगा। ये चेन ने कंधे उचकाए। इतना ही। चू जुवान र ने मुस्कुराते हुए हाथ हिलाया, चलो यहाँ आओ चाची। चाची बहुत सुंदर लग रही है। शी यान ने मधुरता से कहा, उसकी आँखें अर्धचंद्राकार आकार में सिकुड़ गईं। छोटा मुँह वास्तव में मीठा होता है। चू जुवान एर ने जियान के छोटे से चेहरे पर चुटकी ली और उसे यह बहुत पसंद आया। उसने एक स्पिरिट बीड और एक जेड ब्रेसलेट भी निकाला और अपने हाथ में रख लिया। का धन्यवाद चाची। अरे अरे, इधर, ये चेन सुन नहीं सका। आंटी, मैं दलित हूँ। यह आप पर निर्भर करता है। चू जुवान र ने ये चेन को सफेद नजर से देखा, लेकिन जब उसने शी यान की तरफ देखा तो वह फिर से मुस्कुराए। उसकी बात मत सुनो, चाहो तो मेरी बहन से ऐसा करने को कहो। कश। चू जुवान र के एक शब्द में ये चेन ने बस अपने मुँह में चाय पी थी और उसका मस्तिष्क बाहर निकल गया। अध्याय दो सौ छियासी, अध्यात्म, वह जेड लिंची है। भिगोने से शिरोबिंदु ठीक हो सकते हैं और साफ हो सकते हैं। ये जिनसेंग फल का पेड़ है, लेकिन इसे गुप्त रूप से मत खाओ। वह हुइक्सिन स्टोन है। अधिक बैठना और अभ्यास में मदद करना ठीक है। वह यूलिंग गार्डन है, जिसमें आत्मिक जानवर रहते हैं। सप्ताह के दिनों में उन्हें उत्तेजित न करें। जेड मंडप से बाहर ये चेन जियान को जेड पीक की यात्रा पर ले गए। वह जहाँ भी गई, उसने संक्षेप में जियान का परिचय कराया, ठीक उसी तरह जैसे उस दिन चू जुआनर ने उसका परिचय कराया था। मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, और शी यान का नेतृत्व किया, उसे अजीब लगा। वहां एक प्रशिक्षु था जो भ्रमित था और वह अभी भी आधा लटका हुआ था। मैं वास्तव में नहीं जानता कि जियान को कैसे पढ़ाऊं। शी यान के जेड पीक के चारों ओर घूमने के साथ ये चेन उसे वापस जियाओ तक ले गया। मालिक, हम खेती कब करेंगे? शी यानयांग ने ये चेन को बचकाने चेहरे से देखा। यहाँ पहले एडेप्ट किया, फिर कहा। ये चेन ने उसे झांग फैंगियन, हु वा और स्पिरिट बीस्ट किटी के पास ले जाते हुए कहा, मास्टर, कृपया आपसे परिचय कराएँ। ये दादाजी झांग फैंगियन हैं, ये हु वा हैं, ये जियो ईगल हैं, ये मेरा परिवार है। हाँ, शी यान मुस्कुराए और उछल पड़ी, दोनों आँखें चौड़ी होकर अर्धचंद्राकार हो गईं।
अरे, ये हेंग यूयजों के बारे में एक फ़ाइल है। ये बहुत कुछ परिचय कराती है। आपको पहले इससे परिचित होना चाहिए। ये चेन ने शीयान को एक फ़ाइल सौंपी, जो उसे उस दिन झांग फैंगियन ने दी थी हेंग यू का परिचय। बेहद सावधानी से, ये चेन को दृढ़ता से संदेह था कि झांग फैंगियन पहले भी खुफिया जानकारी में शामिल थे, न केवल हिंग यूएजो, बल्कि कई झेंगयांग और किंगयुनिजोंग परिचय भी। गुरु आपका धन्यवाद। शी यान खुशी से मुस्कुराए, डोजियर पकड़कर आज्ञाकारी रूप से दरवाजे के सामने सीढ़ियों पर बैठ गई, पहले से ही अपना सिर नीचे कर लिया और डोजियर फैला दिया। वह जियुक्सियन वर्ल्ड के जिज्ञासु लोगों से मोहित हो गई थी। बड़े भाई, वह कौन है? डांसिंग स्टिक थक गई थी और बच्ची ने अपना पसीना मलते हुए ये चेन की ओर देखा। झाओ गुओ की राजकुमारी, जो एक अमर की खेती करना चाहती थी, मेरे पास आई। ये चेन मुस्कुराया। राजकुमारी, बाघ का बच्चा चौंक गया और वह कुछ दूर नहीं, जियान की ओर उत्सुकता से देखने से खुद को नहीं रोक सकी। मैं जिंगहुआ गाँव में था। मैंने अब तक जो सबसे बड़ा अधिकारी देखा है वह सेंचुरियन था। राजकुमारी, ये चेन मुस्कुराए, लेकिन शी यान पर ज़्यादा कुछ नहीं कहा, लेकिन जी जिक्सुआन को बुलाया। जब से उसने भीतरी दरवाजे में प्रवेश किया, हु वा ने जी जुवान के साथ नहीं खेला। हालाँकि, चूँकि जी जुवान को प्रीफेक्चर स्तरीय कठपुतली में अपग्रेड किया गया था, मोने कहा कि यह एक बाघ का बच्चा था। शायद वह उससे लड़ भी नहीं सकता था। हालाँकि वह एक कठपुतली थी, वह एक अजनबी थी, कोई सामान्य ताकतवर नहीं। हाँ हाँ जल्द ही हुआ ने काली लोहे की छड़ से नृत्य किया और जी हुआन पर लगातार हमला किया, लेकिन उसे बार बार पीटा गया। स्वाभाविक रूप से, ये चेन ने बहुत पहले ही जी हुआन को आदेश दे दिया था, और उसे रहस्यमय जादुई शक्तियों और आत्माओं का उपयोग करने की अनुमति नहीं थी। अन्यथा, बाघ के बच्चे की मौके पर ही मौत हो सकती है। शायद बाहरी लोगों के लिए, ये चेन बाघ के बच्चे के प्रति थोड़ा कठोर है। उसे सघन अवस्था में एक शिकारी से लड़ने दें। ताकत में अंतर बहुत बड़ा है, लेकिन ये चेन समझती है कि आज की कठोरता बाघ के बच्चे को तेज बना देगी। प्रगति करो, कम से कम समय में बड़े हो जाओ। मुझे नहीं पता कि चू जुआनर कब आई और उसने तारांकन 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 बाघ के बच्चे को पीटते हुए देखा, वह आहें भरने से खुद को नहीं रोक सकी। लड़के, अगर तुम उसे इस तरह से प्रशिक्षित करते हो तो क्या तुम्हें इसके विपरीत डर नहीं लगता? क्या गुरु कह रहे हैं कि मैं बहुत कठोर हूँ? ये चेन चू जुआनर को देखकर मुस्कुराए। जब आपने मुझे प्रशिक्षित किया तो मैंने आपको ऐसा कहते नहीं देखा। वह आपके जैसा अच्छा है, वह इंसान है, आप। ये सुनकर ये चेन ने अपने मुँह के कोनों पर तेज़ी से झटका दिया, चू जुबान, मैं तुम्हें इस तरह नहीं ले जाऊँगी। मैंने तुम्हें डांटा नहीं, ये सच है। चू जुबान र ने कंधे उचकाए और जियाओ झुलिन में एक खुली जगह की तलाश में चला गया और फिर अपना हाथ फिराया और वहाँ एक शानदार चीज़ बिखेर दी। अचानक खुली जगह में एक तालाब बन गया, जिससे धुंधला बादल छा रहा था और दूर तक शानदार शुक्राणु की गंध आ रही थी।
तुम्हें यूलिंची यहाँ क्यों मिली? ये चेन ने आश्चर्य से चू जुआनर की ओर देखा। ये जेड पूल का केवल एक तिहाई हिस्सा है। जेड पूल के शुक्राणुओं की हानि को रोकने के लिए चुजुवान र ने जेड पूल के किनारे पर प्रतिबंध लगाते हुए कहा और वह जेड पूल में तरल पदार्थ डालता रहा। ये देखकर कि आपने बाघ के बच्चे को कैसे प्रशिक्षित किया, मुझे लगता है कि मेरा निर्णय अभी भी बहुत सही है। जब वह खड़ा नहीं हो सकता है तो उसे अंदर आने दें और उसके शरीर को भिगो दें। साथ ही पहाड़ी इलाके यूलिंगची जाने के लिए भी बचाएँ। ये रिश्ता अच्छा है। ये चेन ने अपने हाथ रगड़े और मुस्कुराते हुए कहा, यह अभी भी मास्टर के बारे में विचारशील है, अन्यथा मास्टर भी हमारे साथ चले जाएँगे। मैं एक मजबूत पॉइंट बिस्तर खरीदने के लिए पहाड़ से नीचे जाऊँगा। क्या मैं सोच सकता हूँ कि आप नाटक के उस्ताद हैं? चू जुवान र ने अभी भी यूलिंची को लापरवाही से व्यवस्थित किया। क्यों? फिर तो कुछ भी नहीं है। ये सर्वोत्तम नहीं है। चू जुवान एर ने ये चेन को एक सफ़ेद रूप दिया और फिर उससे अपनी जादुई शक्ति प्राप्त हुई। फिर उसने जियान पर नज़र डाली जो बहुत दूर नहीं थी, फिर मुड़ी और गायब हो गई। एक मज़बूत बिस्तर तैयार करना सुनिश्चित करें और आप निश्चित रूप से भविष्य में इसका उपयोग करेंगे। ये चेन मुस्कुराया और अपने मन में उन चुन जियाओमी चीज़ों के बारे में सोचने लगा, इसके बारे में सोचने लगा और वह अनलोडिंग को प्रज्वलित करने में मदद नहीं कर सका। कश, उछाल उछाल, ज़्यादा दूर नहीं, बाघ का बच्चा अब इससे नहीं लड़ सकता, पूरा व्यक्ति खून से लथपथ नहीं होना चाहिए और अब खड़ा नहीं हो सकता। झांग फैंगनन कुछ समय के लिए व्यथित था। ये चेन ने जल्दी से जी हुआन को हमला बंद करने का आदेश दिया और फिर घायल बाघ के बच्चे को सबसे तेज गति से यूलिंग पूल में डाल दिया। चोट से उबरने के लिए उन्हें पानी में भिगोया गया। अब उसे ये भी पता चल गया कि चू लिंगर का निर्णय कितना सही था। इससे आगे पीछे दौड़ने में लगने वाला समय भी बचता है। कुछ ही दूरी पर शी यान फ़ाइल पकड़कर दौड़ी, खून से लथपथ बाघ के बच्चे को देखकर उसका चेहरा पीला पड़ गया था। डरना, ये चेन ने उसकी तरफ़ देखा। नहीं नहीं। हालाँकि बोलते हुए शी यान ने कभी ध्यान नहीं दिया कि उसका शरीर काँप रहा था। शी यान, भिक्षु संसार नश्वर संसार से भी अधिक क्रूर है। आप केवल हिमशैल के सिरे को देख रहे हैं। ये चेन ना, बिना किसी मज़ाक के शी यान की ओर देखा, जब आप वास्तव में इस मार्ग को अपनाएँगे तो मैं धीरे धीरे इस मार्ग को अपना लूँगा। तारांकन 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 दृश्य प्रत्येक भिक्षु के लिए एक आवश्यक पाठ्यक्रम है। मैं मैं समझता हूँ। शी यान ने अपने होंठ भींचे। नश्वर दुनिया में आप एक कुलीन राजकुमारी हैं, लेकिन भिक्षु दुनिया में राजकुमार जैसी कोई चीज़ नहीं है। आपकी सम्मानजनक स्थिति को यहाँ कोई विशेषाधिकार नहीं मिलता है। ये चेन ने आगे कहा, यह एक मज़बूत व्यक्ति है। दुनिया में कमज़ोर लोगों को धमकाया जाता है और आपके पास शिकायत करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि यह भिक्षु समुदाय द्वारा निर्धारित नियम है। मास्टर, क्या यह हमारे अभ्यास की शुरुआत है है ना? शी यान ने अपना अपरिपक्व चेहरा उठाया और ये चेन की ओर देखा। हाँ, ये चेन ने सिर हिलाया। ताओवाद की खेती न केवल खेती के बारे में है, बल्कि दाओवाद भी है।
जब आप अभ्यास कर रहे होते हैं तो आपके पास एक निडर दिल होता है और दिमाग अस्थिर होता है। आगे की राह का सामना क्यों करें? कांटे, शी यान ने इसे लिखा है। शी यान ने थोड़ा सिर हिलाया। डोजिया को देखना जारी रखें और कल औपचारिक रूप से अभ्यास करें। अगले कुछ वर्षों में मैं आपको धीरे धीरे भूल जाने दूँगा कि दर्द क्या होता है। शी यान डरता नहीं है। शी यान ने एक गहरी सांस ली, उसकी आँखें दृढ़ संकल्प से भरी थीं, दृढ़ता से भरी थी। वह झाओ गुओ की राजकुमारी है, जो अमर के लिए तरस रही है। इसके लिए उसने अपने पिता और रानी के महल से बाहर निकलने से इनकार कर दिया, मना कर दिया। खाओ, मैं कुछ नहीं खा सकता। मैंने हवा और सूरज का अनुभव किया और अंधेरी रात में कांप गया, लेकिन फिर भी मैं हेंग्यू से ज्यादा दूर नहीं आया। यह एक कठिन यात्रा थी, लेकिन वह जानती थी कि तथाकथित कठिनाई भिक्षु की लंबी यात्रा की तुलना में केवल एक छोटी सी शुरुआत थी। अध्याय दो सौ सतासी, निर्दयी रात के समय सभी चीजें शांत हो जाती हैं। आँगन में बैठकर ये चेन ने निगल लिया और ध्यान किया, धीरे से अपनी आँखें खोली और फिर धीरे से जियान के कमरे में प्रवेश किया। छोटी लड़की अपना तकिया पकड़कर गहरी नींद में सोती थी और कभी-कभी सपने में अपने रानी पिता और मां के बारे में कुछ शब्द कहती थी। उसकी आंखों के कोनों में भी आंसू थे जो सूख नहीं रहे थे। वह पतली और कमजोर थी, वहीं सिमटी हुई थी और दया जगाती थी। ये वह तरीका है जिसे आप चुनते हैं। ये चेन ने गहरी सांस ली और अपने पेट के निचले हिस्से की ओर इशारा किया। फिर जियान के पेट के निचले हिस्से से एक क्रोधपूर्ण गुस्सा उसकी उंगलियों पर बह निकला और उसे मेरिडियन को आक्रामक रूप से खोलने में मदद मिली। कुआं। तुरंत सोई हुई जियान की आवाज, भौहें चढ़ाने और छटपटाने की आवाज, अचानक थोड़ा दर्द प्रकट हुआ। छोटा चेहरा, नंगी आंखों से दिखाई देने वाली गति से पसीना बह रहा था और वह अपनी छोटी सी मुट्ठी भींचने से खुद को रोक नहीं पाए। मुझे नहीं पता कि ये चेन कब जीवन शक्ति की स्थिति में होगी और अपनी आत्मा में आएगी, जो डेंटियन का प्रवेश द्वार है। अतीत में उन्होंने बाघ के बच्चे को जादू की चाल खोलने और डेंटियन को खोलने में मदद करने के लिए भी इस पद्धति का उपयोग किया था। बाघ बाघ के विपरीत शी यान ज्ञान जड़ों के साथ पैदा हुआ है और जादू की चाल अर्ध बंद है। ऐसे व्यक्ति का जन्म एक अच्छे बीज के रूप में होता है, बस एक मार्गदर्शक की कमी होती है और वह मार्गदर्शक हो सकता है। खुला। ये चेन का दिल धीरे से फुसफुसाया और संघनित ऊर्जा ने जियान के जादू को सख्ती से खोल दिया और प्रमुख मेरिडियन और डेंटियन के चैनल खोल दिए। चोंकिया, यह एक बेहद दर्दनाक प्रक्रिया है। सामान्य परिस्थितियों में वृद्ध भिक्षु धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, धीरे धीरे युवा पीढ़ी के लिए खुलेंगे, लेकिन ये चेन धीरे धीरे शी यान के लिए भाग जाते हैं। ये चेन इस कारण को समझता है कि तथाकथित लंबा दर्द छोटे दर्द से भी बदतर क्यों है, क्योंकि उसका मानना है कि यह कमजोर दिखने वाली राजकुमारी झाओ वो वास्तव में एक बहुत मजबूत छोटी लड़की है, अन्यथा वह अकेले हेंग्यू में नहीं आती।
कुआँ। जियान का दर्द एक बार फिर पीले चेहरे में बदल गया। हालाँकि जैसे ही चेतना खुली, प्रमुख शिरोबिंदु और डेंटियन के द्वार खुल गए और स्वर्ग और पृथ्वी की आभा उसके शरीर की ओर एकत्रित हो गई। दर्द धीरे धीरे दूर हो गया, उसकी नज़र राहत महसूस करने लगी और पूरा शरीर मानो धूप में नहा गया हो कड़ाके की ठंड के महीनों के दौरान। पुकारना। इस समय ये चेन अपनी हथेली हटा रहा था और शी यान के शरीर में फेंकी गई क्रोधित करने वाली ऊर्जा भी वापस ले ली गई थी। हालाँकि यह अंत नहीं है। उन्होंने शी यान को इसकी आदत डालने के लिए एक चौथाई घंटे का समय दिया और फिर फिर से शुरू किया, एक परी अग्नि की बलि दी और शी यान के शरीर को लपेटा। इस बार वह सतर्क था, क्योंकि परी अग्निशोधन कोई मज़ाक नहीं है। राव जियोंगेर और वह है, और दर्द को सहन करना मुश्किल है। जियान का उल्लेख नहीं करना, जो अभी खुला है, और इस अवधि के दौरान खतरा है, थोड़ी सी लापरवाही शी यान की खेती की नींव को नष्ट कर सकती है। कुआँ। जियान, जो अभी अभी सोई थी, ने फिर से दर्द का रंग दिखाया। अपनी नींद में उसे महसूस हुआ कि वह अपने नंगे पैरों के साथ आग के समुद्र में कड़ी मेहनत कर रही थी, और वह जो भी कदम उठाती थी वह आग की लपटों से जल जाता था, उसका कमज़ोर शरीर मानो हर पल राख में बदल जाता। हालाँकि गंभीर दर्द का अनुभव करते समय उसके शरीर में रिफाइनिंग बॉडी भी बदल गई थी। आठ क्लासिक नसें, चार अंग और पाँच आंतरिक अंग सभी को परी अग्नि द्वारा प्रशिक्षित किया गया था। इसमें मौजूद अशुद्धियाँ शोधन निकाय का अनुसरण नहीं करती। शरीर से लगातार परिष्कृत होता रहता है। आधे घंटे के बाद ये चेन ने एक बार फिर अपनी हथेली पीछे खींच ली। फिर उसने शी यान को उठाया, दरवाजे से बाहर चला गया और उसे बगीचे में जेड पूल में डाल दिया। जैसे ही इसे डाला गया, जेड लिंची में पानी में उतार चढ़ाव आया और बिल्वित क्यूई को एक वेंट मिल गया। ये जियान के शरीर में प्रवाहित होता रहा, उसकी मेरिडियन हड्डियों को पोषण देता रहा और नई खुली डेंटियन को धोता रहा। ये चेन निष्क्रिय नहीं था, परी अग्नि के बलिदान ने शी यान लियानहुआ को डेन तियान की ऊर्जा में डालने में मदद की। तीन घंटे बाद तक ये चेन अपने नितंबों के बल ज़मीन पर नहीं बैठा था। राव वह थे और उनके माथे से पसीना टपक रहा था। आप सचमुच एक सक्षम गुरु हैं। चू जुआनर ने आवाज़ दी और चू जुआनर हवा की तरह यूलिंग पूल के पास दिखाई दिया। मास्टर, आप वास्तव में रात में एक तारांकन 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 हैं। ये चेन ने चू जुआनर पर नज़र डाली। ओह, चू जुआन र ने इसे हल्के में नहीं लिया और जेड लिंची में शी यान पर नज़र डाली और आहें भरने से खुद को नहीं रोक सका। नसों का निर्माण, खुलना, परिष्कृत होना, क्या आपका बच्चा बहुत कठोर है? वह वास्तव में एक छोटी लड़की है। क्या लाओजी यहीं जेड पीक पर है या वह एक जवान आदमी है? ये चेन ने अचानक कहा, मैंने तुम्हें मेरे आदमियों पर दया दिखाते नहीं देखा। सभी ने कहा, आप अलग हैं। चू जुआनर ने कंधे उचकाए। आप सच्ची अग्नि सुरक्षा के साथ पैदा हुए हैं, शारीरिक गठन सामान्य लोगों से अलग है, रक्त और रक्त सामान्य लोगों की तुलना में बहुत बड़ा है, वह आपसे कैसे तुलना कर सकती है? बेशक मुझे पता। ये चेन ने आलसी कमर फैलाई। अगर ऐसा नहीं होता तो मैं और ज़ोर से शुरुआत करता।
छोटी लड़की को कठिन समय हो रहा है। चू जुआनर ने फिर आह भरी। कैसी छोटी बच्ची है, आपकी शिष्या है। ऐसा मत कहो, तुम मुझे बूढ़ा कहते हो। ये केवल सौ साल पुराना है, पुराना नहीं। ये चेन मुस्कुराया और अपने हाथ रगड़े। मास्टर, आप आधी रात को यहाँ आते हैं, सिर्फ़ शीयान को देखने के लिए नहीं। क्या आप मुझे याद करते हैं, या हमें घर में रहना चाहिए? चेक करें। ये सुनकर चू जुबान र ने भौहें उठाई और ये चेन की ओर मुस्कुराते हुए देखा, क्या तुम्हें खुजली हो रही है? जब मैंने कहा ही नहीं। ये चेन को खांसी हुई। व्यवसाय बोलो। चू जुवानेर ने ये चेन को सफ़ेद नज़र से देखा और पूछा, भाई जू और भाई पैन की बात सुनो, क्या तुम्हें जीवन बढ़ाने के लिए कोई और अमृत मिल रहा है? हाँ। ये चेन ने सिर हिलाया और अपने लंबे सफ़ेद बालों को मोड़ लिया। वह निषिद्ध सर्जरी शो युआन की कीमत पर थी। ये सुनने के बाद चुजुवान र ने अपने होंठ भींच लिए और थोड़ा दोषी महसूस किया। यदि यह ये चेन नहीं थी जिसने सख्त वर्जित तकनीक को अंजाम दिया और अजीब यिन मिन को नष्ट कर दिया तो वह मर गई होती। सच बता दूँ मालिक को कितनी है जान। चुजुवान एर ने चुपचाप ये चेन की ओर देखा। और भी बहुत कुछ है। ये चेन मुस्कुराया। ये कितने का है? चू जुवानर अभी भी ये चेन को घूरते हुए पूछ रहा था। ऐसा लग रहा था कि ये चेन उसे सटीक उत्तर नहीं देगी और वह हार नहीं मानेगी। ठीक है, दो साल। इस संख्या को सुनकर राव मदद करने में असमर्थ थे, लेकिन उन्होंने चू जुबान र की दृढ़ता से कहा, अच्छी दबंग निषिद्ध तकनीक। ये भी कोई रास्ता नहीं है। ये चेन ने कंधे उचकाए, अन्यथा हमें खेलना समाप्त करना होगा। ठीक है, मैं भविष्य में एल्डर जू फू के साथ डेनचेंग जाऊँगा। वहाँ खूब अमृत की बिक्री होनी चाहिए। चू जुवान र ने एक गहरी सांस ली, एक बैंगनी अमृत लिया और ये चेन को दिया। ये बुयुआन है, जो जीवन के दो साल भर सकता है, आप इसे पहले खा लें। मैं इसे भविष्य में बदलना जारी रखूँगा। आप देखना, यह अच्छा है। ये चेन मुस्कुराया, स्वाभाविक रूप से वह विनम्र नहीं होगा। मास्टर, आप मुझे हर बार हरा देंगे जब आप इस बार मुझे इनाम देंगे, इस बार यह वास्तव में मुझे थोड़ा असहज कर देगा। तो मैं इसे तुम्हारे लिए बना दूँगा। चू जुआनर ने ये चेन को दिलचस्पी से देखा। ये सब ठीक है। ये चेन न हंसे, युवान युवान डेन को उसके मुँह में भर दिया और दवा को उसके शरीर में घुलने दिया। अच्छे से आराम करो। चू जुवानर ने ये चेन पर नजर डाली और बाहर चलने के लिए मुड़ गया। मास्टर, अगर आपके पास जीने के लिए केवल तीन दिन है, तो क्या आप मेरे साथ बिस्तर पर चलेंगे? उसके पीछे ये चेन ने अपने हाथ रगड़े और बिना कुछ बोले पूछा। मैं तुम्हें एक क्लोन भेजूँगा फिर मास्टर। उद्धरण चिन्ह dot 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 उद्धरण चिन्ह। अध्याय दो सौ अठासी, प्रशिक्षण। अगले दिन ये चेन अभी भी बिस्तर पर लेटी हुई थी और सीटी बजा रही थी, और शी यान ने उसे खींच लिया जो अंदर भाग गया।
मास्टर, मैं स्वर्ग और पृथ्वी की आभा को अवशोषित कर सकता हूँ। छोटी लड़की योगिनी की तरह उछलती हुई बहुत खुश लग रही थी। एह, ये सचमुच है, बधाई हो। ये चेन ने अपनी नींद भरी आँखें मली और पेट के बल लेट गया। मैं आधी रात को व्यस्त था और निश्चित रूप से आप स्वर्ग और पृथ्वी की आभा को अवशोषित कर सकते हैं, अन्यथा मैं व्यस्त नहीं रहूँगा। एक अच्छा सपना जाग गया था, ये चेन अब और सोना नहीं चाहता था। वह उठी और नाश्ता किया। फिर उसने शी यान को अपने पास बुलाया, एक स्क्रॉल निकाला और तीन बड़े अक्षर ज़ोर शोर से लिखे, बीस्ट हॉट क्रोध। क्या ये गुरु के मुँह का रहस्य है? शी यान उज्जवल दिख रही थी। आप ऐसा कह सकते हैं। ये चेन ने समझाया, क्योंकि यह एक रहस्य है जो चालों का परिचय देता है। अधिक सटीक रूप से ये लड़ाई में एक रहस्य है। पहले तीन लेख मानव शरीर के अंगों के सहयोग के बारे में हैं। और सहयोग कैसे करें अधिक शक्तिशाली शक्ति के उपयोग को अधिकतम करने के लिए। जहाँ तक अंतिम तीन का सवाल है, ये वास्तविक कौशल है। जिस कारण से इसे जानवर का क्रोध कहा जाता है, वह स्वाभाविक रूप से जानवर से संबंधित है, क्योंकि जानवर का गुस्सा जानवर से आता है। पूर्ववर्तियों ने इसे बनाया जानवर का क्रोध जानवर के फड़फड़ाने, पकड़ने, मारने और अन्य कौशल से बहुत मायावी था। ये जानवर की नकल करने के लिए है। जानवर की लड़ाई ज़्यादातर आदिम मांस से लड़ती है। लोगों को कभी कभी उन्हें सीखना चाहिए। पैर, हाथ और घुटनों का सहयोग अपनी ताकत को अधिकतम करेगा और करीबी लड़ाई शुरू करेगा, उसके तेज़ी से मज़बूत शरीर के साथ मिलकर इसके निश्चित रूप से अप्रत्याशित परिणाम होंगे। ये चेन की बात सुनने के बाद शी यान ने संदेह से ये चेन की ओर देखा, लेकिन मास्टर डोजियर के अनुसार क्या आपको पहले मुझे शाही क्यूई की सरल विधि नहीं सिखानी चाहिए? ये चेन मुस्कुराए, आप स्वर्ग और पृथ्वी की भावना को अवशोषित कर सकते हैं। मुझे पहले आपको शाही क्यूई की सरल विधि सिखानी चाहिए, लेकिन एक मास्टर के रूप में मुझे लगता है कि आपको शाही क्यूई की विधि सिखाने से पहले आपको ये बताना आवश्यक है निकट युद्ध का रहस्य। सर्जरी, यह इसीलिए बहुत से भिक्षु अभ्यास करते हैं, क्रोध करने पर बहुत अधिक भरोसा करते हैं और भव्य रहस्यवादी रूपों की बहुत अधिक पूजा करते हैं, इस प्रकार सबसे आदिम लड़ाई तकनीकों की अनदेखी करते हैं, जिससे अधिकांश भिक्षु साधना में कम नहीं होते हैं, लेकिन करीबी मुकाबला सड़ा हुआ होता है। यह एक गड़बड़ है। ये चेन हंसे, चूँकि आप मेरे प्रशिक्षु बन गए हैं तो शिक्षक को आपके लिए जिम्मेदार होना चाहिए। पहले हाथापाई की खेती करने से आपकी नींव मज़बूत होगी ताकि आप समझ सकें। हालाँकि मैं बहुत कुछ नहीं जानता, लेकिन शी यान सीखता है कि आप कैसे पढ़ाते हैं। शी यान मुस्कुराया, मुझे तुम्हारा ये प्रशिक्षु पसंद है। ये चेन मुस्कुराई, एक जोड़ी हाथ की अंगूठियाँ और एक जोड़ी पैर की अंगूठियाँ निकाली और उन्हें शी यान को सौंप दिया। यह एक गुरुत्वाकर्षण कंगन है, जिनमें से प्रत्येक का वज़न दस पाउंड है।
सप्ताह के दिनों में चाहे आप अभ्यास करें या सोएँ, आप इसे लाते हैं कंगन, तुम मेरी अनुमति के बिना इसे नहीं उतार सकते। चार, चालीस पाउंड। She यान पानी का एक कौर निगलने से खुद को नहीं रोक सकी, लेकिन फिर भी उसने कंगन पहन लिया, और यह उसके लिए इतना भारी था कि उसका चेहरा लाल हो गया। आए शुरू करें। ये चेन ने आदेश दिया, जानवर के दिल के गुस्से का अभ्यास करने से पहले छोटे बाँस के जंगल के चारों ओर तीस चक्कर लगाएँ। ठीक है। She यान ने ज़ोर से सिर हिलाया, गहरी सांस ली, एक भारी कदम उठाया और छोटे बाँस के जंगल के चारों ओर दौड़ना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में पहले से ही पसीना आ रहा था। भैया, क्या वह ऐसे ही थक जाएगी? हुआ ने अस्थायी रूप से ये चेन की ओर देखा। ये सहना कठिन है और फैंग श्रेष्ठ है। ये चेन ने गहरी सांस ली। ये सहना कठिन है और हर कोई अच्छा है। हुआ बुदबुदाया और सोच समझकर चला गया और काली लोहे की छड़ों के साथ नृत्य करने लगा। हालाँकि उन्होंने एक ग्रेविटी ब्रेसलेट भी ले रखा था, फिर भी उन्होंने कथित तौर पर ये चेन को सुनाओ, उसके बछड़े पर फिर से दो लोहे के पत्थर बांधे, प्रत्येक का वज़न पचास पाउंड था। इसके बाद ये चेन ने एक आरामदायक जगह की तलाश की, एक प्राचीन पुस्तक निकाली और उसे ध्यान से देखा, और कभी कभी वह जियान और हुआ पर नज़र डालना नहीं भूला। एक दर्जन से भी कम चक्कर लगाने के बाद she यान की साँसें थम गईं, उसके कदम कमज़ोर हो गए हैं, और बाघ का बच्चा ज़्यादा बेहतर नहीं है, क्योंकि उसने खुद पर सौ पाउंड वज़न जोड़ लिया है, और डांस स्टिक की गति धीमी है। बहुत ज़्यादा। ये चेन ने कुछ नहीं कहा और स्क्रॉल देखना जारी रखा। ये झांग फेंगियन था जो कई बार आगे आया, लेकिन उसने गहरी सांस ली और विरोध किया। हालाँकि वह जानता था कि ये चेन कठोर है, फिर भी वह ये चेन के दृष्टिकोण से सहमत था। साधना के लिए साधु की नींव बहुत महत्वपूर्ण थी। मुझे नहीं पता कि कब she यान आधा घुटनों के बल ज़मीन पर गिर पड़ा, पहले से ही पसीना आ रहा था, उसका शरीर भाप बन रहा था। सौभाग्य से वह बिना किसी शिकायत के तीस लैप्स तक दौड़ी, जिससे ये चेन काफी आश्चर्यचकित हो गई। उसने इस छोटी लड़की की दृढ़ता को थोड़ा सा देखा, जितना उसने सोचा था उससे कहीं अधिक मज़बूत। आपको आराम करने के लिए आधा घंटा दीजिए। हालाँकि आश्चर्य हुआ, ये चेन ने कुछ कहा। ठीक है। She यान ने सिर हिलाया और जल्दी से यूलिंग पूल में चला गया, अपनी सांस को समायोजित करते हुए, यूलिंग पूल के पानी के शुक्राणु के साथ अपने स्वयं के उपभोग को पूरक करते हुए, ये चेन के जानवर हृदय क्रोध की गुप्त विधि को देखते हुए। आधे घंटे तक एक पॉइंट, एक पॉइंट और एक पॉइंट होता रहा। छोटी लड़की हमेशा की तरह जेड लिंची से बाहर कूद गई और जानवर के दिल के क्रोध की रहस्यमय विधि की अपनी समझ के अनुसार वह हाथों और पैरों के दमन के कारण अपनी मुट्ठी और पैरों को नृत्य करना शुरू कर दिया। उसे बहुत धीमा करो। इस छोटी लड़की की समझ सचमुच भयानक है। हालाँकि ये चेन स्क्रॉल पढ़ रही थी, उसने जियान पर पूरा ध्यान दिया।
हालाँकि जियान की गति धीमी थी, लेकिन उसने पहले ही जानवर के गुस्से की कुछ सच्ची सच्चाइयों को पकड़ लिया था। समय के साथ उसकी उपलब्धि भाई लियुई के अधीन कभी नहीं होगी। ये चेन बुदबुदाया। छोटे बाँस के जंगल के बाहर चू जुवान एर फिर आया और उसके पीछे काले रंग का एक युवक था। वह गूँगा लग रहा था, उसकी आँखें खाली थीं और उसके चेहरे पर कोई भावनात्मक उतार चढ़ाव नहीं था। पहली नज़र में वह एक कठपुतली था। मालिक शी यान जो अभ्यास कर रही है, अपनी मुट्ठियाँ लहरा रही है और उसे अभी भी चू जुआनर को एक उज्ज्वल मुस्कान दिखाना याद है। मेरी चिंता मत करो, अभ्यास जारी रखो। चू जुवान र ने मुस्कुराते हुए फुसफुसाया और ये चेन की ओर चल दिया। उसने शी यान की कलाइयों और टखनों को देखा और पहचान लिया कि यह एक गुरुत्वाकर्षण कंगन था। जैसे ही उसने अभ्यास शुरू किया, उसे 40 पाउंड वज़न का एक कंगन और एक टखने की अंगूठी दे। आप मास्टर भी काफ़ी कठिन हैं। चू जुआनर ने ये चेन पर नज़र डाली। आपकी तुलना में मैं लगभग हूँ। ये चेन ने अपने होंठ थपथपाए। जब आप मुझे प्रशिक्षण दे रहे थे तो मेरा वज़न 40 किलो से अधिक था, यानी 500 किलो। मेरी तुलना में मुझे लगा कि जियान का प्रशिक्षण चंचल है। सभी ने कहा, आप उनसे अलग हैं। ठीक है, यह अलग है। वे इंसान हैं। मैं एक जानवर हूँ। यही तो तुमने कहा था। चू जुवान र ने कंधे उचकाए और फिर अपने द्वारा लाए गए मानव स्तर के झींगुरों की ओर इशारा किया, अरे, आप जो मानव स्तर के झींगुर चाहते हैं, मुझे मत तोड़ो, ये पेन ब्रदर को उधार ल ने के लिए है। मुझे मारने दो, मैंने उसे एक मुक्के से उड़ा दिया। ये चेन मुस्कुराया, लेकिन मैं हुआ और जियान को प्रशिक्षित करता था। मैं कल डेनचेंग जा रहा हूँ। इन दिनों मैं यहाँ नहीं हूँ, आपको उन्हें लड़ने देना होगा। वे कितने साल के हैं, आप उन्हें अपने साथ इसे आजमाने दे सकते हैं। चुजुवान एर ने ये चेन पर नज़र डाली। आपने कहा था, जो लोग हरा सकते हैं उन्हें पहले पीटना सीखना होगा। तुम्हें अच्छी तरह याद है। मालिक, कुछ मत कहो, ये सब तुमसे ही सीखा है। ये चेन ने अपना हाथ लहराया। आपने मुझे तब कैसे सिखाया, अब मैं उन्हें कैसे सिखाऊं, ये देखते हुए कि वे इंसान हैं, मैं एक जानवर हूँ, मैं उचित रूप से प्रशिक्षण कम कर दूँगा। इतनी बड़ी नाराज़गी मैं क्यों सुनूं? चुजुवान एर ने मुस्कुराते हुए ये चेन की ओर देखा। बकवास, लेकिन ये पता चला कि मेरा प्रशिक्षण बहुत सफल रहा। चुजुवान र ने अपने हाथ फैलाए, आप इससे इनकार नहीं करते। बेशक मैं इससे इनकार नहीं करता, इसलिए मैंने सीखा कि आपके प्रशिक्षु को कैसे प्रशिक्षित किया जाए। ये चेन ने भी अपने हाथ फैलाए। आपकी सफलता की कहानी को देखते हुए मैं निश्चित रूप से जियान को एक राक्षस बनाने के लिए प्रशिक्षित करूँगा।
जैसी आपकी इच्छा हो, इसे ज़्यादा मत करो। चू जुवान र ने दूर से दूर शी यान की ओर मुस्कुराते हुए देखा, वह डेनचेंग के लिए कब निकलेगा? आज रात सुबह। अध्याय दो सौ नवासी, डेनचेंग प्रशिक्षण का एक दिन चुपचाप बीत गया और जब रात हुई, शी यान और हु व सभी थक गए और गिर पड़े। हालाँकि दो छोटे लड़के अभी भी ऊर्जा से भरे हुए हैं, विशेष रूप से शीयान खेती की इच्छा और प्रतिभा की उसकी अद्भुत समझ, भोजन तक अभी भी चाल के बारे में सोच रहे हैं। रात में दोनों तीन घंटे तक जेड लिंची में डूबे रहे और फिर वे सो गए। ये चेन फिर से व्यस्त होने लगा, अपने दो कमरों में इधर उधर घूमता रहा, थोड़ी देर के लिए अपने शरीर को संयमित किया और फिर अपनी सांस लेने के लिए आँगन में बैठ गया। सुबह के शुरुआती घंटों में ये चेन फ्यूटन से उठा और फिर उसने खुद को एक काले वस्त्र में ढक लिया और एक भूत का मुखौटा लगा लिया। फिर उसने चुपके से जेड गल पीक को गिरा दिया और हेंग यूयोजोग से चुपचाप बाहर भाग गया। वह एक दर्जन मील से अधिक दूर नहीं था कि वह एक बंजर पहाड़ में रुक गया और जूफू पहले से ही बंजर पहाड़ में इंतज़ार कर रहा था। यहीं पर वह और जूफू पहले से सहमत हुए हैं। दूसरों को यह न बताने के लिए कि वह और जूफू डेनचेंग जा रहे हैं, ये केवल इतना गुप्त हो सकता है। कोई उपाय नहीं है। ये सब उन रहस्यों को छुपाने के लिए है जिन्हें वह विकसित कर सकता है। चल द जूफू ने एक उड़ने वाली तलवार की पेशकश की, ये चेन पलट गई और उछल पड़ी। बड़ों के अनुसार क्या कीमियागर डू डैन सम्मेलन में भाग ले सकते हैं? ये चेन बस बैठ गई और जूफू को देखा। आप ऐसा कह सकते हो। जूफू ने अपनी दाढ़ी खुजाई। उदाहरण के लिए आप मुझे डू डैन सम्मेलन में ले आए। मेरी सिफारिश के साथ आप सीधे भाग ले सकते हैं, लेकिन कुछ युवा कीमियागर आकस्मिक मरम्मत करने वाले होते हैं। किसी बड़े कीमियागर की सिफारिश के बिना उन्हें स्वयं इसके लिए साइन अप करना होगा। क्या कोई अंतर है? ये चेन ने उत्सुकता से पूछा। बेशक मतभेद हैं, जूफू ने समझाया। स्वयं द्वारा नामांकित कीमिया के लिए स्वयं को नामांकित करने की लागत की आवश्यकता होती है, लेकिन यदि कोई पुराना कीमियागर आपकी अनुशंसा करता है तो आप पंजीकरण शुल्क बचा सकते हैं। हालाँकि अपनी पहचान छिपाने के लिए मैं इसकी अनुशंसा नहीं कर सकता आप, इसलिए आपको स्वयं इसके लिए साइन अप करना होगा। पंजीकरण शुल्क महँगा नहीं है। ये चेन मुस्कुराया। वो तो ठीक है, लेकिन तुम्हारे लिए ये सब छोटी बात है। जूफू ने ये चेन के स्टोरेज बैग पर नजर डालना न भूलते हुए कहा। कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कितना छोटा है, ये पैसा है। तुम अमीर हो, मुझे पता है। जूफू ने ये चेन को एक सफेद रूप दिया और अपनी आध्यात्मिक शक्ति को उड़ती तलवार में डाल दिया। गुंजन। उड़ती हुई तलवार जोर से कांपने लगी और उसकी गति बढ़ गई। इसके बाद फिजियान प्राचीन शहरों में गिरता रहा। ये चेन और जूफू ने टेलीपोर्टेशन सरणियों की मदद से टेलीपोर्ट करना जारी रखा। रास्ते में ये चेन ने आह भरी और कहा, मैंने एल्डर जू से कहा, डेंसिटी कितनी दूर है? मैं इसका पता लगाऊँगा, यहाँ हेंग यूयोजोग से कम से कम पाँच सौ शून्य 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 मील दूर है। तुम किस बात की चिंता कर रहे हो, क्या यह अभी तक यहाँ नहीं है?
जू फू ने गुस्से में कहा और फिर वह दूसरी ओर इशारा करता रहा। ये सुनकर ये चेन उस दिशा को देखने से खुद को रोक नहीं सकी, जिस दिशा में जूफू ने इशारा किया था। अपनी आँखों में उसने एक ऊँचा पहाड़ देखा, जिसके बीच एक विशाल प्राचीन शहर स्थित था। ये कहने के लिए कि प्राचीन शहर वास्तव में शानदार और भव्य है, पूरा शहर बादलों और धुंध में डूबा हुआ है, चकाचौंध है, लोगों को रहस्य का एहसास कराता है, ये पृथ्वी पर एक परी शहर है। ये सबसे बड़ा प्राचीन शहर है जिसे मैंने कभी देखा है। इसे देखकर ये चेन अचंभित हुए बिना नहीं रह सका। डेंसिटी, क्या ये बड़ा नहीं है? जू फू ने अपनी दाढ़ी रगड़ी। हालाँकि यह केवल एक प्राचीन शहर है, आपको उसे कम नहीं आंकना चाहिए। इस शहर को उस वर्ष डैनजू द्वारा बनाया गया था। शहर में कई कीमियागर हैं। शायद ये कहा जा सकता है कि 60 प्रतिशत से अधिक कीमियागर यही हैं, दाचू यहाँ एकत्र हुए हैं। यही कारण है कि डेनचेंग में मज़बूत लोगों का अनुमान नहीं लगाया जा सकता है। मुझे आपकी बात का अर्थ समझ में आ गया। ये चेन ने अपने कान खींचे, मतलब डेनचेंग में परेशानी मत पैदा करो। जुजी भी पढ़ा सकते हैं। जू फू थोड़ा मुस्कुराया। ये जगह किसी के लिए अपमानजनक नहीं है और कीमियागर की अपील कोई मज़ाक नहीं है। तीन मामलों की तो बात ही छोड़ दें, यहाँ तक कि ब्लडथर्स्टी हॉल में भी नहीं। यहाँ परेशानी पैदा करने की हिम्मत करें। ठीक है, आप यहाँ नीचे जा सकते हैं। फिर जू फू युजियान रुक गया। ठीक है, ये चेन पलट गई और फीजियान की ओर कूद गई, जिस पर पहले से भी चर्चा की गई थी, और दोनों एक ही समय में अंदर नहीं जा सके। फिर बीमा के लिए आपको पता होना चाहिए कि वह अब एक आकस्मिक कीमियागर के रूप में डांडा सम्मेलन में भाग ले रहा है। अगर कोई देखता है कि वह जूफू के साथ यहाँ है तो उसे संदेह होना चाहिए। डेनचेंग में प्रवेश करने के बाद मुझे ढूँढने के लिए तब तक डेनफू न जाए जब तक कि आपको ऐसा न करना पड़े, जूफू ने निर्देश दिया। अपना मुखौटा मत उतारो, समझना, इतना ही। जूफू ने उड़ती हुई तलवार उठाए और शून्य में डेनचेंग की ओर उड़ गया। परिवर्तन। जू फू के चले जाने के बाद ये चेन ने अपनी सुनहरी असली आग को काले रंग में बदल दिया और काले आकाश की गड़गड़ाहट को सोने में बदल दिया। सामान को आमतौर पर गंभीरता से लिया जाता था, लेकिन फिर भी सतर्क रहते थे। ऐसा करने के बाद ये चेन डेनचेन की ओर भागा। मुझे ये कहना होगा कि ये चेन को राजसी दबाव महसूस हुआ जब वह वास्तव में डेनचेन के अधीन आया। डेनचेन बहुत विशाल था और केवल दीवार ही सौ फीट ऊँची थी। इनके अलावा डेनचेन का स्थान भी बेहद रहस्यमय है, लेकिन यह नौ पहाड़ों का केंद्र है। ये कॉलून के आकाश की क्षमता है। यह ऊपर से स्वर्ग और पृथ्वी को खींच सकता है। इतना लंबा नहीं। ये चेन ने ऊपर देखा और आहें भरने से खुद को नहीं रोक सकी।
जैसे ही उसने ऊपर देखा, दूर पूर्वी शून्य से एक उड़ती हुई तलवार आई और गति इतनी तेज थी कि वह डेंचेन गेट के सामने जा गिरी। आगंतुक बैंगनी रंग की पोशाक में एक बूढ़ा व्यक्ति और सफ़ेद पोशाक में एक युवा व्यक्ति था। ये चेन ने अवचेतन रूप से देखा, उसकी आँखें थोड़ी सिकुड़ गईं और उसकी आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। कोई आश्चर्य नहीं कि वह ऐसा है, क्योंकि दोनों झेंगयांग संप्रदाय हैं और एक पूर्व झेंगयांग संप्रदाय के शिष्य के रूप में वह अभी भी उन दोनों को जानता है। बैंगनी कपड़ों वाला बूढ़ा व्यक्ति झेंगयांग संप्रदाय का कीमियागर कंगशान ताओवादी है और वह सफ़ेद रंग का युवक हैली युवानयांग कंगशान में ताओवादियों के एकमात्र शिष्य थे। मास्टर, मैंने कैसे सुना कि ये चेन शिक्षक जिसने अपने पूर्वजों को नष्ट करने के लिए धमकाया था, अभी भी जीवित है, क्या वह इस do Dan सम्मेलन में आएगा? आखिरकार वह असली आग में है। गिरने के तुरंत बाद ली यूयांग ने देखा कंगशान ताओवादी। वह ताओवादी कैंशान ने उपहास किया, यह एक आशीर्वाद है कि वह जीवित रह सकता है, लेकिन वह बेकार है। भले ही वह वास्तविक आग में हो, वह कीमिया को परिष्कृत नहीं कर सकता। कीमिया को सिर्फ़ आग से ज़्यादा की ज़रूरत है। ये वास्तव में उसकी असली आग पर दया आती है। ली युवानयांग ने मिंग मिंग के चेहरे पर चुपचाप आह भरी, लेकिन उसकी आँखें लालच से भरी थीं। ये सिर्फ़ एक अप्रयुक्त व्यक्ति है। ताओवादी कंशान ने फिर से व्यंग्य किया और उसकी आँखें लालच से भरी थीं। अगर जू फू उसे लाने की हिम्मत करता है तो मैं उसे वापस आने के लिए कहूँगा। सुनहरी असली आग, बूढ़ आदमी को ये पसंद है। दोनों ने कहा, वे एक के बाद एक डेनचेंग में चले गए। जाने से पहले उन्होंने अपने बगल में ये चेन पर नज़र डाली। दोनों के चले जाने के बाद ये चेन की आँखों में ठंडी रोशनी फिर से फूट पड़ी। उपहास करते हुए कहा, मैं लाओ तजू की असली आग लेना चाहता हूँ, यानी खून की कीमत चुकाना चाहता हूँ, और आपकी असली आग मुझे भी ये पसंद है बहुत ज़्यादा कहा। बात करते हुए ये चेन भी डेनचेंग में चला गया। बहुत खूब। जैसे ही वह अंदर आया, ये चेन अचंभित हुए बिना नहीं रह सका। मुझे नहीं पता कि मैं प्रवेश नहीं करूँगा या नहीं। डेनचेंग बहुत विलासितापूर्ण है। जब आप इसे देखते हैं तो आप सभी महल की इमारतें देख सकते हैं और कभी कभी पहाड़ भी होते हैं। सड़कें विशाल हैं, रास्ते शांत हैं, चमक बरकरार है, देवता बिखरे हुए हैं और हवा उड़ रही है। बादल और धुंध, आप इसे ध्यान से सूंघ सकते हैं और आप दवा की तेज गंध को सूंघ सकते हैं। रास्ते में ये चेन उत्सुकता से इधर उधर देख रही थी। सड़कें लोगों से भरी हुई हैं और दोनों तरफ़ कई दुकानें हैं। प्रत्येक स्टॉल मालिक सरल नहीं है। सबसे कमज़ोर आध्यात्मिक क्षेत्र में भी है। वे जो चीज़ें बेचते हैं वे भी अजीब हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल अमृत अमृत और कीमिया के लिए किया जाता है।
आत्मा इन्हें घास डालती है। असंतोष का शब्द, ये चेन चकित थी। जब भी उसकी नज़र किसी स्टॉल पर पड़ती, वह चुपके से निगल जाता। यदि वे अपने द्वारा बेची गई हर चीज़ निगल लें तो उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। आइए पहले साइन अप करें। ये चेंगना ने खांसते हुए सड़क के दोनों ओर लगे स्टॉलों से दूर देखा। बस दिशा पहचानने के बाद वह उस मार्ग की ओर चल पड़ा जो जू फू ने उसे पहले बताया था। अध्याय 290 साइन अप करें, यह एक मचान है। युवा कीमियागर सभी अंदर और बाहर हैं और वे मूल रूप से आकस्मिक मरम्मत करने वाले हैं। जैसे ही ये चेन अंदर आया, उसने अटारी के बीच में एक पत्थर की मेज रखी देखी। पत्थर की मेज के दूसरी तरफ़ एक भूरे बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति था जो पंजीकरण की व्यवस्था करने के लिए डेनचेंग आना चाहता था। बिना ज़्यादा सोचे समझे ये चेन धीरे धीरे चलने लगी। हालाँकि जब वह पत्थर की मेज के पास आया तो भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने उसकी ओर देखा। ये चेन वास्तव में इन्हें समझता है। प्रत्येक कीमियागर जो यहाँ पंजीकरण कराने आता है, उसकी मूलतः कोई पृष्ठभूमि नहीं होती, अन्यथा वह साइन अप करने के लिए पैसे खर्च नहीं करेगा। चूँकि कोई बैकग्राउंड नहीं है तो स्वाभाविक तौर पर उसकी कदर नहीं होगी। वरिष्ठ, मैं डू डैन सम्मेलन के लिए साइन अप करने आया हूँ। ये चिन्ह मुस्कुराए, एक जूनियर का शिष्टाचार अदा करना नहीं भूले। नाम, भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने नमकीन स्वर में पूछा। धूल भरी रात, ये चेन ने उस नाम की सूचना दी जिसके बारे में उसने लंबे समय से सोचा था। नामांकन शुल्क सौ शून्य शून्य शून्य। भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने डस्ट नाइट का चित्रण करने वाला एक जेड पात्र निकाला और नमकीन स्वर में कहा, दस, सौ हज़ार। ये चेन चिल्लाने के अलावा कुछ नहीं कर सका, इतना हैरान था कि उसके सामने भूरे बालों वाला बूढ़ा आदमी चौंकने से खुद को नहीं रोक सका। क्या गलत? ये चेन चौंक गया और भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने उदास चेहरे के साथ ये चेन की ओर देखा। नहीं, कोई बात नहीं। ये चेंगना को खांसी हुई, लेकिन फिर भी उसकी बाहों में एक स्टोरेज बैग मिला, लेकिन उसका दिल स्तब्ध रह गया। उसने चुपके से कहा कि पंजीकरण शुल्क नहीं है, ये सामान्य है। आम लोगों के लिए ये किफायती है। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कुछ लोगों को पंजीकरण स्थल पर नहीं देखा जा सकता है, बस पंजीकरण शुल्क एक को मार डालेगा। यू जियान का पहचान पत्र अच्छा है और कल के डू डैन सम्मेलन में प्रवेश के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। भूरे बालों वाले बूढ़े का स्वर अभी भी नमकीन था। धन्यवाद सीनियर। ये चेन ने जल्दबाजी में यू जियान को ले लिया। मेरे पीछे डैनचेन के मेरे कीमियागर ने कीमिया का प्रदर्शन किया। जो लोग साइन अप करने आए थे उन्हें इसे देखने का मौका मिला। भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने अपनी आँखें बंद करके और ऊपर उठाते हुए कहा, उसकी नज़र शुरू से अंत तक अजीब तरह से उदासीन थी। ओह, ये चेन ने जवाब दिया, पत्थर की मेज को बाईपास किया और एक खुले पत्थर के दरवाजे में चला गया।
जब वह पत्थर के गेट में दाखिल हुआ तो उसने तीन प्रकाश द्वार देखे, बाईं ओर आकाश, बीच में ज़मीन और दाईं ओर काला, और प्रत्येक प्रकाश द्वार के पास एक पत्थर का स्मारक खड़ा था, स्वर्गीय, सांसारिक और रहस्यमय तरीके से। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। ये भी कोई लेवल है। अपने मन में, ये चेन ने अपना पैर उठाया और मैदान के बीच में प्रकाश द्वार के माध्यम से चला गया, लेकिन प्रकाश द्वार कांप गया और उसे वापस उछाल दिया और उसके सिर में दर्द हो रहा था। बहुत खूब, ये चेन ने दर्द से मुस्कुराते हुए अपना सिर ढक लिया। बैंगनी रंग का एक युवक प्रकाश द्वार से बाहर आया। जब उसने ये चेन को अपना सिर ढांकते हुए देखा तो उसने उत्सुकता से ये चेन की ओर देखा, तुम क्या कर रहे हो? बूढ़े आदमी ने अभी कहा कि मैं कीमियागरों द्वारा कीमिया का प्रदर्शन देख सकता हूँ और मैं आ गया। ये चेन ने समझाया, लेकिन जैसे ही मेरा अगला पैर अंदर जाने वाला था, मैं रोशनी वाले दरवाजे से उछलकर वापस आ गया। ये डेनचेन की आपकी पहली यात्रा है। बैंगनी रंग के कपड़े पहने युवक ने ये चेन को ऊपर से नीचे तक देखा। वह पहली बार, कोई आश्चर्य नहीं। बैंगनी रंग के कपड़े पहने युवक ने सिर हिलाया और फिर ये चेन को पकड़ लिया। यहाँ आओ भाई, मैं तुम्हें ये समझाऊँगा। कहा, बैंगनी कपड़ों में युवा ने तीन प्रकाश द्वारों की ओर इशारा किया। यदि आपके शरीर में जानवर की आग है तो आप केवल जुआनजी कमरे में प्रवेश कर सकते हैं। यदि आपके शरीर में पृथ्वी की आग है तो आप हुआन फॉन्ट और पृथ्वी कक्ष में प्रवेश कर सकते हैं। यदि यह सच्ची आग है तो आप अपनी इच्छानुसार तीन कमरों में प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन चाहे आपके पास जानवरों की आग हो, ज़मीन की आग हो या वास्तविक आग हो, आपको पहले अपनी लौ को प्रवेश द्वार के बगल में पत्थर की गोली में दर्ज करना होगा ताकि आप प्रवेश कर सकें, और प्रत्येक कमरे में मैं केवल एक बार ही जा सकता हूँ, समझे? यह, इसका मतलब, ये चेन न हंसे, अंदर जाओ और देखो, मेरा काम खत्म हो गया। बैंगनी रंग के कपड़े पहने युवक ने ये चेन के कंधे को थपथपाया और दूर चला गया। उसके जाने के बाद ये चेन ने तीन कमरों पर नजर डाली और फिर सचेत रूप से सबसे बाईं ओर प्रकाश द्वार पर आ गया। तुरंत उसने पत्थर के स्मारक पर हाथ की हथेली चिपका दी और फिर उसका दिल हिल गया और लौ का एक निशान उसमें फंस गया। फिर प्रकाश द्वार कांप उठा। ये देखकर उसने अपना पैर रोशनदान के दरवाजे की ओर उठाया। यह एक पत्थर का कमरा है जिसका दायरा केवल 50 फीट है, लेकिन ये खाली है। पत्थर के चबूतरे पर लगभग 14 या 15 साल की एक लड़की ही सो रही है। ये चेन थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ, उसने पत्थर के कमरे की ओर देखा और फिर अपनी नज़र फिर से लड़की पर डाली, फिर खांसा और धीरे से बुलाया, ठीक है, मैं कीमिया दिखाने आया हूँ। सुनकर सोती हुई लड़की ने सिर उठाया और नींद भरी आँखें मली। आप भी कीमिया दिखाने आए थे? ये चेन ने चारों ओर देखते हुए कहा, डेनचेन के कीमिया मास्टर कीमिया प्रदर्शित करने के लिए अभी तक नहीं आए हैं। क्या ये सही नहीं है? लड़की कठोर कमर तानकर अलसाई हुई खड़ी हो गई। आप? ये चेन काफी आश्चर्यचकित थी। उसने लड़की को ऊपर से नीचे देखा, वह चौदह वर्ष की थी, पांच साल की, और वह देख सकता था कि लड़की असली उम्र की थी।
डेनचेन ने वास्तव में उसे पंजीकृत कीमियागर के लिए कीमिया का प्रदर्शन करने के लिए भेजा था। उसकी उम्मीदों के लिए। क्यों, क्या मैं ऐसा नहीं दिखता? लड़की चिल्लाए। जैसे जैसे जैसे। ये चेन मुस्कुराए और असमंजस में पूछा, कोई भी आपको कीमिया दिखाने के लिए देखने नहीं आया। इस कमरे में केवल ऐसे कीमियागर आ सकते हैं जिनके पास असली आग है। लड़की ने अपना छोटा सा सिर ज़ोर से रगड़ा। वह कौन सा कीमियागर है जिसके पास असली आग है, जो सुगंधित नहीं है? मुझे डर है कि इसकी खेती पुराने कीमियागरों ने की है। अब पुराने कीमियागरों की सिफारिशें हैं। स्वाभाविक रूप से आपको खर्च करने के लिए यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है पंजीकरण के लिए पैसा। मूल रूप से यहाँ पंजीकरण करने वाले सभी लोग कीमियागर हैं जिनके पास पृथ्वी की अग्नि और पशु अग्नि है। कोई आश्चर्य नहीं। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। मैंने एक दिन तक इंतज़ार किया और आखिरकार असली आग वाले कीमियागर का इंतज़ार किया। लड़की ने ये चेन को बड़ी आँखों से देखा। आप असली आग के साथ एक कीमियागर हैं। क्या कोई आपकी सिफारिश करता है? साइन अप करने के लिए पैसे कैसे खर्च करें? अभी मैं पहाड़ी जलधारा से बाहर आया हूँ और मैं किसी पुराने कीमिया गुरु को नहीं जानता। ये चेन ने लापरवाही से एक कारण बताया। वह अफसोस की बात है। अगर तुम कीमिया दिखाना शुरू नहीं करोगे तो माँ इसे देखकर ही चला जाऊँगा। ये चेन ने कहा। क्या है, चलो मुझे अपना असली जलवा दिखाओ। लड़की ने हाथ मले। तो पहले तुम मुझे अपना दिखाओ। तो दिखाओ तुम्हें। लड़की ने संकोच नहीं किया और एक विचार के साथ उसने अपनी असली आग को बुलाया जो उसके छोटे हाथ के दिल में लटकी हुई थी। यह एक बैंगनी लौ थी, लेकिन यह असली आग थी। बहुत अच्छा। ये चेन ने उसकी ओर देखा, अपने हाथ की हथेली में लटकी हुई अपनी काली परी की आग को बुला लिया। काला। लड़की आश्चर्य से भर गई और मदद नहीं कर सकी, लेकिन आगे आई, दो लिंचे आँखें झपकी और ये चेन की हथेली में परी की आग को देखा। मैंने अभी भी पहली बार काली असली आग देखी है। वैसे तुम्हें ये दिखाना होगा कि स्प्रिट के कुछ दाने कैसे बनाए जाते हैं। ये चेन ने लड़की की ओर देखते हुए अपने हाथ घुमाए और परी की आग को बंद कर दिया। सैनवेन। लड़की ने तीन उंगलियाँ बाहर निकाली। आपके लिए सैनवेन लिंगदान बनाना आसान नहीं है। ये चेन ने आह भरी। सैनवेन लिंगदान क्या है? मेरी बहन सिवेन लिंगदान बना सकती है। चार पैटर्न, बहन। ये चेन ने भौहें उठाई और अस्थायी रूप से पूछा, क्या आपकी बहन एक काली लड़की होगी? बेशक ये वह है। जुआन नू मुस्कुराया। वह डेनचेन की हमारी भावी उत्तराधिकारी है। उसकी कीमिया प्रतिभा दाचू के युवा कीमियागरों से बेजोड़ है, यहाँ तक कि कुछ पुराने कीमियागरों से भी नहीं। उसके प्रतिद्वंद्वी, वह एक ऐसी किंवदंती बनना तय है जिसे तोड़ा नहीं जाएगा।
मुझे किंवदंती मत बताओ, मैं इस पर विश्वास नहीं करता। ये चेन एक आरामदायक जगह पर बैठ गए। आप इस पर विश्वास क्यों नहीं करते? लड़की ने ये चेन की ओर देखा। क्या आप मेरी बहन की कीमिया पर सवाल उठा रहे हैं? बिल्कुल नहीं। ये चेन ने मुस्कुराते हुए अपना सिर हिलाया। किंवदंतियाँ दूसरों को बताई जाती हैं। क्या रहस्यमय शरीर भी एक अपराजित किंवदंती है? क्या वह टूट नहीं गई है? हो सकता है कि आपकी बहन की किंवदंती भी टूट जाए। ये चेन की बातें सुनने के बाद लड़की की आँखें थोड़ी घूम गईं। हाँ, लेकिन जब ये चेन की बात आती है जिसने रहस्यमय शरीर को हराया, तो उसकी असली आग सुनहरी है, और मैंने सुना है कि वह एक बेकार आदमी बन गया है। वह कर सकता है, अभी भी अभ्यास करते हैं, शायद वह भी इस डू डैन सम्मेलन में आएँगे। ये थोड़ी दूर है, आप इसे नहीं बना सकते, लेकिन मैं इसके बिना ही चला जाऊँगा। ये चेन ने लड़की की ओर देखा। निश्चित रूप से परिष्कृत करना। लड़की मुस्कुराई और कीमिया भट्टी बाहर ले गई। मास्टर ने मुझे आकर प्रदर्शन करने की सजा दी एक बार कीमिया शोधन के बाद मैं इस भूत स्थान को छोड़ सकता हूँ। अध्याय दो सौ इक्यानवे, काली लड़की। लड़की ने कीमिया का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया और ये चेन एक मिनट के लिए थोड़ा बैठ गई। उछाल। यहाँ लड़की ने अपनी असली आग को कीमिया भट्टी में डाला है और पहले उसे तीन या पाँच सेकंड के लिए गर्म किया है। फिर उसने स्पिरिट घास को व्यवस्थित तरीके से कीमिया भट्टी में डाल दिया और उसकी तकनीक कोई साधारण कौशल नहीं थी। ये डैन चेन के प्रशिक्षु के योग्य है, ये वास्तव में आसान नहीं है। ये चेन चुपचाप करा हो थी। मेरा नाम लुओशी है, आप कैसे हैं? लड़की कीमिया ने बिना दबाव के असली आग में हेरफेर करते हुए ये चेन की ओर देखा। बस मुझे धूल भरी रात कहो। धूल भरी रात, उम, अच्छा नाम, लुओशी ने कहा और दो स्पिरिट घास को कीमिया भट्टी में डाल दिया। हाँ, मुझे नहीं पता कि तुम कितनी स्पिरिट बना सकते हो। क्या तुम तीन बना सकते हो? लिंग लिंग डैन। हाँ, ये चेन का उत्तर अस्पष्ट था। आपका क्या मतलब है? आपने इसे आजमाया नहीं है। मैंने देखा है। ये चेंगना को खांसी हुई। ये सचमुच अफसोस की बात है। लुओशी ने कहा, आपके पास असली आग है, लेकिन आपको सिखाने के लिए कोई पुराना कीमियागर नहीं है। थोड़ी सी दबी हुई प्रतिभा है। क्या आप हमारे डेनचेंग में शामिल होने में रुचि रखते हैं? हमारे पास डेनचेंग में कई प्रसिद्ध कीमियागर हैं। ये निश्चित रूप से आपको प्रशिक्षित करेगा एक अच्छे कीमियागर बने। जो लोग मेरी तरह पहाड़ से भागते हैं, क्या आप डेनचेंग चाहते हैं? ये चेन ने उत्सुकता से लुओशी की ओर देखा। हाँ बिल्कुल, लुओशी मुस्कुराया। हमारा डेनचेंग हमेशा वास्तविक आग के साथ कीमिया से एक आगंतुक रहा है। ये कीमियागरों की पवित्र भूमि है। कितने लोग डेनचेंग लोग बनना चाहते हैं? आप इसके बारे में सोचें। मैं इसके बारे में सोचूँगा। ये चेन मुस्कुराए और विषय खोला, आप अभी भी मुझे कल डू डैन सम्मेलन का विशिष्ट नियम बताएँ। जब आप पहली बार डू डैन सम्मेलन में आते हैं तो मैं वास्तव में आपको एक अच्छी बात देता हूं, अन्यथा संभावना है कि नाव गटर में पलट जाएगी। लुओशी ने कहा, डू डैन सम्मेलन को नॉकआउट, सेमीफाइनल, मध्य और फाइनल में विभाजित किया गया है।
हालाँकि, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा चरण है, हर कोई प्रतियोगिता में भाग लेता है, हर बार कीमिया कीमिया सामग्री की केवल तीन प्रतियाँ, यदि अमृत को निर्धारित समय के भीतर परिष्कृत नहीं किया जा सकता है, या तीन सामग्री समाप्त हो गई है, कीमिया चिकित्सा परिष्कृत नहीं है, समाप्त हो जाएगी। इतना ही। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ और पूछना जारी रखा, तब पदोन्नति के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए आत्मा के कुछ दानों की आवश्यकता होगी। नॉकआउट, अमृत का एक कण परिष्कृत, लेकिन केवल आधे लोग ही आगे बढ़ते हैं। इस चरण में न केवल कीमिया, बल्कि कीमिया को परिष्कृत करने में समय भी लगता है। एक चमत्कार है। शेष लोग, चाहे आप अभी भी कीमिया को परिष्कृत कर रहे हैं या नहीं, पहले ही पदोन्नति के लिए योग्यता खो चुके हैं। इसलिए इस चरण में आप जितनी जल्दी हो सके एक चमत्कार कर सकते हैं, अन्यथा आपको पदोन्नत किया जाएगा जब कोटा आवश्यक संख्या तक पहुँच जाएगा तो आपके पास कोई मौका नहीं है प्रमोशन का। दूसरा चरण, परिष्कृत एरवेन लिंगदान, नियम इस चरण और नॉकआउट के समान है। मध्य फाइनल, परिष्कृत सानवे लिंगदान। नॉकआउट और प्रमोशन मैचों के विपरीत इस चरण में समय सीमा है, लेकिन कोई कोटा सीमा नहीं है। इसका मतलब है कि यदि आप निर्दिष्ट समय के भीतर सानवेई को परिष्कृत करते हैं तो आप अगले स्तर तक आगे बढ़ सकते हैं। फाइनल, रिफाइनिंग सिवेनलिंग दान है। इस चरण की भी एक समय सीमा है। निर्दिष्ट समय के भीतर कोई भी उपाय तैयार नहीं किया जा सकता है। क्या हर चरण को अपने निर्धारित अमृत को परिष्कृत करने की आवश्यकता है? ये चेन ने उत्सुकता से पूछा। बिल्कुल, लुओ शी ने लिंग काओ को अंदर डालते हुए कहा कि मियाँ भट्टी, ये तय करने के लिए कि आप किस प्रकार का अमृत परिष्कृत कर रहे हैं, आपको बहुत कुछ निकालने की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए, यदि आप नॉकआउट मैच में हशैंडन का अमृत निकालते हैं, तो जिसे आप परिष्कृत करना चाहते हैं वह हशैंडन है। फाइनल के बारे में क्या? ये चेन ने झट से पूछा। फाइनल अलग है, लुओ शी ने उत्तर दिया। फाइनल की तुलना में ये बहुत अधिक खुला है। डेनचेंग आपको डेनफेंग प्रदान नहीं करेगा। आप अपनी इच्छानुसार किसी भी प्रकार के चार दाने वाले लिंगदान को परिष्कृत कर सकते हैं। मुझे ऐसे द्वार की उम्मीद नहीं थी, ये चेन ने फुसफुसाया। क्या आपको लगता है कि do Dan सम्मेलन एक मजाक है? क्या परिष्कृत अमृत डाला गया? क्या ये बकवास नहीं है? लुओ शी ने ये चेन पर नजर डाली। बेशक हमें इसे डेनचेंग को सौंपना होगा। हम आपको कीमिया सामग्री प्रदान करेंगे और आपको डेनफेंग दिखाएंगे। परिष्कृत अमृत अभी भी ले जाना चाहता है। इतना सस्ता, मैं बहुत सोचता हूँ। ये चेन चेन मुस्कुराए। इसके बाद दोनों ने दोबारा बात नहीं की। राव कीमिया में लुओशी की महारत थी, लेकिन बाद में उन्हें सतर्क रहना पड़ा। बेशक ये चेन निष्क्रिय नहीं था। जियानलुन की आंखें पहले ही थोड़ी खुल चुकी थीं। लुओशी की कीमिया का हर कदम जियानलुन की आंखों में अंकित हो गया था। बता दें कि जियानलुन की आंखों ने जटिलता को सरल बनाने के लिए दोहराव का अनुमान लगाया।
गुंजन, मुझे नहीं पता कि कब लुओशी के छोटे से हाथ की तस्वीर कीमिया भट्टी पर ली गई थी, और फिर उसने अपने हाथों में एक उड़ने वाली दवा ली और उसे अपने भंडारण बैग में रख दिया। यह आसान नहीं है। ये चेन ने फिर से कराहते हुए कहा कि वह उठ गया है और बाहर जाने वाला है। मत जाओ। लुओशी आगे बढ़े और ये चेन को पकड़ लिया। क्या बात क्या बात। ये चेन ने संदेह से लुओशी की ओर देखा। आप अभी तक हमारे डेनफू में नहीं गए हैं। डेनचेन की यह एक दुर्लभ यात्रा है। आप देखने के लिए डेनफू क्यों नहीं जा सकते? लुओशी बड़ी आँखों से मुस्कुराए। डेनफू तक कोई भी नहीं पहुँच सकता। ये चेन को खांसी हुई। क्या मैं वहाँ नहीं हूँ? ये चेन की इच्छा की परवाह किए बिना लुओशी ने ये चेन को लाइट गेट से बाहर खींच लिया। मेरे पीछे आओ, वह हमारा घर है, लेकिन कोई मुझे रोकने की हिम्मत नहीं करता। ये चेन के पास लुओशी का बाहर की ओर पीछा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। जब वह पंजीकरण स्थल से गुजरा तो लुओशी भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति को नमस्ते कहना नहीं भूला, रात के बूढ़े आदमी, मैंने कार्य पूरा कर लिया है, मैं पहले जाऊँगा, हे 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 हे। बात करते हुए लुओशी ने ये चेन को अटारी से बाहर खींच लिया। उसके पीछे भूरे बालों वाले बूढ़े आदमी, जिसे रात का बूढ़ा आदमी कहा जाता था, ने गलत नज़र से देखा, क्या ये वह लड़का नहीं है जिसने आज साइन अप किया है? मैं लुओशी की लड़की के साथ कैसे भाग सकता हूँ? यहाँ लुओशी ने कुछ बड़े मोड़ बनाने के लिए ये चेन को खींचा और फिर एक शानदार हवेली में आए, ये डैन हाउस है। मैं जाना। जैसे ही ये चेन ने डेनचेंग डेनफू में विशाल पट्टिका को देखा, लुओशी ने ये चेन को उसमें खींच लिया था। जब मैं अंदर गया तो मैंने पाया कि डेनफू भी एक बड़ी दुनिया है और पर्यावरण वास्तव में अच्छा है। महल के हॉल में सब कुछ है, रॉकरी झरना है और पहाड़ की चोटियाँ भी हैं। आप परी सारस को बादलों में नाचते हुए भी देख सकते हैं। बहुत खूब। ये चेन आहें भरने के अलावा कुछ नहीं कर सका, उसका सिर खड़खड़ाहट की तरह चारों ओर देख रहा था और उसकी आँखें बाएँ और दाएँ घूम रही थीं। इस पर एक नज़र डालें और इसे एक से अधिक बार निगल लिया है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि डेनफू बहुत बड़ा है। हवेली की पूरी दुनिया आध्यात्मिक फलों के पेड़ों से भरी हुई है और हर जगह आध्यात्मिक घास लगी हुई है। ये कॉलून में फैंटेन का भू आकृति है जो उन्हें बेहद शुद्ध बनाता है। महान। लुओ शी मुस्कुराए और ये चेन के कंधे को थपथपाया। ये बहुत शक्तिशाली है। ये चेन ने आह भरी। अभी इसे देखो, इसे चोरी मत करो। इन स्पिरिट घासों के आसपास प्रतिबंध हैं। मिंग, मैं समझता हूँ। लुओशी, जैसे ही दोनों जा रहे थे, एक महिला की आवाज़ सुनाई दी, और अगर आवाज़ स्वाभाविक थी तो आवाज़ गिरी नहीं थी, और उनकी आँखों में पहले से ही एक छाया की छाया दिखाई दे रही थी।
बहन, लुओशी एक योगिनी की तरह आगे निकल गया है। वह एक काली लड़की है। ये चेन की नज़र भी अतीत की ओर आकर्षित थी, उस श्वेत महिला को देखकर जो धीरे धीरे आ रही थी, अभी अभी लुओशी का नाम सुन रही थी। यह अनुमान लगाना आसान था कि यह डैनचेन की प्रशिक्षु थी, जुबान महिला। ये कहने के लिए कि यह रहस्यमयी लड़की वास्तव में साधारण सुंदरता नहीं है, उसका रूप अद्वितीय है, सफ़ेद कपड़े बिना हवा के स्वचालित हैं, तीन हज़ार नीले रेशम पानी की लहरों की तरह बहते हैं, रेशम चमक से रंगा हुआ है, और पूरा शरीर घिरा हुआ है बादल। पूरा आदमी एक परी की तरह बेदाग था। गौरतलब है कि उनकी खूबसूरत आँखें पानी की तरह साफ़ हैं और उन पर जरा सा भी दाग नहीं लगता। कमी सिर्फ़ इतनी है कि उसकी आँखें उदासीनता से भरी हैं, जिससे उसका पूरा शरीर ठंडा दिखता है। पहली मंजिल की आत्मा वास्तव में सरल नहीं है। ये चेन आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका। तुम बाहर क्यों आए? मालिक ने तुम्हें जो काम दिया था वह पूरा हो गया। जब ये चेन आश्चर्यचकित हुई तो जुआन नू ने लुओशी की ओर गुस्से से देखा। बेशक ये हो गया है। लुओशी मुस्कुराए, फिर ये चेन की ओर इशारा किया, ठीक है, वह वही है जिसने मुझे कीमिया का प्रदर्शन करते हुए देखा था। ये सुनकर कि जुवानवन ने ये चेन की ओर देखा, और लुओशी की अभिव्यक्ति के विपरीत, वह ये चेन की नज़र और उदासीन सुंदर आँखों के प्रति उदासीन दिखी, ये थोड़ा तिरस्कारपूर्ण था। छोड़ो, मास्टर से मिलो। ये चेन से देखते हुए जुवान नू पहले मुड़ा। चले जाओ, तुम्हें मेरे मालिक के पास ले चलो। जुवान नू की तुलना में लुओशी बहुत उत्साही है। यदि वह चाहता है तो वह ये चेन से नहीं पूछता है और घसीट कर ले जाता है, ताकि सामने चल रहा जुवान्नू मदद न कर सके। काफ़ी भौहें चढ़ी हुई। अध्याय दो सौ बानवे, सेकंड में समझे जल्द ही तीनों एक शांत बगीचे में दिखाई दिए। कुछ दूरी पर ये चेन ने सफ़ेद बालों और सफ़ेद दाढ़ी वाले एक बूढ़े व्यक्ति को देखा, जो फूलों और पौधों को काटने के लिए कैंची पकड़ रहा था। वह एक सौम्य और दयालु बूढ़े दादा की तरह हैं, जिनमें घुटन का कोई संकेत नहीं है, और यहाँ तक कि श्रेष्ठ की महिमा भी कम है, लेकिन उनकी पहचान महान है, वह डाचू के सबसे प्रसिद्ध कीमियागर डेनचेन के गुरु हैं, डेनचेन। मालिक, लुओशी योगिनी की तरह ऊपर नीचे दौड़ती रही। छोटी बच्ची, काम पूरा हो गया। डैन चेन दयालुता से मुस्कुराए और उसकी बूढ़ी आँखों में एक हल्की सी चाहत थी। हो गया, ही ही। मास्टर, जुबान नुओ ने सलामी देते हुए आगे कदम बढ़ाया। उम, डैन चेन ने थोड़ा सिर हिलाया, उसकी नज़र ये चेन के शरीर पर पड़ी, उसकी आँखें थोड़ी सिकुड़ गईं और वह भू तक के मुखौटे द्वारा लगाए गए अवरोध के माध्यम से नहीं देख सका, ये छोटा दोस्त है। उसका नाम चेन ये है, वह एकमात्र व्यक्ति है जिसने मेरी कीमिया का प्रदर्शन देखा है। ये चेन के बोलने की प्रतीक्षा किए बिना लुओशी मुस्कुराया।
अगर यह उसके लिए नहीं होता तो मैं अभी भी उस पत्थर के कमरे में होता। डस्ट ये डैन चेन के पूर्ववर्तियों से मिले। ये चेन ने झट से सलाम किया, बहुत विनम्र। आपको पता होना चाहिए कि उसके सामने वाला बूढ़ा व्यक्ति न केवल सबसे प्रतिष्ठित कीमियागर है, बल्कि एक सच्चा अर्धस्वर्ग भिक्षु भी है। तुम लोग, तुम सच में आग हो, क्या कोई तुम्हारी सिफारिश करता है? डैन चेन हल्के से मुस्कुराए, उनके स्वर में थोड़ा आश्चर्य था। मैं पहाड़ी जलधारा से बाहर भागा और कीमिया जगत के बुज़ुर्गों को नहीं जानता था। ये चेनिक्सुआन मुस्कुराया। सो है, मास्टर, कृपया उसे प्रशिक्षु के रूप में स्वीकार करें। लुओशी ने एक कदम उठाया और छोटे सिर से डैन चेन की ओर देखा। लुओशी, मूर्ख मत बनो। डैन चेन के बोलने से पहले जुआन नू ने एक हल्की आह भरी और उसने कहा कि वह अभी भी ये चेन की ओर देखना नहीं भूली है, वह अभी भी मेरा डैनचेन शिष्य बनने से बहुत दूर है। फिर ऐसी कोई चीज नहीं है जिसे धीरे धीरे विकसित किया जा सके। लुओशी ने अपना मुँह धोला और डैन चेन की बाहों को अपने हाथों में पकड़ते हुए कहा, अच्छा गुरु, ठीक है। ठीक है। डैन चेन धीरे से मुस्कुराए और धीरे से लुओशी के छोटे से सिर को छुआ, फिर ये चेन की ओर देखा, छोटे दोस्त, क्या तुम डैन चेन के मेरे शिष्य बनना चाहोगे? मास्टर, वह जुआनव बोलने ही वाला था, लेकिन बीच में ही बोल दिया गया। डैन चेन मुस्कुराए, धीरे से अपना हाथ हिलाया और ये चेन को धीरे से देखते रहे। ये चेन ने अपना सिर खुजलाया। वरिष्ठ, यदि वह डैन चेन का शिष्य है तो वह उसका शिष्य नहीं हो सकता। आप ऐसा कह सकते हो। तो फिर मैं उनका शिष्य हूँ, क्या मैं अब भी डैन चेन का शिष्य हो सकता हूँ? ये चेन ने अस्थायी रूप से पूछा। वह केवल एक नामित शिष्य ही हो सकता है। डैन चेन हल्के से मुस्कुराए, गहरी रोशनी वाली बूढ़ी आँखें मानो देख रहे हो कि ये चेन कुछ छिपा रहा था, और यह बिल्कुल निश्चित है कि ये चेन एक मार्शल शिष्य होना चाहिए। यदि आप चाहें तो एक पंजीकृत शिष्य बन सकते हैं। डैन चेन मुस्कुराए और यह नहीं बताया कि ये चेन किससे संबंधित है। पंजीकृत शिष्य डैन चेन का केवल नामात्र का शिष्य है। हम आपको केवल कुछ निम्न स्तर के शिष्यों को ही सिखा सकते हैं। कीमिया कोई अन्य नहीं है, आप कर सकते हैं। तैयार रहूँगा। ये चेन मुस्कुराया। डू डैन सम्मेलन के बाद एल्डर डैन हाउस जाएँ। समझना। हाँ हाँ। लुओशी एक छोटी योगिनी की तरह थी, ये चेन से ज्यादा खुश। यह जुआन नू थी, उसका चेहरा अधिक उदासीन हो गया था और ये चेन को देखकर शत्रुता और तिरस्कार से भरा हुआ था। यहाँ आओ, यहाँ बैठो। लुओशी ने ये चेन को खींच लिया और बैठने के लिए एक आरामदायक जगह ढूंढ ली। बुजुर्ग डैन चेन अभी तक नहीं बैठे हैं, क्या यह अच्छा नहीं है? ये चेन को खांसी हुई। मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं। लुओशी ने डैन चेन पर नजर डालना न भूलते हुए कहा और मुस्कुराते हुए कहा, हाँ मास्टर, तुम्हें संयमित होने की जरूरत नहीं है। डैन चेन हल्के से मुस्कुराए और एक दयालु बूढ़े दादा की तरह बादल पर बैठ गए। मुस्कान सौम्य थी, जिससे लोगों को वसंत की हवा में नहाने का एहसास हुआ, बहुत आरामदायक।
धन्यवाद, वरिष्ठ। ये चेन आज्ञाकारी होकर बैठ गए। आओ, इसे खाओ। ये हमारे डेनचेंग शहर का अनोखा आध्यात्मिक फल है। ये चेन के प्रति लुओशी के अतिरिक्त उत्साह ने ये चेन के लिए एक क्रिस्टल स्पष्ट फल भर दिया। क्या यह आत्मा को पोषण दे सकता है? फिर मुझे इसका स्वाद चखना होगा। ये चेन विनम्र नहीं था और घूंघट जारी रहा। फल का स्वाद वास्तव में समृद्ध और मीठा था और लिंगुओ द्वारा लिए गए शानदार तत्व ने उसे एक भावना प्रदान की, जो अजीब थी। अच्छा, ये भी स्वादिष्ट है। लुओशी ने एक और चीज भर दी। अभी तक पूरा नहीं हुआ। बगल में दो युवकों को देखकर जो पूरी तरह खिले हुए थे, डैन चेन फिर से धीरे से मुस्कुराए। दूसरी ओर जुआन नु कियाओ में एक से अधिक बार थोड़ा स्थिर हो गए, ये चेन की अभिव्यक्ति को देखकर और अधिक उदासीन हो गए। डेनचेन दोस्तों, मैंने आपको कुछ दिनों से नहीं देखा है। आप हाल ही में कैसे हैं? इस समय मैंने बगीचे के बाहर एक आवाज़ सुनी और यह आवाज़ ये चेन के कानों में पड़ी, जिससे सकी आंखों में अचानक एक ठंडी रोशनी चमक उठी, क्योंकि आने वाला झेनग्यांगजो का कांगशान ताओवादी है। शब्द खत्म नहीं हुए, कैंगशान ताओवादियों ने ली युवानयांग को अंदर ले लिया है। हालांकि जब कंगशान ताओवादी और ली युवानयांग ने ये चेन को देखा तो वे थोड़ा आश्चर्यचकित दिखे, क्योंकि डेनचेंग में प्रवेश करने से पहले उन्होंने ये चेन को शहर के द्वार पर देखा था और अब उन्होंने इसे देखा, ये थोड़ा अप्रत्याशित था। कैंगशान डाओयू, कृपया। वहां डैन चेन हल्के से मुस्कुराए। कहना अच्छा है। कंगशान ताओरेन की त्वचा हंसी, लेकिन एचुस ने अपने आप को एक बाहरी व्यक्ति के रूप में नहीं माना। दोनों बूढ़े लोग शर्मिंदा थे और ली युवानयांग पहले ही हुअन्नू, लुओशी और ये चेन के पास पहुंच चुका था और वह अपने हाथ में एक फोल्डिंग पंखा हिला रहा था। मैं नहीं जानता था कि वह सचमुच एक सज्जन व्यक्ति है। दो बहनों और बहनों, कृपया कृपया मुस्कुराएं। ली युवानयांग ने दो नीले और बैंगनी रंग के स्पिरिट मोती निकाले और उन्हें हुअन्नू और लुओशी को सौंप दिया। मेरे पास एक उपहार है, धन्यवाद भाई ली। लुओशी मुस्कुराए और तुरंत इसे ले लिया, लेकिन जुआन नू ने बस अपना हाथ हिलाया और आत्मा की माला प्राप्त कर ली, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति उदासीन रही, जिससे ली युवानयांग को अजीब महसूस हुआ। वाह, बिंग्यू लिंजू। ये चेन ने एक नजर डाली और चिल्लाने से खुद को नहीं रोक सकी। आपको ये पसंद है? अगर आपको ये पसंद आया तो मैं इसे आपको दे दूंगा। लुओशी की अप्रत्याशित उदारता ने तुरंत ये चेन को बिंग्यू लिंजू दे दिया। यह अच्छा नहीं है, ये चेन ने अपने मुंह में कहा, लेकिन वह निष्क्रिय नहीं था। उसने तुरंत लिंगजू पर कब्जा कर लिया और फिर वह धूप में देखना नहीं भूला। चेहरा, लेकिन मुझे नहीं पता कि यह ताओवादी मित्र है। ली युवानयांग ने अपने दिल में उदासी भरी आग को दबाया और एक दयालु मुस्कान बिखेरी। उसका नाम डस्ट नाइट है, जिससे मैं पंजीकरण मंडप में मिला था। नामांकन मंडप। इन तीन शब्दों को सुनकर ली युयान की आंखों में तिरस्कार की भावना चमक उठी। उनकी राय में पंजीकरण के लिए नामांकन हॉल में दौड़ने वाले कीमियागर मूल रूप से लापरवाह थे।
बहन लुओशी, क्या मैंने आपसे नहीं कहा था कोई उन्हें डेनफू क्यों ले गया? ली युवानयांग ने ये चेन को न भूलते हुए कहा। मुझे आंख मूंद कर मत बताओ, वह डेनचेंग का मेरा नामित शिष्य है। लुओशी ने जल्दबाजी में कहा और ली युवानयांग का स्वर और अधिक उदासीन हो गया। उसने ये चेन का इस तरह बचाव किया जिससे ली युवानयांग का चेहरा अचानक उदास हो गया। वाह, यह आत्मा मन का अभी भी चमक रहा है। यहाँ ये चेन के शब्द वास्तव में भगवान के चाकू थे और उसने ली युवानयांग के लिए लगभग खून की उल्टी कर दी थी। अपनी आंखें बंद मत करो। ली युयांग ने ठंडी सांस ली और चला गया। उसको क्या हुआ है? ये चेन ने लुओशी को मूर्खतापूर्ण ढंग से देखने का नाटक किया। शायद कल रात मुझे ठीक से नींद नहीं आई, एह, ऐसा ही होना चाहिए। लुओशी निर्दोष और कुछ हद तक निर्दोष था। उसने यहाँ दरवाजा नहीं देखा। ली युवानयांग गुस्से में क्यों था इसकी तो बात ही छोड़िए। डेनचेन दोस्तों, मैंने आपको कुछ दिनों से नहीं देखा है। आप हाल ही में कैसे हैं? जल्द ही बाहर से एक और आवाज आई। अध्याय दो सौ तिरानवे, डेनचेंग फाइल शब्द खत्म नहीं हुए। भूरे रंग के लिबादे में एक बूढ़ा आदमी अंदर आया और उसके बगल में सफेद रंग का एक जवान आदमी भी था जो अपनी मां के हाथ में एक फोल्डिंग पंखा पकड़े हुए था और ली युवानयांग की नोकझोंक पूरे रास्ते पर थी। ये व्यक्ति कौन है? ये चेन ने लुओशी से फुसफुसाया। ये किंगयुनिज़ों का जियांग ताओवादी होना चाहिए। लुओशी ने अपना सिर खुजलाया और कुछ देर तक सोचा, फिर निश्चितता के साथ कहा, ठीक है, ये वही है। सफेद कपड़े पहने युवक का नाम युवानजी है, जो क्विंगयुनिज़ों की युवा पीढ़ी का एक युवा कीमियागर है। उन दोनों के बीच नाओजी आया था। उसने फोल्डिंग पंखे को हिलाया और दो लिंग्यू को बाहर निकाला। दो बहनें, थोड़ा दिल से कृपया मुस्कुराएं। धन्यवाद भाई युआन, ही ही ही। पहली बार लुओशी ने तुरंत पदभार संभाल लिया, लेकिन बगल में हुअन्नू अभी भी उदासीन दिख रहा था, जिससे युआनजी अजीब तरह से मुस्कुरा रहा था। वाह, ये भी चमकता है। ये चेन ने लुओशी के हाथ में स्पिरिट जेड को फिर से देखा। क्या तुम्हें भी ये पसंद है? तो दे दो। अफसोस की बात है, ये चेन ने अपने मुंह पर कहा। उसके हाथ बिल्कुल भी धीमे नहीं थे। उसने तुरंत उसे अपने कब्जे में ले लिया और धूप में देखने लगा। दूसरी ओर युआनजी स्पष्ट रूप से काला हो गया था। ली यूयान की तरह झुंझलाहट के बावजूद युआनजी का चेहरा ज्यादा बेहतर नहीं हुआ, खासकर जब उसने लुओशी को अपने सामने येलिंग चेन को आध्यात्मिक जेद देते हुए देखा तो इससे उसका दिल भी गुस्से से भर गया। हालांकि फिर भी वह अभी भी गुस्से को दबाता है, आखिरकार ये जगह डेनफू है। इसके बाद लोग बगीचे के अंदर और बाहर चले गए, जिनमें से सभी एक बूढ़ा आदमी और एक युवा कीमियागर थे। इसके अलावा युवा कीमियागरों ने डैन चेन की पूजा करने के बाद अगला कदम असाधारण रूप से सुसंगत था, यानी वे मेहनती होने के लिए हुअन्नू और लुओ शी के पास गए और सभी उपहार लेकर आए।
जुआन नू को हमेशा की तरह उपहार मिला और वह अभी भी ठंडी लग रही थी। ये लुओशी था जिसने आने से इनकार नहीं किया और प्राप्त सभी उपहार ये चेन में भर दिए गए। आइए ये चेन को फिर से देखें, वह विनम्र गुरु है, लेकिन फैन लुओक्सी को जो उपहार मिला, वह भी आदेश के अनुसार पूरा मिला और उसने इसे एक एक करके धूप में देखा, लेकिन उसे काले चेहरे नहीं मिले। हालाँकि ये चेन ने मूर्खता का नाटक करते हुए इसे छोड़ दिया, लेकिन वह इसे अच्छी तरह से जानता था। इतने सारे लोगों ने जुवान नू और लुओशी को उपहार दिया, स्वाभाविक रूप से मेहनती होना इतना आसान नहीं है। उसे एक राजनीतिक विवाह की बू आ रही थी, और विवाह का उद्देश्य स्पष्ट रूप से जुवान नू नहीं था, बल्कि उसके बगल में छोटी लुओशी लड़की थी। जुवान नू किस प्रकार का व्यक्ति है? आज दाचू का सबसे अद्भुत युवा कीमियागर भविष्य में डैन चेन का कार्यभार संभालने जा रहा है, और यह ऐसी चीज है जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। लेकिन लुओशी वैसी नहीं है। उसकी कीमिया प्रतिभा और हुआन नू थोड़ी अलग है, लेकिन उसकी स्थिति विशेष है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह जुवान नू की तुलना में डैन चेन का प्रशिक्षु है, उससे शादी करना सबसे विश्वसनीय है। क्या ये थोड़ा पापपूर्ण नहीं है? ये चेन ने अपनी बाहों में बच्चे को देखा और उन लोगों पर नजर डाली जो अंधेरे चेहरे और उग्रता के साथ उसे देख रहे थे और खांस रहे थे। लड़का, मैं तुम्हें सलाह देता हूँ, लुओशी से दूर रहो, तुम उसे धोखा दे सकते हो, लेकिन तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते। अचानक ये चेन के दिमाग में एक ठंडी आवाज आई। ये चेन ठिठक गई और लुओशी के बाईं ओर काले तारांकन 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 को देखने से खुद को नहीं रोक सकी, क्योंकि यह वही थी जिसने आवाज प्रसारित की थी। वह कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे आप छू सकें। हालाँकि वह जानती थी कि ये चेन उसे देख रही है। जुवन्नू ने फिर भी चाय पी, लेकिन उसकी आवाज का स्वर ठंडा और ठंडा होता जा रहा था। दूसरा समझो, ये चेन ने अपने होंठ थपथपाए। हालाँकि लुओशी के बारे में उसके पास कोई अन्य विचार नहीं थे, फिर भी वह लोगों के विचारों को रोक नहीं सका। मैं तुम्हें रात में डेनचेंग की यात्रा पर ले जाऊँगा। मैं तुम्हें बताऊँ क्या डेनचेंग बड़ा हो सकता है। दूसरी ओर लुओशी को ये चेन और जुवानव का असामान्य आकार नहीं मिला और वह चित्र बनाने के लिए अपने छोटे हाथ का उपयोग करते हुए मुस्कुराया। सात, भले ही मैं खरीदारी कर रहा हूँ, मैं कल डू डैन सम्मेलन की तैयारी करने जा रहा हूँ। ये चेन ने स्पिरिट बीड पर आह भरते हुए और फिर उसे अपनी आस्तीन से पोंछते हुए कहा, फिर डू डैन सम्मेलन के समाप्त होने की प्रतीक्षा करें। लुओशी मुस्कुराया। ठीक है, ठीक है, यह डेनचेन का हमारा डोजियर है, कृपया देख लें। यह अच्छा है। लुओशी ने अपनी बाहों से एक प्राचीन स्क्रॉल निकाला और ये चेन को देते हुए कहा, ध्यान से देखो, हमारा डेनचेंग इतिहास कितना पुराना है। लुओशी हुआन एनवी ने भौहें चढ़ा ली और लुओशी की ओर देखा। डेनचेंग का डोजियर कोई इसे यूँ ही कैसे दिखा सकता है?
दीदी, वह कोई बाहरी आदमी नहीं है। लुओशी मुस्कुराया। मास्टर ने अभी कहा, वह अब डेनचेंग में हमारा पंजीकृत शिष्य है। मैं उसे फ़ाइल दिखाऊँगा, जो नियमों का उल्लंघन नहीं है। मुझे कहने दो, वह अभी पहाड़ से आया है और कीमिया के बारे में बहुत कम जानता है। उसकी मदद करें। जुआन नू ने गहरी सांस ली, लेकिन ये चेन पर नज़र डाली, लेकिन साइड कुछ नहीं। हालाँकि वक्ता लापरवाह है और श्रोता जानबूझकर है। यहाँ, हालाँकि ये चेन डोजेर देख रही थी, लेकिन जब उसने लुओशी के शब्द सुने तो उसे गर्माहट महसूस हुई। हालाँकि वह डैन चेन की शिष्या है, उसकी एक प्रतिष्ठित स्थिति है, लेकिन वह अहंकारी नहीं है, बल्कि वह मास और मासूम है, एक दयालु हृदय के साथ पैदा हुई है। उन्होंने उस स्थान पर केवल एक तरफ़ देखा है जहाँ उसने साइन अप किया था, लेकिन यह उसके लिए बहुत अच्छा है, उसे हिलने की हिम्मत करने में थोड़ी मदद करें। इस दुनिया में अभी भी बहुत सारे लोग हैं। ये चेन मन ही मन मुस्कुराए और फाइलों पर ध्यान देने लगे। वास्तव में मत कहो, लुओशी ने जो फ़ाइल उसे दी थी, उसने डेनचेन का बहुत विस्तार से परिचय दिया। डेनजू द्वारा डेनचेन का निर्माण किए हुए दस हज़ार वर्ष से अधिक समय हो गया है। एक हज़ार साल, ये चेन ने चिल्लाकर कहा, ये बहुत लंबा समय है। ऐसा कहा जाता है कि नश्वर लोगों के लिए, यहाँ तक कि भिक्षु भी जीवन के उतार चढ़ाव के सैकड़ों दौर हैं। ये प्राचीन शहर सचमुच इतना लंबा समय देख चुका है। डेनजू बिल्डिंग डेनचेन के अलावा कई अद्भुत कीमिया मास्टर हैं जो डैन की नब्ज का परिचय देते हैं। दान का राजा उनमें से एक है। कई कीमियागर हैं, मूल रूप से सभी वास्तविक नाम और उपनाम के साथ डेनचेन की पीढ़ी में चले गए। ये दो सौ इकसठवीं पीढ़ी है। निम्नलिखित वे ताकतें हैं जिन्होंने डेनचेन के साथ अच्छा संपर्क बनाया है। नानचू के तीन पूर्वजों के चार परिवारों और बेचू के खून के प्यासे महल सभी के पास डेनचेंग में बुनियादी स्टोव उद्योग है। हेंग यूएजों का अभी भी डेनचेंग में उद्योग है। मैं वास्तव में यह नहीं जानता। ये चेन ने धीमी आवाज़ में बुदबुदाया, कोई आश्चर्य नहीं कि बुज़ुर्ग जूफू शहर में चले गए हैं और बाचेंग हेंग यूएजों के बुज़ुर्गों के पास शराब पीने गए थे। मुझे मत बुलाओ। डोजियर के बाद डेनचेन के कुछ नियम हैं। इसे पढ़ने के बाद ये चेन आहें भरने के अलावा कुछ नहीं कर सका। मेरा कहना है कि डेनचेन के नियम बहुत सख्त हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा स्कूल या स्कूल है, चाहे शहर में कितनी भी बुरी चीज़ें क्यों न हो, अंत मूल रूप से अच्छा नहीं होता है। इसके बारे में सोचें कीमियागर का अस्तित्व क्या है, डेनचेन का उल्लेख नहीं करना, अपील कोई मज़ाक नहीं है। यदि यह उन्हें परेशान करता है तो रक्तपिपासु हॉल के लिए भी ताकतवर लोगों से अपील करना मुश्किल हो सकता है। सही। हालाँकि ये चेन ने देखा कि डेनचेंग ने कभी भी दाचू में किसी भी सेना के युद्ध में भाग नहीं लिया, ताकि डेनचेंग की आपदा से बचा जा सके।
यह एक लंबा अनुभव है। ये चेन ने फुसफुसाया। डेनचेन दोस्तों, मैंने आपको कुछ दिनों से नहीं देखा है। आप हाल ही में कैसे हैं? जैसे ही उनके शब्द नीचे आए, बाहर से एक हर्षित हँसी गूंजी, लेकिन शब्द आने से पहले एक बूढ़ा आदमी एक लबादा पहने हुए अंदर आया। ये व्यक्ति, क्या ये जूफू नहीं है? जूफू अंदर चला गया और उपस्थित वृद्ध लोगों का अभिवादन करना जारी रखा, लेकिन जब उसने दूसरी तरफ़ ये चेन को देखा जो फ़ाइल को देख रहा था, तो वह खुद को रोक नहीं सका। अध्याय दो सौ चौरानवे, रक्त पुतली, लड़का, तुम कहाँ से हो? ये चेन को कुछ ही दूरी पर देखते हुए जूफू का चेहरा बेहद उदास था। कीमिया के विशेषज्ञ के रूप में वह बहुत कुछ जानता था कि डेनफू कहाँ है। इसमें किसी को भी आने का अधिकार नहीं था। यहाँ आने से पहले वह डेनचेंग में घूमे। मैंने अभी ये चेन को देखा। कोई भी डिप्रेशन अजीब नहीं है। दुर्घटना पूरी तरह से आकस्मिक थी। ये चेन को खांसी हुई। यहाँ परेशानी मत पैदा करो, नहीं तो मैं तुम्हें रोक नहीं पाऊँगा। जूफू ने ये चेन पर नजर डाली। समझना, आह, अरे, क्या ये जूफू नहीं है? जैसे ही आँखें बदली, एक असामयिक आवाज सुनाई दी और यह कंशान ताओवादी था जो झेंग्यांगजोग से बोल रहा था। इस समय उसने जूफू को बहुत शरारत से देखा, क्यों इस बार फिर से अकेले? इतने साल हो गए, क्या तुम कभी अकेले हो? हिंग यूयजोग की युवा पीढ़ी, एक कीमियागर भी नहीं। जैसे ही यह शब्द निकला, जूफू की आँखें ठंडी मांग में फूट पड़ीं। कैंगशान, आपको समझने के लिए मूर्ख होने की जरूरत नहीं है। यदि आप झेंगयांग संप्रदाय की योजना नहीं होते तो मेरा शिष्य ये चेन एक बेकार व्यक्ति नहीं बनता। ये वह था जो सावधान नहीं था, जो इसे दोष दे सकता था। कंगशान ताओवादी ने व्यंग्य किया। कभी न कभी, देर सवेर, तुमसे ये हिसाब चुकता हो जाएगा। सुफू ने ठंडी सांस ली, उसकी आवाज ठंडी हो गई। ये चेन के बारे में सोचना वास्तव में दुर्भाग्य है। जैसे ही वे दोनों एक दूसरे से भिड़े, दृश्य चर्चा से भर गया। रहस्यमय शरीर को हराना मेरी उम्मीद से परे था। जिस बात ने मुझे सबसे ज्यादा प्रभावित किया वह ये थी कि उसे इतनी गंभीर चोट लगी थी और उसने पांच फंसे हड्डी खाने वाले सिंहपर्णी को खा लिया था। यह एक बर्बाद आदमी बनने के लिए अफसोस की बात है और उसने अपनी सुनहरी असली आग को दफन कर दिया। ये सुनहरी है, लेकिन मैंने कभी भी सुनहरी असली आग नहीं देखी है। मुझे नहीं पता कि क्या उसने जूफू को असली आग दी थी। चर्चा के दौरान ये चेन अभी भी अपनी स्पिरिट मोतियों को रगड़ रही थी। जूफू का धार्मिक आक्रोश स्वाभाविक रूप से छिपाने, अभिनय के लिए है। स्वाभाविक रूप से पर्याप्त। हालाँकि मुझे नहीं पता कि क्या उपस्थित व्यक्ति को उसकी असली पहचान पता चल जाएगी, क्या उसकी अभिव्यक्ति असामान्य रूप से अद्भुत हो जाएगी। ठीक है, दो ताओवादी मित्रों का एक साथ मिलना दुर्लभ है, सामंजस्य में न होना। यहाँ जूफू और कैनशान ताओवादी को मजबूत बारूद देखकर मास्टर डैन चेन ने हस्तक्षेप किया, या उन्हें लड़ना होगा।
हम्फ हम्फ। मेजबान के रूप में डैन चेन आगे आए हैं और जू फू और कैन शान ताओवादी स्वाभाविक रूप से बहुत ही नहीं होंगे, वे खर्राटे लेते हुए बैठ गए। इसके बाद लोग आते रहे और वे मूल रूप से एक युवा कीमियागर को लेकर आए। अब ये चेन फिर से व्यस्त है। पिछले कुछ समय की तरह लुओशी, एक उदार छोटी लड़की, जिसने ये चेन को उपहार दिया था, मूल रूप से ये चेन को दिया गया था। वह कैसे समझ सकती है कि वह ये चेन के लिए अच्छी नहीं है, लेकिन वह ये को दे रही है। चेन दुश्मन को खड़ा करता है। हालाँकि ये चेन अभी भी डरी नहीं थी। मुख्य बात यह है कि उसके पास अपनी सांसों को ढकने के लिए एक कपटपूर्ण जादू है और अपने चेहरे को ढकने के लिए एक भूत का मुखौटा है। यहाँ तक कि डैन चेन भी उसकी लाइनअप नहीं देख सकते, अन्य लोगों की तो बात ही छोड़िए। इन सुरक्षात्मक छतरियों के साथ वह एक पक्षी से डरता है। मैं तुमसे कुछ पूछूँगा। ये चेन ने लिंगझू को पोंछा और लुओ शी की ओर देखा। क्या कोई भी व्यक्ति जो डू डैन सम्मेलन में भाग लेने के लिए कीमिया में आएगा, सबसे पहले डैन के घर मिलने आएगा? बिल्कुल नहीं। लुओ शी ने इस बार इसके बारे में सोचा भी नहीं और निश्चितता के साथ कहा, दाचू बहुत बड़ा है, छिपी हुई दुनिया में कई कीमियागर हैं और कई ऐसे हैं जो देखने नहीं आए हैं। इसमें कोई नियम नहीं है। डू डैन सम्मेलन में कहा गया है कि आपको पहले डेनफू आना होगा। कॉल करें, सब कुछ स्वैच्छिक है। सो है। ये चेन ने सिर हिलाया और अपनी आत्मा के मोतियों को पोंछना जारी रखा। मैंने तुम्हें बहुत सारे उपहार दिए हैं। क्या तुम अपना मुखौटा उतार सकते हो? मुझे अभी भी नहीं पता कि तुम कैसी दिखती हो। लुओ शी मुस्कुराए और बड़ी आँखों से ये चेन की ओर देखा। मैं थोड़ा बदसूरत दिखता हूँ और आपको डराता हूँ। ये चेन को खांसी हुई। धोखा। लुओ शी चिल्लाया। ठीक है, मैं सच बताऊँगा। ये चेन ने हंसे, अपने चेहरे पर भूतिया मुखौटा की ओर इशारा किया और गंभीरता से कहा, जब मैं पहाड़ से बाहर था तो मेरे मालिक ने कहा, मैं अपनी बहू से मुखौटा कब उतार सकता हूँ? तो फिर आपको अपनी बहू नहीं मिली। लुओ शी ने पलकें झपकाई और ये चेन की ओर देखा। नहीं, तो फिर मुझे तुम्हारी धर्मपत्नी बनना चाहिए। ओह। जैसे ही लुओशी के शब्द गिरे, उसके बगल वाली रहस्यमयी लड़की ने चाय का कप पिया और लुओशी की ओर घूर कर कहा, लुओशी, आप यहाँ से हैनेम डैनफो, आप ऐसी बातें यूँ ही कैसे कह सकते हैं? ओह। लुओशी ने अपना सिर नीचे किया और अपनी जीभ बाहर निकाली। जुआन नू की नजरें उससे हट गईं और ये चेन के शरीर पर टिक गईं, उसकी अभिव्यक्ति और अधिक उदासीन हो गई। ये चेन ने खांसते हुए दूसरी ओर देखा। क्या उसने लुओशी को चिल्लाया? किसने सोचा होगा कि इस छोटी सी लड़की ने उसे ऐसा सरप्राइज दिया होगा। बात करते करते बाहर कोई आ गया। ऊपर देखने पर वह रक्त वस्त्र पहने, प्रभावशाली और रक्त भावना से भरा हुआ एक बूढ़ा व्यक्ति था। रक्तपिपासु मंदिर में रक्तपिपासु लोग। एक बार जब यह व्यक्ति प्रकट हुआ तो उपस्थित सभी लोगों ने इसे देखा और उनमें से कई लोगों की भौहें हल्की हो गईं।
प्यारे दोस्तों, यहाँ मत आओ। रक्तपिपासु ताओवादी समय समय पर नमस्ते कहते हुए अंदर चला गया और उसके मुँह के कोने अभी भी नाटक से भरे हुए थे, बिच्छू की तरह बूढ़ी आँखों की एक जोड़ी अभी भी चमक रही थी। आपके आशीर्वाद के लिए धन्यवाद, मैं अभी भी जीवित हूँ। मंदिर में कई कीमियागरों का स्वर खराब है। इसके अलावा ये चेन किसी रक्तपिपासु ताओवादी को नहीं, बल्कि उसके बगल में एक किशोर को देख रहा था। हाँ, यह एक किशोर है, लगभग सात या आठ साल का, खून के कपड़े पहने हुए है, लेकिन उसकी शक्ल बहुत अजीब है। सिर उतना बड़ा नहीं है, सिर पर बाल बहुत पतले हैं और सिर शरीर के अनुरूप नहीं है। इसके अलावा यह उनका बायां हाथ है जो काले रंग से रंगा हुआ है और नाखून हमेशा की तरह लंबे नहीं हैं। सबसे खास बात यह है कि उसकी आंखें लाल रंग की हैं और उन्हें देखने वाले खौफनाक हैं, जिससे लोगों को लगता है कि यह कोई इंसान नहीं बल्कि कोई राक्षस है। घटनास्थल पर न केवल ये चेन ने इसे देखा, बल्कि बूढ़े लोगों का एक समूह और युवा कीमियागरों का एक समूह भी देख रहा था। नए युवा कीमियागर स्वाभाविक रूप से अपने सामने वाले युवक की विचित्रता को देख सकते थे। ये लड़का अजीब लग रहा है, एक बूढ़ा आदमी धीरे से बुदबुदाया। कितना बड़ा सिर है, तो फिर बायां हाथ काला, आंखें और खून लाल क्यों है? यह आदमी। डैन चेन ने लड़के की ओर देखा, उसकी आंखें थोड़ी सिकुड़ गईं और उसकी भौहें सिकुड़ गईं। मुझे कैसा लग रहा है, ये व्यक्ति कहाँ देखा गया है? ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ और उसकी आंखों में अनिश्चितता के साथ चमक आ गई। युवक की पहली धारणा ये थी कि उसने वहां देखा है। दस्ते की आत्मा। उसके बगल में हुआन नू ने थोड़ा सा भौहें चढ़ाई। उसका नाम जुएटोंग है, लेकिन वह मेरे खून के प्यासे हॉल में नया कीमियागर है। जैसे ही भीड़ ने चर्चा की, खून का प्यासा आदमी धीरे से मुस्कुराया और सभी को उनका परिचय दिया। आगंतुक अतिथि हैं, कृपया अंदर आएं। डैन चेन हल्के से मुस्कुराए और उनकी अभिव्यक्ति शांत हो गई। खून का प्यासा व्यक्ति अपनी सीट पर बैठ गया और खून की पुतली उसके पास बैठ गई। इसके बाद कोई बाहर से अंदर आया और वे मूल रूप से प्रतिष्ठित कीमियागर थे। बूढ़ों का एक समूह अपरिहार्य रूप से लालची और एक दूसरे की प्रशंसा करते हुए एकत्र हो गया। इधर ये चेन अभी भी अपनी आत्मा के मोतियों को पोंछ रहा था, लेकिन जल्द ही उसने भौहें सिकोड़ ली क्योंकि उसे लगा कि कोई उसकी ओर देख रहा है। तुरंत वह अपना सिर उठाने से खुद को नहीं रोक सका। उसने उपस्थित व्यक्ति को अदृश्यता से देखा और अंत में रक्त पुतली पर गिर गया और पाया कि वह उसे देखकर मुस्कुरा रहा था और मुस्कुराहट असामान्य थी, जिससे वह डरावना हो गया। ये देखकर उसने फिर से अपनी नजरें हटा ली, उसकी आंखें धुंधली सी चमक उठी और परिचित एहसास और भी मजबूत हो गया। अध्याय दो सौ पचानवे, अमृत खरीदे। जैसे ही रात हुई, कई कीमियागर तितर बितर हो गए और उन्हें मूल रूप से डेनफू में रहने की व्यवस्था की गई।
इधर, ये चेन भी उठे, लेकिन पेशाब करने का बहाना किया, लेकिन वास्तव में डेनफू से बाहर चले गए। रेन डेनचेंग और डेनफू के भावी मास्टर जुआनू दोनों ने बात की और उसे लुओशी के बहुत करीब नहीं जाने दिया। मैं एक निश्चित रूप से उसने एक यात्री को आदेश दिया। भले ही वह मोटी चमड़ी वाला हो, वह छोड़ने पर भरोसा नहीं करेगा। पहले से, इसके अलावा, उसके पास करने के लिए और भी काम थे, और वह था अमृत खरीदना जो जीवन को लंबा खींच दे। मुझे ये कहना होगा कि रात में डेनचेंग स्ट्रीट भी बहुत जीवंत है। रात में अंधेरा होना चाहिए था, लेकिन पूरा डेनचेंग वैभव और महिमा की परत से ढका हुआ है। यह एक दिन की तरह है और सड़क पर हलचल मची हुई है। बिना ज़्यादा सोचे, ये चेन ने अपने पैर उठाए और हलचल भरी सड़क पर चल दिया। सड़क के दोनों ओर की दुकानों पर लड़खड़ाते हुए वह एक छोटी सी दुकान में घुस गया। उसे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि बाहर से देखने पर स्टोर का फ्रंट बहुत छोटा था, लेकिन जब वह अंदर गया तो उसने पाया कि यह एक बड़ा क्षेत्र वाला एक घेरा था और बिक्री के लिए कई तरह की चीजें थीं। इसमें जादुई उपकरण, आध्यात्मिक जेड और अमृत से लेकर सब कुछ है। मुझे नहीं पता कि इस छोटे दोस्त को क्या चाहिए। जैसे ही ये चेन ने चारों ओर देखा, बैंगनी रंग का सूट पहने एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति आगे आया था। यह आदमी सौम्य स्वभाव वाले चाचा की तरह दुबला पतला और तनावमुक्त था। वरिष्ठ, क्या आपके पास जीवन बढ़ाने के लिए कोई अमृत है? ये चेन ने अस्थायी रूप से पूछा। बेशक वहाँ है। बैंगनी कपड़ों में अधेड़ उम्र का आदमी मुस्कुराया। एक साल के लिए यानशो के फल हैं, यानशो के लिए तीन साल के लिए गैनोडर्मा ल्यूसिडम और पांच साल के लिए यानशो का जीवन काल है। लेकिन पहले इसके बारे में बात करते हैं, जीवन विस्तार का यह अमृत महंगा नहीं है। महंगा नहीं, कितना महंगा है? एक लाख फल, बर्फ में 121 गैनोडर्मा ल्यूसिडम और जीवन में एक लाख तीस हजार दान। असंतोष का शब्द। जियाई में अधेड़ उम्र के व्यक्ति की बात सुनने के बाद र वह मदद करने में असमर्थ थे, लेकिन चुपके से मोक्ष का थूक निगल लिया। जो लोग केवल एक वर्ष के लिए अपना जीवन बढ़ाते हैं उन्हें एक लाख स्पिरिट स्टोन की आवश्यकता होती है। वह अपनी भावनाओं के लिए ज्यादा पैसे नहीं खरीद सकता, लेकिन इसके बारे में सोचकर ये चेन को राहत मिली। यद्यपि एक भिक्षु का जीवन एक नश्वर व्यक्ति की तुलना में बहुत अधिक है, लेकिन यह असीमित नहीं है। एक साधु के लिए वह जीवन भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। जीवन को बढ़ाने वाला अमृत उन वृद्ध भिक्षुओं के लिए एक अमूल्य खजाना है जो मरने वाले हैं। मुझे बर्फीले क्षेत्र में तीन लंबे समय तक रहने वाले फल और दो गैनोडर्मा ल्यूसिडम चाहिए। अपना दिमाग बंद करने के बाद ये चेन ने कहा, मुंह से बात करते हुए उसने पहले ही भुगतान करना शुरू कर दिया है। अरे हाँ, वह जीवन अवधि डैन भी देता है, मेरे पास दो होंगे। ये सच है कि वक्ता का इरादा श्रोता की बात सुनने का नहीं था। ये चेन ने इतनी लापरवाही से कहा, लेकिन बैंगनी रंग के कपड़े पहने अधेड़ उम्र के आदमी के कानों में यह इतना सच नहीं था। तीन लंबे समय तक रहने वाले फल, बर्फीले क्षेत्र में दो गैनोडर्मा ल्यूसिडम और दो जीवन रक्षक डेंडिलियन, दस लाख से अधिक लंबे समय तक रहने वाले पत्थरों को जोड़ते हैं।
इतनी बड़ी रकम वह भी आसानी से नहीं निकाल सका। ये सचमुच अनाड़ी है। ये चेन को अपने पैसे का भुगतान करते देख जियाई में अधेड़ उम्र का व्यक्ति आहें भरने से खुद को नहीं रोक सका। निश्चित रूप से वह अभी भी लोगों को उनकी शक्ल से नहीं आंक सकता था। एक बड़ा व्यवसाय। अधेड़ उम्र की जी मुस्कुराए और एक भंडारण बैग लहराया। एक दशमलव तीन मिलियन, और नहीं और नहीं, आपके पूर्ववर्ती। ये चेन ने भंडारण बैग लिया, अंदर देखा, एक जीवन रक्षक डैन निकाला और अपने सामने रख दिया। जीवनदायी दान, चार दानों वाला लिंग दान, जैसा कि नाम से पता चलता है, दीर्घायु का अमृत है। धीरे धीरे जियानलुन की आँखें खुली और वह अंदर की आत्मा की छाप कैद करने लगा। ये चेन से गलती यह हुई कि उसने जू मिंगदान की आत्मा की छाप से डैन चेन की आकृति देखी। ये वास्तव में पागलपन था डैन चेन के पूर्ववर्ती द्वारा। ये चेन आश्चर्य से बुदबुदाया। खुशबू ऑर्किड, बेगोनिया, बाहुआ मैगनोलिया। ये चेन ने जीवन निर्वाह डैन को परिष्कृत करने के लिए आवश्यक जड़ी बूटियों की गिनती करते हुए देखा, जिसे जीवन निर्वाह डैन की आत्मा जलन में कैद किया जा सकता है। यह मुख्य रूप से इसलिए है क्योंकि उसने देखा है ये जड़ी बूटियाँ, अन्यथा वह उन्हें पहचान नहीं पाता। लेकिन चार पंक्ति वाले जीवन विस्तार वाले डैन को परिष्कृत करना आमतौर पर कठिन नहीं है। इसे देखते समय ये चेन आहें भरने से खुद को रोक नहीं सका और उसे यकीन नहीं हो रहा था कि क्या उसे परिष्कृत किया जा सकता है। इधर बैंगनी कपड़ों में अधेड़ उम्र का आदमी ये चेन द्वारा दिए गए आध्यात्मिक पत्थरों को पहले ही गिन चुका है। जब उसने ये चेन को देखने के लिए जीवन काल पकड़ते हुए देखा तो वह मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। छोटे दोस्त, यही वास्तविक जीवन काल है डैन, लेकिन मुझे मुझसे डर लगता है। आप ऐसा नहीं कर सकते। नहीं, मैं तो बस उत्सुक हूँ। ये चेन मुस्कुराया। जियाओ हर प्रकार का अमृत जो जीवन को लंबा खींच सकता है वह एक या दो बार प्रभावी होता है। यदि आप बहुत अधिक खाते हैं तो दवा धीरे धीरे कम हो जाएगी जब तक कि यह गायब न हो जाए। सुशी अच्छे मूड में था और बैंगनी रंग के कपड़ों में अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने ये चेन को थोड़ा समझाया, शायद ये चेन अन्यायपूर्ण तरीके से पैसा खर्च करने के लिए कहीं और चला गया हो। धन्यवाद, वरिष्ठ। ये चेन ने एक उपहार दिया, फिर मुड़ा और बाहर चला गया, फिर भी भंडारण बैग से एक जीवित फल निकालकर अपने मुँह में डालना नहीं भूला। लंबे समय तक रहने वाले फल का स्वाद अच्छा था। इसे पेट में निगल लिया गया और शुद्ध मानसिक तत्व में परिष्कृत होने दिया गया। ये चेन तब आत्मा से हिल गई, उसे हमेशा शरीर में कुछ न कुछ महसूस होता रहा। वह जानता था कि यह शो युआन था। पहला फल निगलने के बाद ये चेन ने दूसरा फल निगल लिया। वास्तव में, जैसा कि बैंगनी कपड़े पहने एक मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने कहा, दूसरे फल की उपचार शक्ति पहले फल की तुलना में कम से कम आधी है, यानी दो फल जो जीवन को दो साल तक बढ़ा सकते हैं, और इससे उसे केवल कम फ़ायदा हुआ। एक वर्ष से भी अधिक। हाफ़ लाइफ। नीमा, इसकी लागत 10 लाख युआन से अधिक है और जीवन काल 10 साल से भी कम समय तक जारी रहा है। ये चेन ने आह भरी। नहीं, मुझे और भी क करना है। मन ही मन सोचते हुए ये चेन प्रत्येक दुकान में चलती रही।
इसका जीवन काल केवल दस वर्ष से कम है और यह वास्तव में बहुत असुरक्षित है। ईश्वर जानता है कि यदि कोई बड़ी कठिनाई का सामना करता है तो उसे अमर चक्र द्वारा निषिद्ध सर्जरी का उपयोग करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। यदि शौ युआन अपर्याप्त है तो ये बदसूरत होगा। रात का आकाश गहरा है और टूटे हुए तारे धूल के समान है। ये चेन डेनचेन की हलचल भरी सड़क पर घूमता रहा, लगातार एक दुकान को देखता रहा, और यहाँ तक कि सड़क के किनारे की दुकानें भी लगभग घूम गईं। हालाँकि, उनकी निराशा के लिए लगभग हर दुकान और हर स्टॉल में जीवन बढ़ाने वाला अमृत अद्भुत है, जुएजी लिंगजी, शेंगलिंगुओ और लाइफ लॉन्ग डैन। ये सभी लोग एक ही जगह से खरीदारी नहीं करेंगे। ये चेन ने अपना सिर जमकर खुजाया। मैं भरोसा करता हूँ। जैसे ही ये चेन ने अपने कान खुजाए और अपने गल खुजलाए, उसके पीछे से एक चिल्लाने की आवाज़ आई, जो हैरान और लगभग पेशाब कर रही थी। अवचेतन रूप से पीछे मुड़कर ये चेन ने एक बूढ़े चेहरे को देखा जो आमने सामने था, और ध्यान से देखा क्या वह जुगे के बूढ़े आदमी का तारांकन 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 नहीं था। अचानक ये चेन बेहोश हो गई। आपका बच्चा कहाँ से आया? जुगे का बूढ़ा आदमी आगे बढ़ा और ये चेन के छोटे कंधों को पकड़ लिया, जो इतना हल्का और भारी था कि उसने ये चेन के छोटे कंधों को लगभग कुचल दिया। क्या तुम मुझे ऐसे पहचानते हो? ये चेन दर्द से मुस्कुराया। मुझे देखो और मुझे नीचे देखो, क्या तुम्हारी, तुम्हारे दादा की और मेरी आँखें नहीं हैं? जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने अपनी भौहों की ओर इशारा किया। अगर उसने ऐसा नहीं किया, ध्यान से देखो, उसे वहाँ कभी कोई दरार नजर नहीं आई होगी। कोई आश्चर्य नहीं। ये चेन ऊपर गया और ठिठक गया। बूढ़े आदमी की भौहों में संकीर्ण दरार को घूरते हुए उसे खोलने के लिए एक आवेग पैदा हुआ। तुम्हारे लड़के को तो फांसी पर लटका दिया गया है। ऐसे मरना असंभव है। मुझे बेकार मत बनाओ। ये चेन ने अपने कान खींचे। इससे पहले कोई कहता था कि अगर मैंने तीन प्रतियोगिताओं में पहला स्थान हासिल किया तो वह एक पहाड़ निगल जाएगा। मुझे नहीं पता कि उसने बात की या नहीं। गिनती, क्या किसी ने ऐसा कहा? बूढ़ा जुगे मूर्ख होने का नाटक करते हुए खांसने लगा। तो जब वह आदमी बोलेगा तो मैं पा दूँगा। अरे तुम छोटे बन्नी। अध्याय दो सौ छियानवे, बाघ का चाबुक, दादाजी। जैसे ही दोनों बकवास कर रहे थे, तसिंग ही में एक महिला आई, एक परी की तरह पवित्र और बेदाग। कहने की जरूरत नहीं कि यह महिला बियो थी। बी यू आओ और देखो कि क्या ये छोटा नूडल परिचित है। जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने ये चेन को आगे की ओर पटक दिया। तुम मरने की हिम्मत करो, मुझे मारने की हिम्मत करो, बस तुम्हें मारो। जैसे ही दोनों बात कर रहे थे, बी यू मास्क पहने हुए ये चेन को ऊपर से नीचे तक देख रही थी। ये चेन की परिचित भावना ने उसे एक से अधिक बार परेशान कर दिया। कोई आश्चर्य नहीं कि वह मौके पर ये चेन को पहचानने में असफल रही, क्योंकि ये चेन के शरीर पर उसकी सांसों को ढकने के लिए एक धोखेबाज आकर्षण था, और उसने एक भूत का मुखौटा पहना था, यहाँ तक कि डैन चेन भी उसका असली चेहरा नहीं देख सका। अगर जुगे के बूढ़े आदमी की आसमानी आँखें होती तो वह नहीं देख पाता, उसे आर पार देखने में सक्षम होना चाहिए, लंबी दूरी की खेती का तो जिक्र ही नहीं।
जब वह देख रही थी, जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने ये चेन को टोका, लड़के, तुम डेनफू के डेनफू में जाओ। डेनफू के बारे में बोलते हुए, ये चेन के चेहरे पर मुस्कुराहट है, यह उसकी मां की विलासिता है। हवेली एक बड़ा घेरा बन गई है, वहां पहाड़, नदियां और जंगल हैं, और सभी पौधे आध्यात्मिक घास हैं। बाहरी दुनिया विलुप्त हो गई है और मेरी लार टपक रही है। क्या आप दादाजी के साथ वोट करना चाहेंगे? जुगे के बूढ़े आदमी ने भौहें चढ़ा ली और ये चेन की ओर देखा। मत करो, मत करो। ये चेन ने जल्दी से अपने हाथ लहराए और एक कदम पीछे हट गए, जानबूझकर जुगे के बूढ़े आदमी से दूरी बनाए रखी। बुजुर्ग जू ने कहा, डेनचेंग कोई मजाक नहीं है, डेनफू की तो बात ही छोड़िए। मत करो, हम दोनों जुड़ जाते हैं। जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने ये चेन को फिर से वापस खींच लिया। कुल मिलाकर मैं नहीं जाऊंगा, मैं दो दिन और जीना चाहता हूं। मैंने तुम्हें कुछ दिनों से नहीं देखा है और मैं बहुत चिड़चिड़ा हो गया हूं। ये तुम्हारी शैली नहीं है। सुझाव दो, तुम दो दिन और जी सकते हो। ये चेन ने गंभीरता से कह। मैं, जैसे ही जुगे का बूढ़ा आदमी बोलने ही वाला था, उसने पाया कि बियू को एक तरफ रख दिया गया था और उसने देखा कि वह अभी भी ये चेन को देख रही थी, इसलिए वह मदद नहीं कर सकी, लेकिन पूछ बैठी, यह मुश्किल है अनुमान लगाना। अंदाजा नहीं लगा सकता। बी यू ने बेबसी से सिर हिलाया। बेवकूफ लड़की, ये चेन, क्या तुम इसे नहीं पहचान सकती? हाँ, ये लड़का जो मुखौटा लाया है वह थोड़ा अजीब है। ये ये चेन। जुगे से बूढ़े आदमी की बात सुनकर बी यूजियाओ कांप उठा और अचानक उसकी नजर फिर से ये चेन के शरीर पर पड़ी और कई बार आगे पीछे देखा। परिचित एहसास इस समय ये चेन के साथ बिल्कुल फिट बैठता है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम जीवित रहोगे। बी आप थोड़ा अजीब लग रहे थे, मीठी मुस्कान दे रहे थे और ये चेन थोड़ा भ्रमित लग रहे थे। उसकी याद में बर्फ सी ठंडी बी यू कभी मुस्कुराई नहीं। मैं बहुत घातक हूँ, ये चेन ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं लगभग मर ही गया था। यह अच्छा है कि आप जीवित रह सकते हैं। लड़के, क्या तुम यहाँ डू डैन सम्मेलन देखने आए हो? जैसे ही दोनों बात कर रहे थे, जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने उत्सुकता से पूछा। बुजुर्ग जू फू मुझे लेकर आए। ये चेन ने जुगे के साथ बूढ़े व्यक्ति के बारे में बात करना बंद कर दिया। उन्होंने मुझसे डू डैन सम्मेलन में भाग लेने के लिए कहा। हाँ, आपके पास असली आग है, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप हार जाएंगे। कि मैं अगर मत बनो, मैं गलत हूँ। जुगे के बूढ़े आदमी ने कहा, कुछ सोचने की कोशिश कर रहा था और फिर ये चेन को ऊपर से नीचे देखा, अस्थायी रूप से पूछा, क्या लड़का अभी भी अभ्यास कर सकता है? मुझे देखो, क्या तुम भी मुझे तुच्छ नहीं समझते? ये चेन ने स्पष्ट रूप से अपनी पूरी शर्ट पहन ली और अपने बालों को आत्ममुग्धतापूर्वक बिखेर लिया।
मेरे प्रिय, क्या मैं बेकार हो सकता हूँ? क्या आप सचमुच अभ्यास कर सकते हैं? बी यू थोड़ा अधिक उत्साहित थी, जितना उसने सोचा था उससे कहीं अधिक उत्साहित थी। ये चेन कुछ देर के लिए सियानोटिक लग रहा था। अगर वह उसे थोड़ी देर के लिए उत्तेजित करती तो शायद वह रो भी देती। ये दुनिया बहुत बुरी है। एक तरफ, जुगे में बूढ़े व्यक्ति ने आह भरी और कराहने लगा। इतनी गंभीर चोट के बावजूद मैंने पांच फंसे हुए हड्डी खाने वाले डैन को खा लिया और निषिद्ध तकनीक का इस्तेमाल किया। जीवित रहना पहले से ही संभव है। यह एक चमत्कार है, आपका बच्चा अभी भी अभ्यास कर सकता है। ये वास्तव में तारांकन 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 है, तारांकन ईश्वर। जब आप बाहर जाएं तो बकवास न करें। मैं अपनी पहचान उजागर नहीं करना चाहता। मैं अभी भी do Dan सम्मेलन में होने का नाटक करना चाहता हूँ। ये चेन ने जल्दी में कहा, उसका चेहरा मुड़ने के डर से उन्होंने उसे हिलाकर बाहर कर दिया। तुम लड़ सकते हो, कीमिया, तुम बहुत दूर हो। जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने मुंह बनाया, ये चेन को ऊपर से नीचे तक देखा और अंत में भौहें चढ़ाई, ठीक है, नहीं, ये वास्तव में नहीं है। मुझे लगता है कि आप यह नहीं कर सकते। ये चेन ने जुगे के बूढ़े आदमी को घृणित नजर से देखा और अंत में बूढ़े आदमी की कमर पर लटके एक शक्तिशाली बाघ के चाबुक पर गिर गया। पहली नजर में उसने इसे अभी खरीदा है। एक खूबसूरत जूनियर, आप खरीदने में बहुत शर्मिंदा हैं, भले ही इसे फिर से भर दिया जाए, फिर भी यह इतना बड़ा है। दुर्भाग्य से मैं एक बड़ा आदमी हूँ। हम दोनों की तुलना कैसी रहेगी? तुलना करना, खांसी। उन दोनों को देखते हुए बायु ने एक तरफ खांसते हुए उन लोगों को ये हास्यास्पद शब्द बोलते हुए सुना, जिससे वह काफी शर्मिंदा हुई। उसके गालों पर लाली की एक लाली चमक उठी थी और उसे अभी भी डर है कि दोनों लोग सार्वजनिक रूप से अपने मुंह में बड़े आदमी को चुन लेंगे, अन्यथा ये सड़क जीवंत हो जाएगी। मैंने सुना है कि जुगे का बूढ़ा व्यक्ति भी थोड़ा शर्मिंदा था। वह खांसने लगा और जल्दी से विषय बदल दिया। वह ये चेन, आधी रात में मेरे पास ऊर्जा नहीं है, मैं सड़क पर इधर उधर घूमता हूँ। मैं मैं जीवन को लंबा करने के लिए अमृत खरीदने निकला था। ये चेन ने भी यू की ओर देखा और हंसने से खुद को नहीं रोक सकी। दीर्घायु और दीर्घायु। बूढ़े जुगे की भौहें मदद नहीं कर सकी, लेकिन आखिरकार उन्होंने ये चेन के उड़ते हुए सफेद बालों को देखा और अस्थायी रूप से पूछा, ये निषिद्ध तकनीक के कारण नहीं होगा। शो युआन के उपभोग की कीमत पर वह निषिद्ध सर्जरी थोड़ी ज्यादा है। ये चेन ने इसे छुपाया नहीं, अपने कंधे उचकाए, तो अरे मैं बस जी वन को लंबा करने के लिए कुछ अमृत लेने के लिए बाहर भागा था। मैं इतनी जल्दी नहीं होना चाहता। वह मर गया। क्या आपने इसे खरीदा? बी आपने चिंता से पूछा। इसमें दस लाख युआन से अधिक का समय लगा, जिससे जीवन काल केवल दस वर्ष से भी कम हो गया। ये चेन ने असहायता से अपना सिर हिलाया। प्रत्येक दुकान में बेचा जाने वाला प्रत्येक अमृत मूल रूप से एक ही होता है, और उस प्रकार का अमृत खाने के लिए कुछ भी नहीं है, ये काम करता है। ये सही है। जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने अपनी दाढ़ी सिकोड़ ली। डेनचेन की दुकानों और स्टॉलों के आपूर्ति चैनल मूल रूप से डेनचेन के पुराने आदमी हैं।
ठीक है, यहाँ आपके लिए एक है। एक तरफ बीयू ने हरे रंग का लिंगदान निकाला, जो नीले बादल के साथ छाया हुआ था, औषधि की गंध आ रही थी, और सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि लिंगदान पर चार चमकदार दान पैटर्न थे। ये शौ युवानदान है, जो जीवन के पांच साल का पूरक हो सकता है। बी आपने ये चेन के हाथों में अमृत भर दिया। यह यह अच्छा नहीं है। ये चेन को खांसी हुई। उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि बायो देगाव से ऐसा बहुमूल्य जीवन रक्षक अमृत दिया, जो उसकी अपेक्षाओं से कहीं बढ़कर था और उसे कुछ हद तक आश्चर्यचकित कर दिया। इसे अपने पास रखो। जुगे में बूढ़े व्यक्ति ने अपनी दाढ़ी पर चिकोटी काटी, ये चेन की ओर देखा और फुसफुसाया, भविष्य में किसी को निराश मत करो। आह, दादाजी, बी आप जुगे में बूढ़े आदमी को घूरते रहे। निराश। ये चेन इस उत्पाद का मतलब अभी तक नहीं सुना है, वहां अपना सिर खुजलाना अज्ञात है। तो स्वर्ग और पृथ्वी की अंतरात्मा वह वास्तव में नहीं समझता है, जोशी लोग इस समय आक्रामक होंगे। इसके बाद ये चेन फिर से जीवन के अमृत की तलाश में नहीं गई। तीनों यहाँ दुर्लभ रूप से मिले और सड़क पर घूमते रहे। उल्लेखनीय है कि बीयू और ये चेन दोनों ने जानबूझकर जुगे के बूढ़े व्यक्ति से एक निश्चित दूरी बनाए रखी। यह अभिव्यक्ति कि मैंने इस उत्पाद को नहीं पहचाना। कोई अनुमान नहीं। जुगे का पुराना चेहरा बहुत चमकदार है। उसकी कमर पर बाघ का चाबुक वैसे ही लटका रहता है और चलते समय वह लटक जाता है। वहां से गुजरने वाला कोई भी व्यक्ति अवचेतन दृष्टि से बूढ़े व्यक्ति पर नजर डालेगा। उस दर पर यह लगभग 250 प्रतिशत थी। अंधेरी रात में डेनफू में एक शांत छोटा सा बगीचा। खून के प्यासे लोगों का खून का प्यासा हॉल रक्त पुतलियों के पास खड़ा था और धीरे से मुस्कुराया, यदि आप फिर से डेनफू आते हैं तो क्या आप बहुत भावुक हैं? डेनफू डेनचैन देर सबेर मेरे हैं। जूटोन क्रूरता से मुस्कुराया। बस कम प्रोफाइल रखें। आखिरकार आप इसके चरम पर नहीं हैं। रक्तपिपासु ताओवादी ने चेतावनी दी। भले ही जियुवेई और आत्मा का स्तर बहुत गिरा दिया गया हो, लेकिन मेरी नज़र में कोई भी काली लड़की लुओशी उल्लेख के लायक नहीं है। सुटोन की भयंकर मुस्कान चांदनी में प्रतिबिंबित हुई और भी अधिक शर्मनाक। अध्याय दो सौ सत्तानवे, दो दो सम्मेलन अगले दिन सुबह होने के ठीक बाद मूल रूप से डेंचेन की सरायों और दुकानों से लोग बाहर आ रहे थे और अब कोई भी वहां नहीं रुका। लोगों की भीड़ सड़क पर जमा हो गई और डेंचेन के केंद्र की ओर चल पड़ी। यह एक विशाल पत्थर का दरवाजा है, पत्थर के दरवाजे के पार चलते हुए, लेकिन यह एक अलग ही दृश्य है। शिमेन के अंदर अंदर एक बड़ा वृत्त है और वर्ग में सौ शून्य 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 फीट है। जब आप चारों ओर देखते हैं तो आप देखते हैं कि सभी फूल बिखरे हुए हैं, सारी खुशबू महक रही है। जब शिमेन पूरी तरह से खुला होता है तो छायाचित्र उभर कर सामने आते हैं। ये वास्तव में एक अंधेरी और भीड़ भाड़ वाली जगह है। डेनचेन वास्तव में एक बड़ी बात है। जब ये चेन ने प्रवेश किया तो दृश्य देखकर आह भरी। जल्द ही ये चेन को एक ऐसी जगह मिल गई जो न तो बहुत आगे थी और न ही बहुत पीछे, और बैठ गई। उसके बाद जू फू भी आया, दो चक्कर तक रुका और जानबूझकर ये चेन के बगल की स्थिति में बैठ गया।
क्या आप दूसरों के संदेह से नहीं डरते? ये चेन ने अपने बगल में जू फू पर नजर डाली। अब हमारे लिए एक स्वतंत्र पक्षी कौन है? सही। अगले कुछ लोगों के बारे में मैंने कहा, आप बेहतर तरीके से याद रखें, क्योंकि वे भविष्य में कीमिया मार्ग पर आपके दुश्मन हो सकते हैं। जैसे ही ये चेंदोंग ने पश्चिम की ओर देखा, जू फू फुसफुसाए। तब मैं इसे ले लूंगा। ये चेन तुरंत सीधा बैठ गया। मैंने वह नहीं देखा। जू फुयाओ ने आयोजन स्थल के प्रवेश द्वार की ओर इशारा किया। ये सुनकर ये चेन ने जू फू द्वारा बताई गई दिशा में देखा और उसकी नज़र सफ़ेद कपड़े पहने एक महिला पर टिकी। सफ़ेद कपड़े वाली महिला को देखकर ये चेन की आंखों में चमक आ गई। शायद सफ़ेद पोशाक वाली महिला इतनी अद्भुत थी, इसलिए वह लोगों के प्रवाह में बहुत ही आकर्षक थी। ये चेन उस अद्वितीय चेहरे को बहुत दूर से देख सकता था। उसके कपड़े लहरा रहे थे, उसके बाल पानी की तरह बह रहे थे और वह रेशम से रंगी हुई थी। गुआंगहुआ पूरा व्यक्ति एक साधारण परी की तरह है। वह क्यूक्सी पैलेस की युवती जू नुओयान है। जू फुयो फुसफुसाए, क्यूई, तनबाता, क्यूक्सी पैलेस बेचू में एक प्राचीन और रहस्यमय शक्ति है। किंवदंती के अनुसार क्यूक्सी पैलेस की सभी शिष्याएं महिलाएं हैं। जू फू ने धीरे से कहा, क्यूक्सी पैलेस को कम मत समझो, उसकी कीमिया जू नुओयान को तो छोड़ दो। प्रतिभा रहस्यमय लड़की के अधीन नहीं है और उसकी खेती की प्रतिभा आपके बराबर है। तो लटक रहा हूँ। जू फू के शब्दों को सुनकर ये चेन फिर से स्टार युवती जू नुओयान को देखने से खुद को रोक नहीं सकी। क्या तुमने देखा? जू फू ने फिर से आयोजन स्थल के प्रवेश द्वार की ओर इशारा किया। ये श्वेत वस्त्रधारी युवक है। वह बेचू जुआतन परिवार का युवा गुरु वेई वेंजुओ है। युवक काफी सुंदर लग रहा है। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ और दूर से वेई वेंजुओ को देखा। स्वभाव की बात करें तो वेई वेंजुओ कुछ हद तक जी यून की तरह थे। उसकी कमर पर शराब की लौकी बंधी हुई थी और उसके मुंह में एक टूथपिक था। पूरा आदमी बेलगाम और थोड़ा कड़वा लग रहा था। ठीक है, ली हाई, बेहाई परिवार के युवा मास्टर। बीहाई परिवार, मैंने वास्तव में ये सुना है। ये चेन ने अपनी ठुड्डी को छुआ और कांच के कलश की ओर देखा। वह सुंदर युशु की धारा के साथ पैदा हुआ था, लेकिन वह चीनी लौकी का एक गुच्छा ले जा रहा था। मुझे वह दिखाई नहीं देता। जू फू ने नीचे सफेद कपड़े पहने युवक की ओर इशारा किया, तलवार शहर के युवा मास्टर चेन रोनगयुन। यदि आप इसे नहीं देख सकते तो इसे देखना कठिन है। ये चेन्यू ने सफेद कपड़े पहने युवक की ओर गंभीरता से देखा। वह युवक बहुत सुंदर था, लेकिन जब वह अंदर गया तो ये चेन ने पाया कि उसने कम से कम बीस बार अपना सिर झुकाया था। मैंने जानबूझकर अपने बाल बिखेरे जैसे कि सबको बता रही हूँ, मैं सुंदर हूँ।
वह बेच्यू रक्त आत्मा परिवार का पवित्र पुत्र। जू फू ने बैंगनी बालों वाले उस युवा की ओर इशारा किया जो अभी अभी कार्यक्रम स्थल में दाखिल हुआ था। यदि आप भविष्य में उनसे मिले तो सावधान रहें, उनके पारिवारिक कौशल थोड़े बुरे हैं। वह यिन और यांग परिवार के ऋषि हैं। जू फू लोगों की भीड़ में से एक लाल बालों वाले युवक की ओर इशारा करता रहा। यदि आप भविष्य में उनसे मिले तो आपको भी सावधान रहना चाहिए। उनके परिवार की यिन और यांग तकनीक अजीब है। और वह जिंग्यू पैलेस की युवती। जू फू बैंगनी रंग की एक महिला की बात कर रहा था और वह अभी भी बहुत सुंदर थी। जैसे जैसे लोग शिमेन के बाहर आते रहे, जू फू ने भी मूल रूप से एक एक करके ये चेन का परिचय दिया। स्वाभाविक रूप से उन्होंने सीधे तौर पर उन छोटे विनम्र परिवारों की उपेक्षा की। उन्होंने जो बताया वह मूल रूप से कुछ कौशल वाले युवा कीमियागर थे। हालाँकि जू फू की शुरुआत के साथ ये चेन ज्यादा लोगों को नहीं जानता था, लेकिन अधिक ताकतों को भी जानता था। हालाँकि वह अतीत में झेनग्यांग संप्रदाय में इंटेलिजेंस पवेलियन का सदस्य था, लेकिन उसकी जानकारी तक बहुत कम पहुँच थी, मूल रूप से नानचू तक। बेचू की सेनाओं के लिए वह केवल ब्लडथर्स्टी हॉल के बारे में जानता था। अब वह वास्तव में अंतर्दृष्टिपूर्ण है, जैसे क्यूक्सी पैलेस, फोर्ज स्वॉर्ड सिटी, जुआंटियन परिवार, बेहाई परिवार या न्यांग परिवार और बेचू में जिंग्यू पैलेस। उसने इसके बारे में पहले कभी नहीं सुना था। जल्द ही उसने क्विंगयुनजोव के जियांग ताओवादी को देखा और उसके बगल में युवानजी नाम का एक युवक था। उसके बाद झेनग्यांगजोव के कैनशान ताओवादी और ली युवानयांग नाम का मूर्ख था। उसके बाद रक्तपिपासु व्यक्ति और रक्तपिपासु महल की रक्त शिष्य है। उन्हें छोड़कर निम्नलिखित आंकड़े सामने आए, मूल रूप से एक युवा पुरुष या महिला के साथ एक बूढ़ा आदमी। ये बहुत अधिक है। ये चेन ने आह भरी। सप्ताह के दिनों में कीमियागर ढूंढना और आज बहुत कुछ हासिल करना कितना कठिन है। तो दाचू को कम मत समझो। बुजुर्ग, इन कीमियागरों में असली आग नहीं होगी। देखना है स पर ये चेन जू फू को बगल में देखने के अलावा कुछ नहीं कर सका। असली आग चीनी गोभी नहीं है। जू फू ने हल्के से अपनी दाढ़ी खुजलाई। इन कीमियागरों में से 60 प्रतिशत से अधिक जमीनी आग है और लगभग 30 प्रतिशत अजीब जानवरों की आग है। उनमें से केवल आधे से भी कम उनके शरीर में है। ये वास्तविक आग है। सो है। ये चेन ने उसकी ठुड्डी महसूस की और प्रवेश द्वार की ओर देखना जारी रखा। उन्होंने दक्षिणी चू और दक्षिणी जिंजियांग में क्यूई परिवार, बेचुआन में वांग परिवार और जिशु सीटू परिवार के कीमियागरों को देखा। हालाँकि जब उन्होंने डोंग्यू शांगगुआन के परिवार को आते देखा तो उनकी अभिव्यक्ति अचानक थोड़ी अजीब हो गई। डोंग्यू में शांगयू की कीमियागर एक मध्यम आयु वर्ग की खूबसूरत महिला थी और वह काले कपड़े में एक युवक को ले जा रही थी। काले कपड़े पहने युवक के अलावा उसके बगल में एक जवान लड़की भी थी। हालाँकि दूर ये चेन ने एक नज़र में पहचान लिया कि यह कौन है। क्या वह शांगगुआन युए नहीं था जिसे झाओ गुओ के मिशन पर रहते हुए एक साथ पकड़ लिया गया था? ये चेन खांसने के अलावा कुछ नहीं कर सकी और कीमिया भट्टी का दृश्य बहुत सुगंधित होने के अलावा कुछ नहीं कर सका।
क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? जब ये चेन ने अपनी भौहें रगड़ी तो खूबसूरत महिला की आवाज़ आई, बीयू धीरे से आई और मुस्कुराते हुए ये चेन की ओर देखा। बस बैठो, यहाँ आओ, मैं यहाँ बैठता हूँ। जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने बीयू को सीधे ये चेन के बगल वाली सीट पर दबा दिया और फिर जानबूझकर ये चेन और जूफू के बीच बैठ गया और उसे सचेत रूप से पकड़ लिया। मेज पर रखा एक स्पिरिट फल उठाया और मुँह में भर लिया। सीनियर जुगे, आओ और डू डैन सम्मेलन देखो। जूफू मुस्कुराया और जुगे के बूढ़े आदमी के लिए शराब का एक गिलास डाला। मैं वहाँ जाऊँगा जहाँ ये जीवंत है। जुगे का बूढ़ा आदमी असभ्य था। उसने एक गिलास शराब पी और फिर भी अपने बगल में ये चेन को देखता रहा। मैंने कहा, क्या आप वहाँ थोड़ा सा हिल सकते हैं? निचोड़े, चाल नहीं। ये चेन ने केवल लिंगुओं को देखा। यदि आप नहीं हिलते तो आपको हिलना होगा। जुगे के बूढ़े आदमी ने अपनी पीठ झुकाई, ये चेन को बियो की तरफ़ दबाया, वह बस अंदर घुस गया। इस निचोड़ ने बस ये चेन को बियो के साथ निचोड़ दिया। तुम्हें एक शरीर से दूसरे शरीर में जाना होगा। यहाँ बीयू जुगे के बूढ़े आदमी को जानती थी और उसकी अभिव्यक्ति अचानक अजीब हो गई। मैं तुम्हें निचोड़ने दूँगा, मैं तुम्हें निचोड़ने दूँगा। ये चेन को जाहिरा तौर पर बीयू का असामान्य आकार नहीं मिला और वह बेशर्म था। उसकी तारांकन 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 पटक दी और जुगे से बूढ़े आदमी को वापस निचोड़ लिया। अरे, तुम छोटे खरगोश। जुगे में बूढ़े व्यक्ति ने तुरंत अपनी आस्तीनें ऊपर कर ली और उसके नितंब फिर से झुक गए। आप अमर हैं, लेकिन आपकी तारांकन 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 काफ़ी बड़ी है। ये चेन भी उत्साहित था, उसने अपनी आस्तीनें ऊपर कर ली और उसके नितंब ऊँचे हो गए। यह अभी भी भीड़ है, लेकिन मैं फिर से पादने जा रहा हूँ। तुम तारांकन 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 पाद पाद। अध्याय दो सौ अट्ठानवे, अजीब अगला दृश्य असाधारण है। ये चेन और जुगे का बूढ़ा आदमी वास्तव में चेहराहीन और त्वचाहीन है और उनके नितंब ऊपर नीचे हो रहे हैं और पास से गुजरने वाले लोग अजीब रंग दिखाने से नहीं रोक सकते। जूफू को एक तरफ़ देखते हुए उसने अपना सिर घुमाया और अपनी भौहें इस नज़र से रगड़ी कि मुझे कुतिया के भावों का पता नहीं चल रहा है। दूसरी तरफ़ बायू को देखते हुए अभिव्यक्ति काफ़ी शर्मनाक थी क्योंकि जुगे का बूढ़ा आदमी ये चेन को निचोड़ता रहा और ये चेन के शरीर को लगातार अपने ऊपर झुका रहने दिया। न जाने कब दोनों सिर पीते पीते यहीं रुक गए। किसने सोचा होगा कि जो दो सामान अभी भी लड़ाई में थे, वे अब दोनों के लिए बेहतर होंगे। लड़के, डू डैन सम्मेलन समाप्त होने की प्रतीक्षा करें, हम मत जाओ। बूढ़ी माँ का इंतज़ार किए बिना जुगे को खत्म करने के लिए ये चेन ने उसे मौके पर ही रोक दिया, ये जानते हुए कि जुगे का बूढ़ा आदमी उसे कहीं और परेशानी में ले जाएगा। अरे, मेरा काम अभी खत्म नहीं हुआ है, मैं वैसे भी नहीं जाऊँगा। ये चेन ने सीधे अपना सिर घुमाया। अतीत में एक छोटा सा प्रकरण, विशाल आयोजन स्थल में लोग मूल रूप से बैठे थे। सबसे ऊपर डैन चेन बैठे थे। उसके बाईं और दाईं ओर चार सफ़ेद बालों वाले बूढ़े आदमी थे। वे डैन सिटी के नौ प्लेटफार्मों पर बुज़ुर्ग थे, हालाँकि वे सामान्य दादा दादी की तरह दिखते थे। लेकिन हर कोई जानता है कि उनमें से कुछ शीर्ष बमवर्षक हैं।
जल्द ही सफ़ेद वस्त्र पहने एक बूढ़ा आदमी उठा और हँसते हुए ऊँचे मंच पर चढ़ गया। सभी दाव मित्रों को उनके प्रकाश के लिए धन्यवाद, डैन चेंग ने उन्हें यहाँ धन्यवाद दिया। इसलिए कहने के लिए बहुत कुछ नहीं है, जिन्होंने डू डैन में भाग लिया, वे लॉटरी में आए। ऐसा कहा गया कि विशाल आयोजन स्थल से सभी दिशाओं में लोग खड़े थे, सभी युवा कीमियागर थे। ये कहने के लिए कि उनकी शक्ल वाकई अद्भुत है, एक आदमी के हाथ में फोल्डिंग पंखा है और वे सभी मनमोहक हैं। उतरने की मुद्रा को सुंदर कहा जाता है और स्त्रियों की मुद्रा भी सुंदर होती है। आसमान में उड़ना। इधर, जैसे ही ये चेन ने आह भरी, टेबल सीट से उछल गई, सिवाय इसके कि उतरने की मुद्रा झुकी हुई नहीं थी और लगभग एक कुत्ता ज़मीन पर लगा हुआ था। ये चेन के ज़मीन पर उतरने पर किसी का ध्यान नहीं गया। ये भी अपने बारे में बहुत अच्छा महसूस करते हैं। उन्होंने इस पर नज़र डाली और पाया कि डू डैन में ठीक 400 युवा कीमियागर भाग ले रहे थे, लेकिन उन्मूलन के इस दौर के बाद 200 बचे रहेंगे और प्रतियोगिता और भी अधिक क्रूर होगी। आओ, एक टीम में शामिल हो जाओ। ये चेन चल रहा था, नीली पोशाक में एक युवा लड़की जानबूझकर उसके सामने आ गई और ध्यान से देखा, क्या ये डैन चेन की दूसरी प्रशिक्षु लुओशी नहीं थी? तुमने कल अलविदा क्यों नहीं कहा? रुकने के तुरंत बाद लुओशी ने छोटे मुँह से ये चेन की ओर देखा। आँख बंद करके मैं पेशाब करने जा रहा हूँ। ये चेन को खांसी हुई। धोखा। ठीक है, मैं खरीदारी कर रहा हूँ। लुओशी की बड़ी आँखों को देखते हुए ये चेन वास्तव में उसे अब और उत्तेजित नहीं करना चाहता था। आप मेरे लिए कुछ क्यों नहीं खरीदते? मैं मोलभाव करने में आपकी मदद करूँगा। लुओशी मुस्कुराया। अगली बार अगली बार मैं तुम्हें फोन करूँगा। ये चेन ने गंभीरता से कहा और वास्तव में इस छोटी लड़की को बुलाने पर पछतावा हुआ। वह डैन चेन की प्रशिक्षु है। यदि आप मोल भाव करते हैं तो आप बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं। जल्द ही 400 कीमियागरों ने अपनी संख्या निकाल ली। सम्मेलन कक्ष के केंद्र में कीमिया के लिए उपयोग की जाने वाली 400 पत्थर की मेजें हैं। प्रत्येक संख्या में एक संगत कीमिया तालिका होती है और यह सीधे संख्या को स्थापित करने के लिए पर्याप्त है। प्रत्येक कीमिया टेबल ने डेनफेंग और कीमिया सामग्री पहले से तैयार कर ली है। सत्तानवे। ये चेन ने एक नंबर प्लेट पकड़ी, इच्छानुसार देखा और सीधे सत्तानवे पर कीमिया स्टेशन पर चला गया। जब वह कीमिया मंच पर आया तो ये चेन मदद नहीं कर सका, लेकिन चारों ओर देखा। वास्तव में यह मत कहिए कि बाएँ और दाएँ पक्ष के लोगों को पहले जू फू द्वारा पेश किया गया था। बाईं ओर उत्तरी चू किक्सी पैलेस की बेटी जू नुयान है और दाईं ओर बे चुक्सुआन तियान परिवार के मास्टर वेई वेंजुओ हैं, जिन्होंने उनसे अपनी आँखें छीन ली। फिर से सामने की ओर देखने पर ये बेहाई परिवार का युवा मास्टर ली बेई था और पीछे की ओर देखने पर ये बेचू के तलवार शहर के मास्टर चेन रोंगयुन थे। यह एक संयोग है। ये चेन को खांसी हुई और उसने कीमिया टेबल से डैन फैन को उठाया। कीमिया से पहले डैन फैन को देखने के लिए तीन मिनट का समय था।
बहन नोयान, मैंने तुम्हें नहीं देखा है कुछ मिनटों के लिए, और आप फिर से सुंदर हो जाएँगे। ये चेन के बाईं ओर की वेई वेंजुओ ने ऊपर देखते हुए और ये चेन के बाईं ओर स्टार पुजारी जू नुओयान पर नज़र डालने के लिए अपना सिर झुकाते हुए बात की। मैंने अभी यूलिंग पानी की एक बोतल पी है, मेरी कमर खराब नहीं है, मेरे पैर दर्द नहीं कर रहे हैं, और मेरा दिल नहीं धड़क रहा है। आप कहते हैं कि यह जादुई है। जू नुओयान ने डैन फैन को उसके हाथों में देखते हुए लापरवाही से उत्तर दिया। सात, मैंने कहा, हमेशा इस तरह बात करना उबाऊ है। देखो, फिर गलतफहमी, लोग तुमसे बात ही नहीं करना चाहते। ये ली ने कहा कि गिलास उसके पीछे है, लेकिन वह तेज़ी से आगे बढ़ा। उन्होंने डैन फैन को पढ़ना समाप्त कर लिया था और कीमिया के लिए सामग्री की सूची ले रहे थे। आपको फूलों का एक गुच्छा खरीदना चाहिए, लेकिन बेशर्म भावना भी। ये चेन के सामने चेन रोंगयुन ने खरबूजे के सिर के ऊपर से उड़ान भरी और फिर जू नुओयान की ओर आँख मारते हुए उसके बालों पर चुटकी काटना नहीं भूला। मैं तुम्हें स्वर्ग में ले चलता हूँ। आप चारों ने मुझसे ऐसा कहा जैसे कि आप एक दूसरे को लंबे समय से जानते हो, शायद वे एक समूह थे। केंद्र के मध्य में खड़े होकर ये चेन ने अपने मुँह के कोनों को एक से अधिक बार फाड़ दिया है। एक बर्फ साफ और जेद युवती और छिपे हुए परिवार के तीन स्वामी चंचलता की तरह बोलते हैं। सबसे कष्टप्रद बात यह है कि चेन रोंगयुन ये जानते हुए कि आप सुंदर दिखते हैं, आपको अपना सिर हिलाने के लिए एक शब्द भी कहने और अपने बालों को चिकोटी काटने के लिए एक शब्द भी कहने की जरूरत नहीं है। कीमिया शुरू। जैसे ही चारों बातें कर रहे थे, मंच पर मौजूद सफेद बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति बोला, उछाल, उछाल, उछाल। जैसे ही सफेद बालों वाले बूढ़े व्यक्ति के शब्द गिरे, उसे कार्यक्रम स्थल से आग की लपटों की आवाज सुनाई दी। यदि आप इसे ऊपर से देखते हैं तो ये तस्वीर वास्तव में बहुत खूबसूरत है, जिसमें एक फूल की तरह सभी प्रकार की लपटें जल रही हैं। यहाँ ये चेन ने चारों ओर नजर डाली और पाया कि जू नुओयान और वेई वेंजुओ सभी असली आग थे, एक बैंगनी, एक गहरा सियान, एक लाल और एक गहरा सुनहरा। ये सचमुच बहुत बड़ी बात है। ये चेन ने आह भरी और अपनी सुनहरी परी अग्नि का बलिदान देते हुए डेनफैन को भी नीचे गिरा दिया। तंबाकू से होने वाली बीमारी। ये चेन के बलिदान की लपटें देखकर चौकड़ी के सभी दर्शकों की निगाहें टिक गईं। डेन चेन, उसकी असली आग थोड़ी अजीब है। वह काली निकली। ऊँचे आसन पर एक बुजुर्ग ने अपनी दाढ़ी जमा ली। ये वास्तव में अजीब है। डैन चेन हल्के से मुस्कुराए। हाल ही में क्या हुआ? हेंग यूयजोब ये चेन में एक सुनहरी असली आग है। ये नकाबपोश युवक एक काली असली आग दिखाता है, चाहे वह सुनहरी हो या काली, पहले कभी नहीं देखी गई। तुम्हारी लौ इतनी काली क्यों है? यहाँ वे वेंझो, जो ये चेन के सबसे करीब थे, ने ये चेन की परी आग को एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ देखा। यह एक लंबी कहानी है, ये चेन ने आग पर काबू पाते हुए कहा। वह तेज हवा के साथ एक अंधेरी रात थी और मैं बिना किसी दिखावे के सड़क पर अचानक चल पड़ा। नीमा, चौंको मत, वे वेंजुओ ने कहा, मैंने लाओजी को लगभग डरा दिया है। कोई बात नहीं, उसकी बात मत सुनो, मुझे ये रोमांचकारी एहसास पसंद है।
चेन रोंगयुन ने उसके सामने अपना सिर घुमाया और बुआजी का सिर फड़फड़ा रहा था और फिर वह अपने बालों को सिकुड़ना नहीं भूला। बोलो और बात करो, अपना सिर मत हिलाओ और मुद्दा बनाओ। आप इसे नहीं समझते, इसे स्वभाव कहते हैं। आप स्वभाव को नहीं समझते। ऐसा कहने के साथ चेन रोंगयुन ने फिर से अपना सिर झुकाया और फिर वह अपने बालों को सिकुड़ना भूल गई। इसमें कुछ भी गलत नहीं था। बूढ़े आदमी को देखो, उसके बाल खोलने का समय आ गया है। वेई वेंझुओ ने गंभीर भाव से कहा, ऐसा नहीं है कि मैंने इसे नहीं हटाया है। ली यान ने भी हस्तक्षेप किया, फिर जू नुओयान पर नजर डालना नहीं भूले। तो क्या, ठीक है, मेरे क्यूक्सी पैलेस की ओर मत भागो। एक्स यू नुओयान ने कंधे उचकाए, नहीं तो अगली बार मैं तुम्हारे बाल नोच लूंगा। अध्याय दो सौ निन्यानवे, अग्रिम गुंजन। जैसे ही जू नुओयान के शब्द गिरे, एक दिशा से गूंज उठी और किसी ने पहले ही अमृत को परिष्कृत कर दिया था। दूर से देखने पर अमृत निकालने वाली पहली महिला रहस्यमयी लड़की थी और तुरंत चीख निकल गई। ये केवल तीन मिनट है। ये बहुत तेज है। वह डैन चेन का प्रशिक्षु है, लेकिन यह इतना आसान नहीं है। ऐसा लगता है कि आज फिर से उसका अपना घर है और वह पिछले दो दो सम्मेलन में प्रथम थी। गुंजन जुआन नू के बाद किसी ने उस रक्तपिपासु महल की रक्तपुतली अमृत को परिष्कृत किया। ब्लडलस्ट पैलेस में इतना युवा कीमियागर कब आया, मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा। यह एक नया कीमियागर हो सकता है, लेकिन ये थोड़ा खास दिखता है। जुआन नू के बाद अमृत बनाना आसान नहीं है। चर्चा के दौरान जुए टोंग फिर से मुस्कुराया, सफेद दांत उजागर किए और मुस्कान डरावनी थी। गुंजन रक्त पुतली के आधे मिनट से भी कम समय के बाद रक्तात्मा परिवार के बैंगनी बालों वाले युवक ने अमृत को परिष्कृत किया। गुंजन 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 ब्लड स्पिरिट फैमिली के बैंगनी बालों वाले युवाओं के बाद कार्यक्रम स्थल में एक श्रृंखलाबद्ध प्रतिक्रिया हुई और एक के बाद एक भिनभिनाहट की आवाजें आने लगीं। झेंग यांग संप्रदाय के ली यांग यांग, किंग युनजोन के युवानजी, रक्तात्मा परिवार और यिन और यांग परिवार के कीमियागर सभी ने अमृत को परिष्कृत किया, यहां तक कि लुओशी की छोटी लड़की भी सबसे पहले आगे बढ़ी। गुंजन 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 ये चार गुंजन ध्वनियां क्रमिक रूप से ये चेन, किक्सी महोत्सव की युवती जू नोयान, बेहाई परिवार के स्वामी ली रोंग, उत्तरी चुकास तलवार शहर के स्वामी चेन रोंगयुन और जुआनटियन परिवार के स्वामी के आसपास हैं। वेई वेंजुओ परिष्कृत अमृत मैजा बीच में ये चेन शांत नहीं थी, इतनी जल्दी क्यों, मेरे लिए रुको। सच में मत कहो, ये चेन ने ये कहा। वे चारों सचमुच आए और ये चेन को पूरे घेरे में घेर लिया। ये काली लौ सचमुच अच्छी है। वेई वेंझुओ ने उसकी ठुड्डी को छुआ। तुम्हारे मेलेनिन की तुलना में मुझे कैसा लगता है कि मेरी असली आग एक मजाक की तरह है।
ली यान ने भी उसकी ठुड्डी को छूते हुए कहा, मैंने इतना सुंदर लड़का कभी नहीं देखा, यह अवैज्ञानिक है। चेन रोंगयुन का सिर फड़फड़ा रहा था और उसके बाल बिखरे हुए थे, फिर भी उसका सिग्नेचर एक्शन था। अच्छा, क्या तुम लोग कहीं और चलना चाहते हो? ये चेन को खांसी हुई और वे चारों उसे चारों ओर लपेटते हुए इस तरह खड़े हो गए। उन्हें बस इतना पता था कि वे उसकी असली आग देख रहे थे, और जो लोग नहीं जानते थे कि क्या लौटना है, क्या आपको लगता है कि वे उसे पीटने जा रहे हैं? तुम अपना बनाओ, हमें परेशान मत करो। आप इसे इस तरह से देखें, क्या मैं अभ्यास जारी रख सकता हूँ? नहीं तो मेरी बहन तुम्हें एक खूबसूरत औरत से मिलवाएगी। जू नुओयान ने अपनी आंखें झपकाईं और ये चेन की ओर देखा। क्यूक्सी पैलेस में मेरी सभी महिला शिष्याएं परियों की तरह हैं। ये सुनने के बाद ली यान, चेन रोंगयुन और वेई वेंजुओ सभी ने अवचेतन रूप से अपने चेहरे ढक लिए और ऐसा लगा कि उन्हें जू नुओयान द्वारा किक्सी पैलेस में नहीं ले जाया गया था और उन्हें किक्सी पैलेस में नहीं पीटा गया था। ये चेन ने तीन लोगों पर नजर डाली और फिर जू नुओयान की ओर देखा, नहीं तो मैं तुम्हें एक सुंदर लड़के से मिलवाऊंगी। मेरे पास हेंग यूयुजोंग से भी ज्यादा है। काटो, इसे नीचे मत खींचो। जू नुओयान ने बस ये चेन की परी की आग पर अपनी नजरें गड़ा दी। पास से गुजरते हुए लुओ शी ने इस तरफ नजर डाली और ये चेन के चारों ओर चार लोगों को देखा, मदद नहीं कर सके लेकिन पास आए और उसके सिर में देखा, आप क्या देख रहे हैं? सिर्फ वही नहीं, बल्कि डैन खत्म करने के बाद वहां से गुजर रहे कई लोग भी अवचेतन रूप से एक साथ आ गए और एक या दो नहीं एक साथ। तीन परतों के अंदर और तीन परतों ने ये चेन के पत्थर के मंच को कसकर घेर लिया। सबसे हास्यास्पद बात तो यह है कि कुछ लोग एक साथ आए, इस पर अचंभित हुए, उस पर अचंभित हुए और उन्हें पता ही नहीं चला कि वे यहाँ क्या कर रहे हैं। कुआं सीट पर बैठे बूढ़े जुगे आदमी ने ये देखा और अपना सिर खुजलाने से नहीं रोक सका। न केवल वह, बल्कि कार्यक्रम स्थल पर मौजूद हजारों लोग भी इस ओर ही देख रहे थे। आपको पता होना चाहिए कि जो लोग अमृत को परिष्कृत करते हैं उन्हें अमृत की जांच करने के लिए अपने अमृत को मंच पर ले जाना होगा और पदोन्नति के लिए पास पास करना होगा। अब अच्छा है, अमृत को परिष्कृत करने वाले लोगों का एक समूह अमृत की जांच करने नहीं गया। इसके बजाय वे ये चेन में एकत्र हुए। और तो और, बहुत से लोग नहीं जानते कि जब वे एक साथ आएंगे तो यहाँ क्या करना है। यहाँ ये चेन की अभिव्यक्ति सबसे रोमांचक है। अब उसे लगा कि वह एक बंदर की तरह है और उसके आसपास के लोग बंदर को देखने के लिए दौड़ पड़े। यदि वे तरबूज के टुकड़े के साथ उनके साथ होते तो दृश्य अधिक सटीक होता। हालांकि ये पता चला है कि वह थोड़ा आत्ममुग्ध था। वास्तव में आसपास बहुत सारे लोग थे और अज्ञात लोग अभी भी अल्पमत में थे।
उनमें से अधिकांश, जैसे ली यान, ये चेन के ही यान से मिलने के लिए यहाँ खड़े थे। आपको पता होना चाहिए कि कीमियागर के लिए असली आग का होना कितना महत्वपूर्ण है। दचू के लिए काली लौ की लौ ही एकमात्र है, जो स्वाभाविक रूप से कई कीमियागरों का ध्यान आकर्षित करेगी। डैन से बाहर, जैसे ही भीड़ दहाड़ने लगी, ये चेंदन की भट्टी से उड़ता हुआ एक अमृत उसके हाथ में आ गया। अमृत प्राप्त करने के बाद, ये चेन ने अपने आसपास के लोगों पर नजर डाली और अपने बाल सिकोड़ने के अलावा कुछ नहीं कर सका। उन्होंने शालीनता से कहा, निस्संदेह, मैं थोड़ा सुंदर दिखता हूँ, लेकिन हालाँकि इससे पहले कि वह बोलना समाप्त करता, लोगों का एक समूह तितर बितर हो गया और प्रत्येक ने उसे मूर्ख की तरह देखा। काटना। ये चेन ने इसे हल्के में नहीं लिया और पता चला कि चेन रोनरियुन ने चालाकी से अपने बल हिलाए और दंडनताई की ओर चल दिया। वह एक सौ छिहत्तरवां शोधन अमृत है। यदि परिष्कृत अमृत परीक्षण में उत्तीर्ण हो जाता है, तब भी इसका मतलब है कि वह सेमीफाइनल में प्रवेश कर सकता है। यहाँ डैन एक सफेद बालों वाली सुंदरी थी। उसने सबसे पहले ये चेन के हाथों में अमृत को देखा और फिर सिर हिलाते हुए ये चेन को देखा, फिर अमृत लिया और मुस्कुराया, पास। धन्यवाद वरिष्ठ। ये चेन मुस्कुराया और चला गया। आपकी काली सूजन पर बहुत ध्यान दिया जा रहा है। लुओ शी एक योगिनी की तरह भागी। कोई बात नहीं। ये चेंगना को खांसी हुई, ये जानते हुए कि ये दर्शकों को उत्तेजित करेगा और उसे परी की आग को वास्तविक आग का एक सामान्य रंग बनाना चाहिए और बंदरों जैसे लोगों से घिरा नहीं होना चाहिए। मुझे उम्मीद नहीं थी कि रक्तपुतली इतनी शक्तिशाली होगी। जब लुओ चेन ने अपनी भौहें रगड़ी तो लुओ शी ने जानबूझकर या अनजाने में कुछ कहा। रक्त पुतलियों की बात करते हुए ये चेन इसे देखने से खुद को नहीं रोक सका। जुबान नू के बाद रक्त पुतली अमृत को परिष्कृत करने वाली दूसरी है। अमृत की इन प्रतिभाओं ने दर्शकों को चौंका दिया। दोनों के बीच 20 या अधिक लोगों ने अमृत का अभ्यास किया। रुकना, एल्डर वाइट ने आक्रोशपूर्वक कहा, जिन्होंने अमृत को परिष्कृत नहीं किया है वे अब कीमिया तालिका से बाहर निकल सकते हैं। जैसे ही यह टिप्पणी सामने आई, उन कीमियागरों ने जो अभी भी कीमिया तेज कर रहे थे, चुपचाप अपना सिर हिलाया और कुछ जो अभी भी कीमिया पर काम कर रहे थे, सीधे रुक गए, फिर कीमिया भट्टी बंद कर दी और कीमिया टेबल से बाहर चले गए। जो लोग आगे बढ़ते हैं वे लॉटरी की ओर आकर्षित होते हैं। बुजुर्ग सफेद बालों वाला फिर बोला। जल्द ही जुआन नू सबसे पहले ऊपर चला गया, उसके बाद रक्त की पुतली आई, जिसे हु फिर के क्रम में खींचा गया था। इसने नॉकआउट मैच में अमृत का काम किया। तुम बुरी तरह हारोगे। इससे पहले कि हुआन नू मंच पर कदम रखती, उसने अपने पीछे रक्त विद्यार्थियों की हंसी सुनी। क्या आप निश्चित हैं कि आप ये कर सकते हैं? जुआन नू के होंठ थोड़े हल्के हो गए, उसके शब्द उदासीन थे और उसे अपने स्वर पर पूरा भरोसा था। गुंजन गुंजन। जुएटोंग ने बात नहीं की, लेकिन बस फिर से मुस्कुराया, सफेद दांत दिखाते हुए। मुस्कान हमेशा की तरह डरावनी थी। क्या आप कह सकते हैं कि यह लड़का मध्य फाइनल तक आगे बढ़ सकता है? सीट पर जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने शराब पीते हुए ये चेन पर नजर डाली। मैंने उसकी ताकत देखी है, लेकिन ये कीमिया।
मैं वास्तव में यह नहीं जानता। जू फू ने अपना सिर हिलाया। वह एरवन लिंगदान बना सकता है, लेकिन मुझे नहीं पता कि क्या ये गति बनी रह सकती है। इसे प्रचारित या शर्मनाक नहीं किया जा सकता। आखिरकार उसने कीमिया बहुत कम समय में नहीं सीखी है। बी यू ने फुसफुसा कर मुस्कुराया। अध्याय 300, कैसा संयोग है। तीनों ने बात की। ये चेन 36 के नंबर के साथ कीमिया टेबल पर पहुंच गया था। बस स्थिर खड़े होकर उसने बगलों की ओर देखा। इस बार ये जू नुयान, लियांग, वेई वेंझू और चेन रोनरियुन नहीं थे जो दोनों पक्षों से लड़े थे, बल्कि बेवकूफली झेंगयांग और किंग यूजोंग युवानजी थे। क्या संयोग है। युआनजी बुरी तरह मुस्कुराया। अपने गुण को मत देखो। ली युयांग ने व्यंग्य किया। मैं तुम्हें नहीं बता रहा हूँ, तुम दोनों की तरह मूर्ख, मैं अकेले ही उनमें से दस से लड़ सकता हूँ। ये चेन ने अपने कान झटकते हुए कहा, तो हाँ, लाओ तजू के सामने टेढ़े मत बनो, बस कहो कि तुम पिटना चाहते हो। बुरा नहीं जब तुम रोते हो। दोनों ने ठहाका लगाया। मूर्ख। ये चेन ने सीधे तौर पर उन दोनों को नजरअंदाज कर दिया और डैन फैंग को ध्यान से देखने के लिए ले गए थे। इस बार हुलिंग डैन, जो दो पैटर्न में बनाया गया है, एक प्रकार का अमृत है जिसका उपयोग खाने के बाद आध्यात्मिक शक्ति को फिर से भरने के लिए किया जा सकता है। नॉकआउट की तरह उन्होंने इस लिंगदान को कभी परिष्कृत नहीं किया है, लेकिन समस्या बहुत बड़ी नहीं है। जल्द ही सफेद बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने कीमिया शुरू करने का आदेश दिया। उछाल उछाल। ये चेन के बाईं और दाईं ओर ली युवानयांग और युआन जी ने अपनी अपनी लपटों का बलिदान दिया, जो सच्ची आग भी है। हालांकि दो लोगों की ताकत कंजूस नहीं है, लेकिन कीमिया वास्तव में छिपी नहीं है। लौ को चरम तक नियंत्रित किया जाता है, जड़ी बूटियों का एक पौधा लगाया जाता है, और सब कुछ व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ रहा है। मैं आप दोनों को कम आंकता हूँ। ये चेन ने अपनी निगाहें हटा ली, फिर अमरता की अग्नि अर्पित की और कीमिया भट्टी में घुस गए। फिर उसने सावधानी से आग की लपटों को नियंत्रित करते हुए उसमें स्प्रेड घास का एक पौधा गिरा दिया। क्योंकि कीमिया के लिए केवल तीन सामरियां हैं, राव उससे डरते हैं। यदि वह सारी बर्बादी के बाद अमृत को पुनः पूरा नहीं करता है, तो वह आग में जल जाएगा। उनकी तरह 200 कीमिया गुरु भी शांत और ऊर्जावान तरीके से कीमिया का अभ्यास करने लगे। नॉकआउट राउंड की तरह इस प्रमोशन राउंड में भी कोटा प्रतिबंध है। अमृत को शीर्ष सौ में परिष्कृत किया जाना चाहिए और यह निर्धारित समय से अधिक नहीं होना चाहिए, अन्यथा इसे सीधे बाहर कर दिया जाएगा। ऊंचे मंच पर डैन चेन ने नीचे कीमिया को देखा और मुस्कुराने से खुद को नहीं रोक सका और अपनी दाढ़ी दबा ली। ये छोटे लोग कीमिया का भविष्य हैं। डैन चैन, तुम्हें क्या लगता है इस बार अमृत को परिष्कृत करने वाला पहला व्यक्ति कौन होगा? एक तरफ सफेद कपड़े पहने एक बूढ़े आदमी ने अपनी दाढ़ी को हल्के से रगड़ा। ये या तो जुआन नू है, ये रक्त पुतली है। डैन चेन ने एक पल के लिए कराहते हुए कहा, नॉकआउट मैच में मैंने उस रक्त पुतली पर करीब से ध्यान दिया। उम्मीद है कि जुआन नू फिर से बढ़त ले सकता है। मैं नहीं चाहता कि वान डैन बाओडियान ब्लडल्स्ट के हाथों में पड़ जाए। महल जैसे ही उन्होंने ऐसा किया, पूरे आयोजन स्थल में एक के बाद एक चर्चा होने लगी। इस बात पर चर्चा होने लगी कि अमृत बनाने वाला पहला व्यक्ति कौन था। मुझे लगता है कि हुअन्नू डैन चेन का एकमात्र शिष्य है। ये वही होगा। मुझे लगता है कि रक्त पुतली भी संभव है। कीमिया तकनीक कोई साधारण कौशल नहीं है। मतलब जुआन नू और जू टोन के बीच मुठभेड़। गुंजन चौकड़ी के बीच नीचे से आहट हुई और सबकी निगाहें अतीत पर टिक गईं। इसे देखो, मुझे ये कहने दो। ये हुआन्नू होना चाहिए। इसमें केवल पाँच मिनट लगे, क्या यह इतनी जल्दी होना चाहिए? गुंजन, बहस खत्म नहीं हुई थी कि एक और चर्चा शुरू हो गई। जब सभी ने इसे देखा तो ब्लडथर्स्टी हॉल के रक्त शिष्य ने अपने हाथों में एक लाल रंग का अमृत ले लिया था और मुस्कान अभी भी थोड़ी डरावनी लग रही थी। गुंजन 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 गुंजन। रक्त पुतली के बाद सभी दिशाओं से आवाजें आईं। डेनचेंग में लुओ शी, किक्सी पैलेस में जू नुयान, बेहाई परिवार में ली युआन, फाउंड्री स्वॉर्ड सिटी में चेन रोंगयुन, जुआनटियन परिवार में वेई वेंजुओ, शानगुआन परिवार, सीटू परिवार, दक्षिण झिंजियांग क्यूई परिवार और बेचुआन राजा परिवार के रसायनज्ञों ने भी अमृत को परिष्कृत किया। इस दृश्य में ये चेन आहें भरने से खुद को नहीं रोक सकी। ये वास्तव में डू डैन सम्मेलन में एक क्रूर भूमिका है। गुंजन गुंजन। जल्द ही उसके बाएं और दाएं से एक के बाद एक दो आवाजें आईं। ली युवानयांग और युआनजी ने अपने अमृत को परिष्कृत नहीं किया। ये देखकर ये चेन ने सीधे दो रुई निकाली और अपने दोनों कान बंद कर लिए, क्योंकि वह जानता था कि दो कुतिया, ली युवानयांग और युआनजी, जिन्होंने सबसे पहले अमृत निकाला था, उसका उपहास करेंगे। वह अभी भी बहुत दूरदर्शी था। हालांकि उसने अपने कान बंद कर लिए थे, फिर भी वह देख सकता था कि वे दोनों उसे चंचलता से देख रहे थे। जल्द ही दोनों चले गए। डैन से बाहर दोनों के चले जाने के कुछ समय बाद ये चेन ने कीमिया भट्टी की एक तस्वीर ली और फिर उसने हिलते हुए अमृत को अपने हाथों में ले लिया, कीमिया भट्टी को इकट्ठा किया और दूर चला गया। छियालीस सीट पर बैठा बूढ़ा जुगे अपनी दाढ़ी पर चिकोटी काटने से खुद को नहीं रोक सका। ये गति ठीक है। ऐसा लगता है कि इन दिनों उसकी कीमिया में बहुत सुधार हुआ है। जू फू मुस्कुराया, उसकी आंखें राहत से भर गईं। उनकी कीमिया प्रतिभा साधना कौशल में कमजोर नहीं है। बी यू ने मुस्कुराते हुए फुसफुसाया और मुस्कुराहट थोड़ी जटिल थी, यानी वह युवक जिसे एक बार नीची नजर से देखा गया था और उसने फिर से उसकी चौंकाने वाली निचली रेखा को चुनौती दी। सिस्टर बीयू, जैसे ही तीनों बात कर रहे थे, एक धीमी आवाज आई और सफेद पोशाक पहने शानगुआन युए दौड़कर आया। युए, डू डैन से भी मिलने आओ। बी यू मुस्कुराए और उसके बगल वाली सीट को थपथपाया। मैं अपने चाचा के साथ आया था। बीयू के बगल में बैठे शानगुआन युए का स्वागत किया गया और फिर वह अपने बगल में बूढ़े जुगे और जू फू को देखकर मुस्कुराया। दो बूढ़े आदमी, तुम लोग फिर से सुंदर हो। इतना ही। जू फू और कुछ नहीं बल्कि जुगे यू था जिसने शानगुआन युए के शब्द सुने और अपने बाल सिकोड़ लिए। शानगुआन युए ने सीधे सामान को नजरअंदाज कर दिया, लेकिन सिर्फ सिर झुकाए जू फू को देखा।
बुजुर्ग, मैं हिंगयुए जोन गया हूँ, लेकिन जेड गल ने पहाड़ को सील कर दिया है। क्या आप जानते हैं क्यों और क्यों? फैन शान जू फू ने भौहें उठाई और शांगुआन युए की ओर अस्थायी रूप से देखा। आप हिंगयू कब गए? मैंने आपको नहीं देखा। कल सुबह। ठीक है, कल दोपहर होनी चाहिए। कोई आश्चर्य नहीं। जू फू ने सिर हिलाया और वह और ये चेन शांगुआन युए से तारांकन तारांकन घंटे पहले सुबह पहुंचे। यूनफेंग पहाड़ और ये चेन को क्यों बंद कर रहा है? वह कैसा है? शांगुआन युए ने भी अपनी आंखें झपकाईं और जू फू की ओर देखा। ऐसा लग रहा था कि वह आपके बिना कभी हार नहीं मानेगा। सटीक उत्तर नहीं मिल रहा। यू नुफेंग ने पहाड़ को बंद कर दिया। ये दो बहनों को परेशान होने के डर से पीछे हटना चाहिए था, इसलिए उन्होंने पहाड़ को बंद कर दिया। जू फू ने लापरवाही से कारण बताते हुए कहा, जहां तक ये चेन की बात है, वह मर चुका है। इससे पहले कि जू फू ने बोलना समाप्त किया, जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने हस्तक्षेप किया, मैं परसों गया था। ऐसा इसलिए है क्योंकि यूनवफेग ने अभी तक पहाड़ को बंद नहीं किया है। मैं अभी भी उसकी कब्र के सामने रोया था। तुम बकवास करते हो। शांगुआन युए ने झुगे में बूढ़े आदमी को गुस्से से देखा। वरिष्ठ दाओ हुआन ने कहा, वह अभी भी जीवित है, लेकिन वह अभ्यास नहीं कर सकता। मैंने सुना है कि जुगे के बूढ़े व्यक्ति ने भौहें उठाई और जू फू पर नजर डालने से खुद को रोक नहीं सका और स्पष्ट रूप से कह रहा था, यू हिंग जोगक्सी। गुप्त कार्य इतने अच्छे ढंग से किया जाता है, आश्चर्य करने वाला कौन है? बहन युए के पास आओ, उसे परेशान मत करो। बी आपने बूढ़े आदमी जुगे को एक खाली नजर दी। उसके मुंह में कोई सच्चाई नहीं है, लेकिन मैं सचमुच उसे देखना चाहता हूँ। शांगुआन युए ने अपने हाथों से अपनी शर्ट को मोड़ा और अपना सिर नीचे किया और अपने होठों को सिकोड़ लिया। आप देखेंगे, झेंग यांगाजों के लोग वास्तव में घृणित हैं। यदि वह मर जाता है तो मैं उनके साथ काम खत्म नहीं करूंगा। शांगुआन युए का स्वर थोड़ा ठंडा था और ठंडी रोशनी खूबसूरत आंखों में पानी की तरह चमक रही थी। जैसे ही यह टिप्पणी सामने आई, ये सिर्फ बी यू ही नहीं था, यहां तक कि बूढ़े आदमी जुगे और जू फू भी देखने में मदद नहीं कर सके। इसमें कुछ है। विशेष रूप से बी यू, जो एक महिला भी है, शांगुआन युए के इरादों को समझ नहीं पाती है, जिससे उसकी आंखें एक बार फिर एक जटिल रंग दिखाती हैं। दुनिया की खूबसूरती को वीरों से प्यार है। यह कोई लौह नियम नहीं है, बल्कि यह स्नेह का परिणाम है। ओह हाँ, शांगुआन युए ने अचानक अपना सिर उठाया, जैसे कुछ सोच रहा हो। जी निंगशुन भी डेनचेंग आए हैं।